अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम 9th class के exercise 1.6 जो है उसे मुकम्मल तौर पर सॉल्व करेंगे, लेकिन स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक वॉलपेपर नज़र आ रहा होगा जिसमें तमाम क्वेश्चंस के टाइमिंग आप देख सकते हो। लेकिन मैं प्रेफर ये करूँगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ जाकर जो टाइम कोड है उनकी मदद से अपने रिक्वायर्ड क्वेश्चन या क्वेश्चन के पार्ट तक पहुँचिए, ठीक है। दोबारा से एक्सरसाइज की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। हमेशा की तरह पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, समझेंगे कि इस क्वेश्चन के अंदर क्या कहा जा रहा है और उसके बाद जो भी इसके पार्ट्स हैं वन बाय वन उन्हें सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन को पढ़ूँ तो इसमें क्या बोला जा रहा है, यूज़ मैट्रिसेस, मैट्रिसेस को इस्तेमाल करते हुए if possible, अगर मुमकिन हो, टू सॉल्व, सॉल्व करना, ठीक है, या हल करना, the following system of linear equation, दर्ज ज़ैल दिए गए सिस्टम ऑफ लीनियर equation को आप हल करिए, ठीक है। आसान लफ्ज़ों में एक बार ट्रांसलेशन कर देता हूँ उर्दू के अंदर कि आपने मैट्रिसेस को इस्तेमाल करते हुए दर्ज ज़ैल जितने भी दिए गए सिस्टम ऑफ लीनियर equation हैं उनको आप सॉल्व कर दो अगर मुमकिन है तो, ठीक है। तो अब तर्जमे की हद तक तो समझ में आ गया। अब सवाल पैदा होता है कि सर आ, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये सिस्टम ऑफ लीनियर equation जो है ये किसे कहा जाता है, क्योंकि आ, इसके बाद ही आप बाकी चीज़ें समझ सकेंगे। तो जैसे कि यहाँ बताया गया कि following system of linear equation, इसका मतलब ये जो यानी कि क्वेश्चन है इसमें आपको दो दो equations नज़र आ रही हैं, ठीक है। क्योंकि दो दो equations हैं इसलिए इसको क्या कहा गया है, सिस्टम ऑफ लीनियर equation, ठीक है। ये एक टॉपिक का नाम है। आप अपनी बुक के पिछले पेजेस पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको टॉपिक भी नज़र आ जाएगा। टॉपिक का नाम क्या है, साइमल्टेनियस ऑफ लीनियर equation. तो ये मैंने साइमल्टेनियस लिख लिया, आप जाके एक बार उसको रीडिंग कर लेंगे तो आपको मेरी बात और अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो वीडियो को रोक के पेजेस में पीछे जाके पढ़िए, यही बात जो मैं बोल रहा हूँ वही वहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। तो अब यानी कि साइमल्टेनियस का मतलब क्या होता है, साइमल्टेनियस का मतलब ये होता है दो या दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को एक साथ सॉल्व करना या एक साथ उनके ऊपर काम करना, उसे साइमल्टेनियस बोला जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में साइमल्टेनियस का मतलब यानी साइमल्टेनियस का वर्ड क्यों इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि हम एक साथ दो equation को आ, हल करेंगे या सॉल्व करेंगे, इसलिए साइमल्टेनियस का वर्ड इधर इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। साइमल यानी कि इस टॉपिक को दो नाम से जाना जाता है, एक तो ये भी कहा जाता है कि साइमल्टेनियस ऑफ लीनियर equation, ये भी नाम हो सकता है, और आप जब उस टॉपिक को पढ़ेंगे तो नीचे लिखा भी होगा सिस्टम ऑफ लीनियर equation. तो चाहे तो सिस्टम ऑफ लीनियर equation कहो इसे, चाहे तो साइमल्टेनियस लीनियर equation कहो, बात दोनों से एक ही है। सिस्टम के वर्ड का मतलब ये होता है कि सिस्टम कब बनता है, जब दो या दो से ज़्यादा चीज़ें एक साथ काम करती हैं तो उसे हम सिस्टम कहा जाता है। तो यहाँ पे क्योंकि दो लीनियर equation को एक साथ सॉल्व किया जाता है तो इसलिए सिस्टम का वर्ड इधर इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। आ, बाकी सिस्टम के ऊपर तो पहले बात कर ली, चलो बाकी Linear Equation के ऊपर भी बात कर लेते हैं कि Equation किसे कहा जाता है। जब दो चीज़ें आपस में बराबर होती हैं तो उससे Equation कहा जाता है। अब यहाँ पे चीज़ें तो नहीं है, यहाँ पे क्या है, मैथमेटिकल स्टेटमेंट, ठीक है, यानी कि दो मैथमेटिकल स्टेटमेंट जब एक दूसरे के इक्वल होते हैं तो उसे बोला जाता है Equation, ठीक है। जैसे कि आ, ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट जो है इसके इक्वल है, ठीक है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे इस हिस्से को तो हमारे पास फोर ही आएगा, ठीक है। तो ये Equation होती है। आ, जैसे x plus three is equal to अगर मैं नाइन कर दूं, ठीक है, तो अब आ, ये ये इनके क्योंकि इनके दरमियान में इक्वल का साइन है तो it's mean इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे भी नाइन आएगा। और वो कैसे पता चलेगा नाइन आएगा, इस क्वेश्चन को हम ऐसे करते हैं कि नाइन प्लस थ्री उधर जाके माइनस थ्री हो जाता है, तो x is equal to कितना हो गया, नाइन में से थ्री गया तो सिक्स। तो आप देखिए कि सिक्स हमारे पास x की वैल्यू आ गई। ये जो Equation के अंदर एक्स वाई होते हैं इन्हें वेरिएबल बोला जाता है। एक्चुअली तो आप अगर आप लोगों की math वीक है तो थोड़ा सा सब्र करिए, अगले चैप्टर चैप्टर फोर में जाएंगे तो आप वेरिएबल को समझ पाएंगे। इसी तरह साइमल्टेनियस Linear Equation को चैप्टर नंबर एट के अंदर आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो इधर एक सरसरी तौर पे मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो x की वैल्यू x की जगह अगर सिक्स पुट करेंगे तो हमारे पास नाइन ही आ जाएगा। तो क्योंकि ये दोनों एंड एक दूसरे के या दोनों मैथमेटिकल स्टेटमेंट एक दूसरे के इक्वल हैं, इसलिए इसे Equation कहा गया है, ठीक है। तो जब भी Equation का वर्ड आए तो आपने ये बात जहन में रखनी है कि इक्वलिटी का साइन होगा, यानी बराबर का साइन होगा, और दो चीज़ें एक दूसरे के आपस में बराबर हैं, चाहे वो जिनके दरमियान भी इक्वल का साइन है। अब बात कर लेते हैं Linear Equation। Equation के साथ लीनियर का मतलब क्या होता है, तो लीनियर का मतलब होता है वन, ठीक है। जहाँ पे भी लीनियर आए तो आपने समझना है वन की बात की जा रही है, ठीक है। आ, जैसे अब कहाँ पे वन, आ, जैसे कोई भी Equation है, जैसे two x minus two y is equal to four, ये एक Equation है। तो वन कहाँ होगा, वेरिएबल की पावर वन हो तो उसे बोला, जैसे कि यहाँ पे लिख लेता हूँ two x plus three y is equal to seven, मिसाल के तौर पे एक Equation है। तो ये कौन सी Equation है, Linear Equation है। क्यों Linear Equation है, क्योंकि जो वेरिएबल हैं, ठीक है, उसमें x की पावर कितनी है, वन है, ठीक है, या y की पावर कितनी है, वन है। तो अभी आपको ये भी पता होना चाहिए सर वेरिएबल किसे कहा जाता है, तो जो भी Equation में एक्स वाई ज़ी यानी इंग्लिश के लेटर्स होते हैं इन्हें वेरिएबल कहा जाता है, ठीक है। तो आप आसान लफ्ज़ों में यही बात समझिए कि जब भी कोई भी आ, ऐसे करके दो यानी कि मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स होंगी और उसमें इंग्लिश के लेटर इस्तेमाल हों, एक्स वाई ज़ी या कोई सा भी लेटर, और उनके ऊपर अगर कुछ भी ना डला हुआ हो तो आपने क्या समझना है, आ, वो Linear Equation है। क्योंकि जब भी ऊपर कुछ नहीं होता तो it's mean one वहाँ पर मौजूद होता है, ठीक है। ये आप आगे चलोगे तो इन चीज़ों को और अच्छे से सीख जाओगे। थोड़ा थोड़ा Concept मैंने आपको दे दिया, तो आपको बस यहाँ पर अब ये बात समझनी है कि इसने क्या बोला है, सिस्टम ऑफ लीनियर Equation, यानी कि ये एक सिस्टम है। क्यों सिस्टम है? आ, क्योंकि इसमें दो equations को एक साथ सॉल्व किया जा रहा है और ये सिस्टम जो है लीनियर Equation वाला है क्योंकि इसमें एक्स और वाई की पावर्स जो हैं, जितने भी क्वेश्चंस हैं उसमें वन है, इसलिए लीनियर का वर्ड इस्तेमाल हुआ है और क्योंकि इनके दरमियान में इक्वालिटी है इसलिए इसको Equation कहा गया है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे सिस्टम ऑफ लीनियर Equation ही हैं और इनको आपने क्या करना है, इनको आपने सोल्व करना है, ठीक है। अब सॉल्व करने से मुराद क्या होगा, यहाँ पे सॉल्व करने से मुराद होगा यहाँ पे math के अंदर Solution. Math के अंदर Solution का मतलब ये होता है कि वेरिएबल्स की वैल्यूज़ मालूम करना। जैसे two x minus two y is equal to four है, तो इधर एक्स और वाई की वैल्यू हम आंसर के अंदर मालूम करेंगे। तो ये जितने भी क्वेश्चन हैं, ठीक है, या जितनी भी लीनियर equations हैं, इनके अंदर जो भी एक्स और वाई मौजूद हैं इनके इनकी वैल्यूज़ मालूम करेंगे और इनकी वैल्यूज़ मालूम करेंगे तो क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा। और इनकी वैल्यूज़ मालूम करने को ही यहाँ पर सॉल्व करना या Solution कहा जा रहा है। तो ये चीज़ भी समझ में आ गई क्वेश्चन की। एक और बात कि if possible, यानी कि इन तमाम linear equation, system of linear equation या साइमल्टेनियस लीनियर Equation की वैल्यूज़ आप नहीं मालूम कर सकते, एक्स वाई की कुछ की मालूम कर सकते हैं, तो इसलिए इसने ये वर्ड इस्तेमाल किया है कि if possible, अगर मुमकिन हो तो। कुछ की क्यों मालूम कर सकते हैं, वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको वो बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब अब बात कर लेते हैं इनके ऊपर, द मैट्रिक्स Inversion Method और Cramer's rule, ठीक है। ये क्या चीज़ है? तो एक्चुअली ये दोनों, जैसे कि यहाँ पे लिखा हो मेथड, ये दोनों एक तरीका यानी मेथड है, वे है, यानी कि इधर इस क्वेश्चन के एक्स और वाई की वैल्यू जो है आप दो तरीके से मालूम कर सकते हो। आप Inversion Method के थ्रू भी मालूम कर सकते हो एक्स और वाई की वैल्यूज़, और आप Cramer's rule के आ, को इस्तेमाल करते हुए भी एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम कर सकते हो। इसी तरह अगर जैसे ये क्वेश्चन है, आपसे कह दिया जाए कि इसे सॉल्व करिए मैट्रिक्स को इस्तेमाल करते हुए, तो it's mean आपसे क्या कहा जा रहा है कि एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम कर दीजिए, ठीक है। और अब मालूम तो करना है किस, आप इसकी मदद से भी मालूम कर सकते हैं और इसकी मदद से भी मालूम कर सकते हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर, पेपर के अंदर आपको बताया जाएगा कि आप एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम करिए Inversion Method के थ्रू। तो अगर इस इस मेथड के थ्रू कहा जाए तो इस मेथड के थ्रू आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, और इस मेथड के थ्रू कहा जाए तो इस मेथड के थ्रू सॉल्व करेंगे। दोनों से जवाब एक ही आता है, लेकिन तरीका अलग अलग है। तो Concept के ऊपर काफ़ी बात कर ली, एक बार Concept के ऊपर अच्छे से बात करना ज़रूरी था, बाकी क्वेश्चन सॉल्व करना तो आसान है, मैं इनको सॉल्व करूँगा तो आप लोगों को समझ में आता रहेगा, ठीक है। तो मैं ऐसा करूँगा, पहले वीडियो के अंदर तमाम क्वेश्चंस जो हैं वो Inversion Method के थ्रू सॉल्व करूँगा और उसके बाद तमाम क्वेश्चन जो हैं Cramer's rule को इस्तेमाल करते हुए सॉल्व करूँगा, ताकि Inversion Method से सारे क्वेश्चन करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा Inversion Method और आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगी। उसके बाद हम Cramer's rule को सॉल्व करेंगे, उसके इस्तेमाल करते हुए इन क्वेश्चंस को, तो आपकी उसकी प्रैक्टिस। ऐसा नहीं करूँगा कि पहले Inversion के थ्रू कर दिया, फिर क्रैमर के, फिर Inversion के, तो ऐसे आपको एक मेथड समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो Concept सारा समझ में आ गया। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन लिखते हैं और उसे सॉल्व करते हैं। तो ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर वन और पार्ट नंबर वन जो है आप लोगों को स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। जैसे कि मैंने कहा था सबसे पहले तमाम पार्ट्स को Inversion Method के आ, साथ करेंगे, तो इसलिए यहाँ पे सिर्फ एक ही हेडिंग लिखी रहने दी मैंने, Inversion Method, ठीक है, ताकि आप लोग देख सको कि क्वेश्चन जो है किस मेथड के तहत हम सॉल्व कर रहे हैं। तो हम ऐसा करते हैं, जो बच्चे वीडियो को यहाँ से देख रहे हैं उनको हम एक लाइन के अंदर बता देते हैं कि क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, ताकि कुछ आसानी हो जाए नए आने वाले बच्चों के लिए। तो देखिए एक लाइन के अंदर बताऊँ तो इस मैट्रिक्स, इस क्वेश्चन के अंदर ये बताया जा रहा है यूज़ मैट्रिसेस, मैट्रिसेस को इस्तेमाल करते हुए if possible, अगर मुमकिन हो, टू सॉल्व, आप सॉल्व कर दो, हल कर दो, क्या चीज़, following system of linear equation, दिए गए Linear Equation के सिस्टम को, ठीक है। तो Linear Equation सिस्टम कौन से हैं, ये जो equations हैं क्वेश्चन की सूरत में, ये Linear Equation सिस्टम है। तो इस सिस्टम को सॉल्व करने को कहा जा रहा है अगर मुमकिन है तो। सॉल्व करने से मुराद यहाँ पे क्या होगा, Solution, यानी Solution मतलब क्या कि x और y की वैल्यूज़ आपने मालूम करनी है। जितने भी क्वेश्चन हैं उसके अंदर x किसके इक्वल है और y किसके इक्वल है, ये आपने सॉल्व करना है या ये आपने मालूम करके बताना है, ठीक है। तो क्वेश्चन समझ में आ गया। अब इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिख लेते हैं Solution. तो ये लिख लिया मैंने Solution. Solution लिखने के बाद एक बार क्वेश्चन को जो है दोबारा से उतार लेते हैं। दोबारा से उतारूं तो क्वेश्चन हमारे पास है two x minus two y is equal to four और इधर आ जाएगा three x plus two y is equal to six, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ गया। अब क्वेश्चन में सबसे पहले क्या करेंगे, तो देखिए जैसे कि आपको कहा जा रहा है कि यूज मैट्रिसेस, मैट्रिसेस को इस्तेमाल करना है, तो हम क्या करेंगे, इन Equation को सबसे पहले मैट्रिसेस में बदलते हैं या मैट्रिक्स में बदलते हैं, ठीक है। तो आप उसके लिए यहाँ स्टेटमेंट भी लिख सकते हो इन मैट्रिक्स फॉर्म, वो भी ठीक रहेगा, या बिना स्टेटमेंट लिखे भी इसे मैट्रिक्स में बदल सकते हो। तो सवाल ये पैदा होता है मैट्रिक्स में सर बदलेंगे कैसे, तो अगर आप ध्यान से देखिए आ, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है two x minus two y is equal to four, ये एक Equation है, ठीक है। इसके अंदर यानी अगर कहीं पे टू एक्स होता है तो इसको यानी कि एक्स वाई वगैरह को वेरिएबल कहा जाता है और इनके साथ जो नंबर होता है इनको कॉफिशेंट कहा जाता है। छोटी क्लासेस में आपने पढ़ा होगा। तो हम मैट्रिक्स में बदलेंगे ऐसे कि इस Equation में हम कॉफिशेंट के अलग मैट्रिक्स बना लेंगे, वेरिएबल का अलग मैट्रिक्स बना लेंगे। तो इस हिस्से से हम दो मैट्रिक्स बना लेंगे और एक मैट्रिक्स एक Equation के दूसरी साइड पे मौजूद होगा। तो इस तरह से तीन मैट्रिक्स आपने आ, इन Equation से बनाना है और उनकी मदद से x और y की वैल्यूज़ मालूम करेंगे, ठीक है। आ, जैसे मैं बना के दिखा देता हूँ आपको कलर चेंज करके ताकि आप लोगों को पता चले। आ, जैसे यहाँ पे बनाऊँ तो पहले कॉफिशिएंट मतलब जो भी नंबर है वेरिएबल्स के अलावा उनको लिख लीजिए टू थ्री और यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू है तो आप नंबर के साथ माइनस टू डाल दीजिए, प्लस टू है तो प्लस लिखते नहीं है, ऐसे भी लिख दें तो प्लस कहलाता है। तो ये सारे कॉफिशिएंट्स हो गए इन दोनों के। इसके साथ एक्स और वाई जो है वेरिएबल इनको भी लिख लेते हैं। तो यहाँ पे एक और मैट्रिक्स इस तरह हम एक्स और वाई की फॉर्म में बना देंगे, ठीक है, और उसके बाद एक मैट्रिक्स इसका बना लेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा फोर और सिक्स। तो इस तरह से आपने यानी जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सब में इनको मैट्रिक्स फॉर्म में बदलना है सबसे पहले, और तीन मैट्रिक्स में बदलेंगे, ठीक है। पहले नंबर्स फिर कॉफिशिएंट्स, तो एक साइड पे दो मैट्रिक्स और एक साइड पे जो भी नंबर्स होंगे उनका मैट्रिक्स। तो इस तरह से तीन मैट्रिक्स हो गए। अब सवाल पैदा होता है कि सर आपने आ, ये भी एक सवाल पैदा हो सकता है जो बच्चे आ, समझदार हैं, math को अच्छे से समझते हैं कि सर ये किस असूल के तहत आपने इनको आ, इस शक्ल में लिखा, ठीक है। तो देखिए जैसे थर्टी सिक्स है, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, सिक्स मल्टीप्लाई बाय सिक्स, क्योंकि सिक्स को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी सिक्स ही तो आएगा, ठीक है, सिर्फ लिखने का अंदाज़ बदला है। तो ठीक इसी तरह आ, मैंने आ, यानी इनको अलग अलग किया है, लेकिन जब आप इस मैट्रिक्स को इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो आपके पास यही आंसर आ जाएगा। जैसे हम ऐसे मल्टीप्लाई करवाते थे ना, तो आ, ये नंबर जो है एक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो टू एक्स आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह माइनस टू वाई को वाई माइनस टू को वाई के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस टू वाई आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से नीचे चलें तो थ्री को एक्स के साथ करवाएंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा। इसी तरह टू को वाई के साथ कराएंगे तो टू वाई आ जाएगा। तो बेसिकली मैंने इनको अलग अलग लिख दिया, लेकिन यानी किस असूल के तहत लिखा कि इनको बस अलग अलग लिख दिया मैट्रिक्स के फॉर्म में, लेकिन अभी भी इसको सॉल्व करोगे तो यही आंसर आएगा। इसलिए आप ये समझिए कि इसको इस शक्ल में भी लिखा जा सकता है, इससे इसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो बाकी इसको हमने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे इसके बाद, इसके बाद हम इन मैट्रिक्स के नाम रख देते हैं, ठीक है। जैसे इसका एक नाम रख देते हैं, इसका एक नाम रख देते हैं, इसका एक नाम रख देते हैं, ताकि क्वेश्चन को आगे बढ़ा सकें या क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। तो इसका नाम कोई भी रख सकते हैं, लेकिन मैं नाम रख देता हूँ इसका, हम ए नाम रख देते हैं, ठीक है। और इस वेरिएबल्स वालों का नाम हम एक्स रख देते हैं, ठीक है। और इसका नाम जो है हम बी रख देते हैं यहाँ पे, तो ये बी आ गया। तो ये एक Equation बन गई, ठीक है। ये Equation किस चीज़ को शो कर रही है, ज़ाहिर कर रही है, इन तीनों मैट्रिक्स को ही ज़ाहिर कर रही है, और इनकी तरतीब जो है वो भी इसके तहत ही होनी चाहिए। सबसे पहले ए होना चाहिए, फिर एक्स होना चाहिए, और फिर Equation के दूसरी साइड पे जो भी नाम रखे वो होना चाहिए, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं, इसके अलावा यहाँ पे लिख के भी मेंशन कर देते हैं ताकि चेक करने वाले को पता चले कि हमने किस मैट्रिक्स का क्या नाम रखा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्योंकि अपनी तरफ से नाम रख रहे हैं तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, ठीक है। तो ये लिख लिया लेट। लेट लिखने के बाद हम यहाँ पे लिख लेते हैं मैट्रिक्स ए जो है वो बराबर रख लेते हैं हम लोग, जैसे कि इसके इक्वल रखा है, ठीक है, तो टू माइनस टू थ्री टू ये लिख देते हैं ताकि चेक करने वाले को पता रहे। इसी तरह एक्स मैट्रिक्स जो है इसको आ, बराबर रखा है तो यहाँ पे लिख देते हैं एक्स और यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग एक्स और वाई, ठीक है, जो वेरिएबल्स हैं। उसके बाद लास्ट मैट्रिक्स को हमने बी के इक्वल रखा था तो यहाँ पे बी लिखने के बाद फोर सिक्स डाल देते हैं, ठीक है। तो अब जो है आ, पता चल गया चेक करने वाले को कि हाँ भाई ये मैट्रिक्स के नेम है। अब सवाल पैदा होता है इससे आगे हम क्या करेंगे सर। तो इससे आगे बताऊं तो जैसे कि क्वेश्चन के अंदर अगर आप देखो Inversion Method है, ठीक है, तो Inversion Method में आप इन्वर्जन से चीज़ों को जहन में रख सकते हो, आ, जैसे इन्वर्जन, ठीक है, आ, तो इन्वर्जन जो है वो इन्वर्स से निकला है, ठीक है, तो आप ये भी समझ सकते हो, या इन्वर्स के अंदर यानी इन्वर्जन के अंदर इन्वर्स का रोल होता है या इन्वर्स के थ्रू इन्वर्जन का क्वेश्चन सॉल्व होता है। तो दोबारा से बता रहा हूँ, जब भी Inversion Method आए तो आपने ये बात जहन में रखनी कि इन्वर्स होता है इसके अंदर। तो अब इन्वर्स जो है वो कहाँ पर होगा, आ, तो ये ए जो मैंने सर्कुलेट किया है इसको इन्वर्स में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। अगर अब मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करूँ, ऊपर करके जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है A X is equal to B, ठीक है, थोड़ा खुला करके लिख लेता हूँ, A X is equal to B. तो मैंने क्या करना है क्वेश्चन में जैसे कि बताया एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम करनी है, और एक्स और वाई जो है वो आ, ये रहा, ठीक है। तो जिसकी भी हम वैल्यू मालूम करते हैं तो आप लोगों को याद होगा उसको Equation के एक साइड पे रखते हैं और बाकी सबको दूसरी साइड पे ले जाते हैं, ठीक है। तो आ, कुछ बच्चों को इससे बात समझ में आ गई होगी, अगर नहीं भी आई तो आप बस ये बात ये जहन में रख लें कि हमने इन्वर्स में कन्वर्ट करना है तो हम ए को दूसरी साइड पर ले जाएंगे Equation के, ठीक है। जब दूसरी साइड पे ले जाएंगे तो इधर x बच जाएगा और उसकी वैल्यूज़ हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो आ, दूसरी साइड पे ले जाने का मेथड क्या होता है, दूसरी साइड पे ले जाने का मेथड ये होता है कि x को इधर रहने देते हैं। अब जैसे a है ना, a के ऊपर यहाँ पे प्लस वन है, ठीक है, आप ये समझिए इसके ऊपर भी प्लस वन है लेकिन हम लिखते नहीं हैं, ठीक है। और जब ये आ, जब ये Equation के एक साइड से दूसरी साइड पे जाता है तो ये माइनस में कन्वर्ट हो जाता है, ये प्लस वन जो है वो माइनस में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। आप ऐसे इस बात को अच्छे से याद रख सकते हो। तो यहाँ पे अब हम क्या लिख सकते हैं कि ये ए दूसरी साइड पे गया तो क्या हो जाएगा, ए इनवर्स, ठीक है, और यहाँ पे बी तो पहले से मौजूद था तो ये ऐसे, ठीक है। तो ये अब हमारे पास एक यूँ समझ लो Equation बन गई जिससे हम अपने क्वेश्चन को क्वेश्चन के अंदर एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम करेंगे। मैं इसको थोड़ा खुला करके लिख देता हूँ क्योंकि ताकि पहला क्वेश्चन है, कलर डिफरेंट है, आगे जो है थोड़ा एक ही कलर से कर लेंगे। तो x is equal to A inverse B. तो ये हमारे पास एक यूँ समझ लो Equation आ गई, इसका नाम भी दे सकते हो आप। इसके थ्रू जो है हम मालूम कर सकते हैं क्या चीज़, ये जो x और y की वैल्यूज़ जो हैं वो अगर मुमकिन होगी तो। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर हमें कैसे पता चलेगा x और y की वैल्यू मुमकिन है या पॉसिबल है या नहीं है। तो देखिए x और y की वैल्यू जो है वो किससे मालूम होगी, x की मदद से मालूम होगी। और x की वैल्यू कब मालूम होगी, जब हम ए इनवर्स को मल्टीप्लाई करवा देंगे b के साथ, ठीक है। तो अब पिछली एक्सरसाइजेस के अंदर आप देख सकते हो कि ए इनवर्स या किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स मालूम करने के लिए शर्त होती है या कंडीशन होती है। क्या कंडीशन होती है कि उसका जो डिटर्मिनेंट है वो नॉन सिंगुलर होना चाहिए। तो अगर तो ए इनवर्स नॉन सिंगुलर हुआ तब तो हम एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम कर सकेंगे, और अगर वो नॉन सिंगुलर ना हुआ या फिर कह लो कि ज़ीरो के बराबर आ गया तो हम मालूम नहीं कर सकेंगे, ठीक है। अब मैं आ, क्या करूँगा, आसान लफ्ज़ों में दोबारा बता रहा हूँ वीक बच्चों के लिए। यहाँ तक पहुँचने के बाद आपको ये चेक करना है कि ए इनवर्स जो है वो लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता, ठीक है। लिया जा सकता होगा तो हम एक्स और वाई की वैल्यू मालूम कर लेंगे, अगर नहीं लिया जा सकता तो हम मालूम नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही ऊपर क्वेश्चन में जो लिखा हुआ था ना if possible, तो वो ये यहाँ पे if possible का आ, मतलब जो है आप लोगों को समझ में आया होगा। तो चलिए ए इनवर्स मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले ए का डिटर्मिनेंट मालूम करना होगा। तो ए का डिटर्मिनेंट जो है यहाँ इजीली मालूम कर सकते हैं हम लोग कि ये हमने ए के इक्वल रखा था, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिख लेंगे नाउ, ठीक है। तो ए का डिटर्मिनेंट मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैट्रिक्स ए का नाम लिख देंगे और उसके आसपास बार डाल देंगे। इधर जो है ए मैट्रिक्स लिख लेंगे टू माइनस टू थ्री टू और यहाँ पे बार डाल देंगे। इसके बाद जो है इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करवाते हैं, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करवाते हैं, ठीक है। तो टू इंटू टू माइनस आ जाता है दरमियान में, थ्री इंटू माइनस टू आ जाएगा, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो टू टू the four minus, ठीक है, थ्री टू द सिक्स और इन दी एंड आ जाएगा फोर माइनस माइनस प्लस होता है, फोर प्लस सिक्स, तो ये आ जाएगा हमारे पास टेन, ठीक है। अब टेन जो है वो इक्वल नहीं है ज़ीरो के, ठीक है। तो it's mean ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, हम इसकी हम इसका Solution जो है वो मालूम कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ स्टेटमेंट की सूरत में लिख देते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर स्टेटमेंट लिख ली, so solution is possible because A determinant is not equal to zero. आप ये भी लिख सकते हो, आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हो, so solution is possible because A is a non singular matrix, ठीक है। वो थोड़ा लंबा हो जाएगा, जगह कम थी इसलिए मैंने ये लिख दिया, ठीक है। तो स्टेटमेंट इतनी समझ तो होनी चाहिए कि जो भी स्टेटमेंट आपको सही लगे वो लिख लीजिएगा, ठीक है। मेरा मेन मकसद आपको Concept समझाना है कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे हो रहा है, ठीक है। और ये जो मेथड है, जिस मेथड से मैं कर रहा हूँ, आप अपनी बुक के पिछले पेजेस पे जाएंगे तो सबसे पहले जो स्टैंडर्ड फॉर्म में मेथड है उसी मेथड को इस्तेमाल करते हुए मैं ये सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपकी बुक से ही ये मेथड मैंने लिया है, ठीक है, आप देख सकते हो वहाँ जाकर। अब जो है यानी कि इसका Solution लिया जा सकता है, यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में कहें तो ए इनवर्स मालूम किया जा सकता है। तो ए इनवर्स मालूम करने का फार्मूला जो है वो भी आप लोगों को याद होना चाहिए। आ, वो होता है आ, यहाँ पे adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट। तो ए का डिटर्मिनेंट तो हमने मालूम कर लिया, अब एडजॉइंट ए जो है वो भी मालूम करना होगा। तो चलिए एडजॉइंट ए भी मालूम कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एडजॉइंट ए, और एडजॉइंट ए लिखने के बाद एडजॉइंट ए में हम क्या करते हैं, इन दोनों की जगह बदल देते हैं और इन दोनों की इलामतें बदल देते हैं, ठीक है। तो टू और टू की जगह बदलोगे तो टू टू ही रह जाएगा, और इन दोनों की इलामतें बदलेंगे तो माइनस का थ्री हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा टू टू और यहाँ पे माइनस का थ्री और प्लस का टू। तो ये हमारे पास एडजॉइंट ए जो है वो भी आ गया, ठीक है। अब इसके बाद जो है दो तरह से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। एक तो ये कि आप ए इनवर्स की वैल्यू सबसे पहले मालूम कर लीजिए और उसके बाद जो है ए इनवर्स और बी को मल्टीप्लाई करवा लीजिए, ठीक है। उससे क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, ठीक है। आसान तरीका ये है कि हम इस Equation को अभी नीचे उतार लेते हैं और इसके अंदर ही वैल्यूज़ पुट कर लेते हैं, ठीक है। तो वो आसान रहेगा हमारे लिए। कैसे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। हम ऐसा करते हैं, इसको अगर तो आपने यहाँ पे इसको नाम दे दिया Equation नंबर वन का, तो आप यहाँ पे स्टेटमेंट लिखेंगे फ्रॉम Equation वन, ठीक है। और अगर नाम नहीं दे रहे, मेरे मुताबिक इसको नाम नहीं देते हम इसको, आ, क्योंकि ये Equation जो है ऊपर मौजूद है तो हम यहाँ लिख देते हैं नीचे we know that, तो यहाँ पे लिख देते हैं we know that. तो ये लिख लिया we know that. और क्या हम जानते हैं, हम लोग आ, ये जानते हैं कि x जो है वो बराबर है ए इनवर्स बी के। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं x is equal to A inverse B, ठीक है। ये चीज़ ऊपर लिखी हुई है तो वहाँ से देख के लिख दिया, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, ए इनवर्स किसके इक्वल होता है वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा x वैसे का वैसा, और ए इनवर्स बराबर होता है adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट, ठीक है। और यहाँ पे मैट्रिक्स बी है तो यानी कि मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। मैट्रिक्स बी आप ऐसे भी लिख सकते हो या सिंपल भी लिखोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे ही लिख दीजिए मल्टीप्लाई बाय बी, तो अभी समझ लेंगे, ठीक है। अब जो है इनके अंदर वैल्यूज़ पुट कर देते हैं, ठीक है। तो वैल्यूज़ पुट करें तो x जो है वो किसके इक्वल है, ऊपर आप देख सकते हो x जो है यहाँ पे नाम रखे थे x और y के इक्वल है। तो x की जगह हम लिख देंगे यहाँ पर x और y। इसके बाद आगे अगर चलें तो अब एडजॉइंट b लिखना होगा। एडजॉइंट b जो है वो किसके इक्वल है, आ, वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है to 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 minus three. तो यहाँ पे आप लिख लीजिए टू टू, ठीक है, टू और माइनस थ्री और ये ब्रैकेट क्लोज। नीचे जो है ए का डिटर्मिनेंट है, ए का डिटर्मिनेंट किसके इक्वल है, यहाँ पे टेन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए टेन, ठीक है। और यहाँ पे मल्टीप्लाई क्या चीज़ हो रही है, बी का मैट्रिक्स। तो बी का मैट्रिक्स किसके इक्वल है, बी का मैट्रिक्स हमारे पास है फोर और सिक्स के, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं फोर और सिक्स, तो ये लिख लिया फोर और ये लिख लिया सिक्स, तो ये सारी वैल्यूज़ पुट हो गई, ठीक है। इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो आ, एक्स और वाई वैसे का वैसा साथ चलता रहेगा, तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम एक्स और वाई, ठीक है, ये आ गया फर्स्ट, ठीक है। उसके बाद वन डिवाइड बाय टेन को हम क्या करते थे, पिछले एक्सरसाइज में आपने देखा है बाहर निकाल लेते थे, ठीक है, ए इनवर्स या कोई भी इनवर्स मालूम करते थे। तो हम यहाँ पे लिखूंगा तो समझ में आ जाएगा वन डिवाइड बाय टेन, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा टू टू माइनस थ्री और टू, और ये एडजॉइंट ये बन, ठीक है, यानी कि इस हिस्से को हम आ, इस हिस्से में भी लिख सकते हैं या इस तरह से भी लिख सकते हैं, पिछले एक्सरसाइज के अंदर आप सीख चुके हो। और साथ में मल्टीप्लाई क्या हो रहा था, फोर और सिक्स, वो भी लिख लेते हैं फोर और सिक्स, ठीक है। अब जो है मैं ऐसा कर सकता हूँ, ये तीनों जो हैं आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो मैं ऐसा करता हूँ बजाय वन डिवाइड बाय टेन को अंदर मल्टीप्लाई करवाऊँ, ठीक है, आ, मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा लेता हूँ, जो आंसर आएगा उसको वन डिवाइड बाय टेन से मल्टीप्लाई करवा लूँगा, वो आसान हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने आ, जो है यहाँ पर पहले ये सारी Equation लिख ली। काफ़ी स्टूडेंट्स या काफ़ी लोग ऐसे भी करवाते हैं, पहले ए इनवर्स की वैल्यू पूरी की पूरी मालूम कर लो और उसके बाद उसको बी से मल्टीप्लाई करवा दो, लेकिन उसमें क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो जाता है, इस तरह क्वेश्चन थोड़ा छोटा होता है, ठीक है। तो अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएं तो वन डिवाइड बाय टेन वैसे का वैसा लिख लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा आ, ये इससे इस तरह मल्टीप्लाई होता है, ठीक है, ज़ुबानी सुन के काम चलाइए क्योंकि जगह कम है। टू को एक बार फोर के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे प्लस फिर टू को एक बार सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे। नीचे चलेंगे तो माइनस थ्री को एक बार फोर के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, फिर प्लस टू को एक बार सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो गई। फर्दर आगे चलें तो वन डिवाइड बाय टेन और यहाँ पे आ जाएगा four to the eight plus six to the twelve और यहाँ पे फोर थ्री द ट्वेल्व तो माइनस ट्वेल्व आ जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है, और यहाँ पे प्लस सिक्स टू the twelve, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। यहाँ पे ये एक्स वाई ही आ, साथ चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर कुछ भी ना लिखो तो जैसे अगर मैं यहाँ पे एक्स वाई ना लिखूँ तो इसका मतलब ये है कि एक्स वाई ये सारा नीचे तक चल रहा है क्योंकि इक्वल मैं डालता जा रहा हूँ। तो इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो अब क्या आ जाएगा वन डिवाइड बाय टेन और ऊपर आ जाएगा बारह और छः, बारह और आठ बीस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी और ये प्लस माइनस यानी कि सेम नंबर हैं, ठीक है, ट्वेल्व और ट्वेल्व, तो ये कैंसिल होके ज़ीरो आंसर आ जाएगा। तो नीचे हम क्या लिख लेंगे, नीचे हम सिफर लिख देंगे और ये ब्रैकेट क्लोज। अब वन डिवाइड बाय टेन जो है अंदर मल्टीप्लाई हो रहा है, इसको मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो ये हो जाएगा हमारे पास, ब्रैकेट नहीं डालते, twenty sorry twenty multiply one divide by ten और zero multiply one divide by ten, ठीक है। वैसे ज़ीरो ही लिख दो क्योंकि, लेकिन फिर भी वीक बच्चों के लिए मैंने पूरा स्टेप डाल दिया, लेकिन नीचे ज़ीरो लिखना लिख दोगे तो क्योंकि ज़ीरो से जो भी चीज़ मल्टीप्लाई होती है वो ज़ीरो ही हो जाती है, तो अगले स्टेप में ज़ीरो हो भी जाएगी। तो टेन वन ज़ा टेन, टेन टू द ट्वेंटी, तो ऊपर क्या बचा टू और नीचे ज़ीरो से वन डिवाइड बाय टेन मल्टीप्लाई हुआ तो ज़ीरो आ जाएगा। और यहाँ पे ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, और इधर क्या चल रहा था हमारा एक्स और वाई का मैट्रिक्स, तो ये हमने एक्स और वाई की वैल्यू मालूम कर ली। सवाल ये पैदा होता है कि सर कैसे मालूम कर ली, ठीक है। तो देखिए इक्वल मैट्रिक्स के अंदर आपने पढ़ा था कि कॉरस्पॉन्डिंग एंट्रीज जो है आपस में बराबर होती है, तो अगर ये दोनों मैट्रिक्स आपस में बराबर हैं तो इट्स मीन ये एक्स जो है टू के इक्वल है और वाई जो है वो ज़ीरो के इक्वल है। तो हमारे पास कंक्लूजन या रिजल्ट क्या आया, so x is equal to आ जाएगा टू के एंड y is equal आ जाएगा ज़ीरो के। तो ये x और y की वैल्यू मालूम करनी थी, वो दोनों हमने मालूम कर ली, ठीक है। ऊपर अगर क्वेश्चन देखें तो आ, ये रहा क्वेश्चन, तो इसके अंदर x और y की वैल्यूज़ अगर मैं पुट करूँगा तो क्या आंसर बराबर आएगा, तो वो भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं ऐसा करता हूँ, इसको नीचे लिख लेता हूँ कि x और y की वैल्यू जो है वो ठीक भी है या नहीं, ताकि चलो आप लोगों को इन चीज़ों को आप आ, यानी कि कॉन्सेप्चुअल चीज़ों का पता होना चाहिए, वरना क्वेश्चन जो है यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, ठीक है। ये बस मैं आप लोगों के लिए बता रहा हूँ कि x की वैल्यू जो है वो ठीक है भी या नहीं। तो x की वैल्यू हमारे पास टू के इक्वल आई है, ठीक है। ऊपर आप देख सकते हो, तो टू इंटू टू कर देता हूँ, माइनस टू इंटू वाई की वैल्यू ज़ीरो आई है तो ज़ीरो कर देता हूँ। यहाँ पे थ्री इंटू टू कर देता हूँ एक्स की वैल्यू प्लस टू वाई की वैल्यू ज़ीरो है तो ज़ीरो कर देता हूँ। ये फोर है और ये सिक्स है, ठीक है। तो two two the four minus zero four और three two the six plus zero is equal to six. तो आप देख सकते हैं four is equal to four sorry और सिक्स is equal to six. तो इट्स मीन हमारे एक्स और वाई की वैल्यू जो है वो बिल्कुल ठीक है। तो इस तरह से पहले क्वेश्चन जो है मैंने पूरी डिटेल के साथ कलर चेंज करके समझाया है। अगला जो है इंशाल्लाह आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा, उसको आप जल्दी भी समझ लेंगे, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सेकंड जो है वो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसे Inversion Method से सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले Solution लिखा जाता है, तो यहाँ पे लिख लेंगे हम Solution, और Solution लिखने के बाद एक बार क्वेश्चन को दोबारा से उतारा जाता है, तो दोबारा से उतार लेते हैं। तो इधर आ जाएगा टू एक्स प्लस वाई और इक्वल टू थ्री, और नीचे आ जाता है six x plus five y is equal to one. तो ये दोनों equations आ गई। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैट्रिसेस में इसको तब्दील करेंगे। तो मैट्रिसेस में कैसे तब्दील करते हैं, पहला मैट्रिक्स जो है वो हम बनाते हैं कॉफिशेंट्स का, ठीक है, दोनों equations में। तो कॉफिशेंट, इसका कॉफिशेंट क्या है टू, तो यहाँ पे टू लिख लेते हैं। वाई का कॉफिशेंट कुछ भी नहीं है, जब भी किसी वेरिएबल के साथ कुछ नहीं होता तो वहाँ पे वन होता है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। ये वन आपको कैसे पता चलता है, जैसे ए प्लस ए जो है किसके इक्वल लिखते हैं हम लोग, टू ए के इक्वल लिखते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे और यहाँ पे वन होता है। तो y की जगह y का कोफिशिएंट क्या है वन, तो यहाँ पे लिख लिया वन। इसके बाद इसका कोफिशिएंट सिक्स है, तो यहाँ पे लिख लेंगे हम आ, सिक्स, उसके बाद इधर आ जाएगा सारी पॉजिटिव वैल्यू है तो फाइव, ठीक है। पहला मैट्रिक्स हो गया। दूसरे मैट्रिक्स में हम क्या लिखते हैं, हम लोग वेरिएबल के मैट्रिक्स बनाते हैं। तो वेरिएबल कौन से हैं इसमें, एक्स और वाई। तो ये दूसरा मैट्रिक्स हो गया। तीसरा मैट्रिक्स कौन सा होता है, जो Equation के दूसरी साइड पे नंबर होते हैं आ, वो। तो यहाँ पे ऊपर थ्री है और वन है, तो ये एक तीसरा मैट्रिक्स हो गया। अब तीनों मैट्रिक्स होने के बाद अब जो है इसका नाम दे देते हैं, ठीक है। तो नाम अपनी तरफ से आप दे रहे हैं तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, ठीक है। लेट थोड़ा सही से नहीं लिखा गया, इसको आ, अब लिख लेते थोड़ा बेहतर करके। तो लेट लिखने के बाद इनका नाम, इसका नाम ए रख लेते हैं, इसका नाम एक्स रख लेते हैं और इसका नाम बी रख लेते हैं, ठीक है। तो ए, ए मैट्रिक्स किसके इक्वल रखा हमने, वो रखा टू वन सिक्स फाइव, ठीक है, और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज। उसके बाद एक्स मैट्रिक्स जो है वो किसके इक्वल रखा, वेरिएबल्स के, तो यहाँ पे लिख दिया एक्स और वाई। और उसके बाद लास्ट मैट्रिक्स किसके इक्वल रखा, बी के, तो यहाँ पे आप लिख देंगे थ्री और वन और ये ब्रैकेट क्लोज। अब एक सवाल काफ़ी बच्चों के माइंड में आ सकता है कि सर आ, इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपने यहाँ पे ए लिखा था और इधर एक्स लिखा था और इधर आपने बी लिखा था, उसके बाद ये वाला स्टेप किया था। तो आप वैसे भी कर सकते हो, लेकिन मेरे मुताबिक क्योंकि पिछला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन था तो आप लोगों को समझाने के अकॉर्डिंग मैंने आ, यहाँ पे ए लिख के, एक्स लिख के, वाई बी लिख के समझाया था। तो ऐसे भी कर लोगे जैसे कि पिछला पार्ट था तो भी गलत नहीं होगा, वो क्वेश्चन भी बिल्कुल ठीक है। लेकिन आ, क्या इससे एक स्टेप बढ़ रहा है, तो हम ऐसा यानी इसमें बेहतर ये है कि सबसे पहले आ, ये लिख लो, मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लो, उसके बाद उनके नाम रख दो, नाम रखने के बाद अब हम वो स्टेप कर लेते हैं, ठीक है। आ, जैसे आ, इसको हमने किसके इक्वल रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो ए के, ठीक है। तो इस मैट्रिक्स के नीचे जो है आप यहाँ पे ए लिख देंगे, इस मैट्रिक्स को हमने एक्स के इक्वल रखा है तो अब यहाँ पे एक्स लिख देंगे, और दरमियान में इक्वल है तो इक्वल, और इसको मैट्रिक्स बी रखा है तो यहाँ पे बी लिख देंगे। तो अब वो वाली Equation हम लिख लेंगे, ठीक है। तो येलो कलर से मैंने बता दिया, लेकिन इसको हम वाइट कलर से ही लिखते हैं, समझ में आप लोगों को आ गया होगा। तो अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं ए, ठीक है, एक्स, ठीक है, इज़ इक्वल टू बी के, ठीक है। इसके तरतीब इसके अकॉर्डिंग मैंने रख दी। अब आ, इससे जो है हम आ, हमने क्योंकि x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, क्योंकि x equal है x और y के, ठीक है, तो x को एक तरफ रहने देते हैं, a को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो ये a इनवर्स में तब्दील हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया a इनवर्स, b पहले से मौजूद था तो ये आ गया b। तो ये हमारे पास वो Equation आ गई जिसमें जिसकी मदद से हम x और y की वैल्यूज़ मालूम कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आ, यानी कि इसके अंदर a इनवर्स है, यानी हमारे पास x की वैल्यू भी है x y, b मैट्रिक्स जो है वो भी है हमारे पास थ्री और वन, लेकिन a इनवर्स मौजूद नहीं है। तो सबसे पहले a इनवर्स मालूम करने के लिए आपको पता होना चाहिए a इनवर्स किसके इक्वल होता है, ये होता है adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट। तो इसके लिए a इनवर्स मालूम किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, तो पहले a डिटर्मिनेंट उसके लिए मालूम करते हैं। तो यहाँ पे अब लिख लेते हैं नाउ नाउ लिखने के बाद यहाँ पे हम मालूम कर लेते हैं ए का डिटर्मिनेंट। तो ये ए के आसपास ऐसे बार्स डाल दी और इस ये ए का मैट्रिक्स है तो यहाँ पे क्या है 2 1 6 5 और इसके आसपास भी बार डाल दी। अब हम इसका डिटर्मिनेंट मालूम कर सकते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करवाएंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये क्या हो जाएगा टू इंटू फाइव, ठीक है, इक्वल का साइन डालना भूल गया, minus six into one. Further आगे चलेंगे तो फाइव टू द टेन और सिक्स वन ज़ा सिक्स, टेन में से सिक्स गए तो फोर। अब फोर जो है ज़ीरो के इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये ए जो है वो क्या है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। अब क्योंकि नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है इसका मतलब हम इसका ए इनवर्स मालूम कर सकते हैं, तो इसका Solution जो है वो पॉसिबल है। तो इसी चीज़ को मैं स्टेटमेंट में लिख के बता देता हूँ यहाँ पर। तो इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी जिसमें बता दिया Solution is possible, Solution possible है because क्योंकि ए जो है वो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। आप स्टेटमेंट में ये भी लिख सकते हैं आ, या आप ये भी लिख सकते हैं so A determinant is not equal to zero, A inverse is possible. ठीक है, तो सारी जो भी स्टेटमेंट लिखो बात सबका एक ही होता है कि हम इसे आगे आज सॉल्व कर सकते हैं। तो आप अपने टीचर का भी फॉलो कर सकते हो, बुक में भी देख सकते हो, या इन्हीं जो स्टेटमेंट मैं लिख रहा हूँ इसको भी फॉलो कर सकते हो। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो अब हम ए इनवर्स मालूम कर सकते हैं। तो ए इनवर्स मालूम करने के लिए एक तो हमें डिटर्मिनेंट चाहिए था, वो हमने मालूम कर लिया। दूसरा हमें क्या चाहिए था, एडजॉइंट ए। तो एडजॉइंट ए जो है अभी मालूम कर लेते हैं। तो ये ए डी जे, ठीक है, adjoint A is equal to adjoint A मालूम करें तो ए मैट्रिक्स कौन सा है, ये वाला मैट्रिक्स है। ठीक है, तो इसमें टू और फाइव की जगह बदल जाएगी, तो फाइव ऊपर आ जाएगा, टू नीचे, तो यहाँ पे फाइव और यहाँ पे टू। आ, बाकी इन दोनों के साइन बदल जाएंगे, सिक्स माइनस का हो जाएगा, वन भी माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स और यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन और ये ब्रैकेट क्लोज। तो ये हमारा एडजॉइंट ए भी आ गया। ठीक है, तो अब हम इस वाली Equation को इस्तेमाल करते हुए वैल्यूज़ मालूम कर लेंगे। ठीक है, तो ये ऊपर क्योंकि क्वेश्चन में बता दी गई है तो इसलिए अब हम लिखेंगे यहाँ पे we know. तो ये मैंने लिख दिया we know that, हम जानते हैं, क्या चीज़ जानते हैं कि x जो है वो किसके इक्वल है, ए इनवर्स के और b के। ठीक है, तो इसमें वैल्यूज़ पुट करेंगे, तो वैल्यूज़ पुट करेंगे x जो है वो बराबर किस मैट्रिक्स के है, x के और y के, तो यहाँ पे एक्स वाई डाल दीजिए। ए इनवर्स किसके इक्वल होता है, आ, वो बल्कि इसको अगले स्टेप में एक्स वाई करते हैं। ठीक है, अभी तो इसको वैसे ही लिख लेते हैं, x is equal to A inverse बराबर होता है adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट, और यहाँ पे ए मल्टीप्लाई किससे हो रहा है, बी से, तो बी लिख लीजिए। ठीक है, आप अभी भी वैल्यू पुट कर सकते थे, लेकिन मेरे मुताबिक अब जो है इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर देते हैं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पहले करो बाद में करो, मेन चीज़ है आपने सारे प्रोसेस के थ्रू जो है आंसर मालूम किया है। तो x जो है वो मालूम कर लेते हैं, x जो है वो x आ, और y के इक्वल था। ठीक है, ये ऊपर से अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हो। ठीक है, उसके बाद एडजॉइंट ए क्या है, एडजॉइंट ए हमारे पास ये रहा five minus one, five minus one, minus six two, ठीक है, और ये ब्रैकेट हमारी क्लोज, और नीचे जो है वो क्या आ जाएगा, ए डिटर्मिनेंट, ए डिटर्मिनेंट किसके इक्वल है, ये यहाँ पे फोर के इक्वल है, तो यहाँ पे हम डाल देंगे फोर, ठीक है, और मल्टीप्लाई बी, बी का मैट्रिक्स किसके इक्वल है, ठीक है। तो अब आप ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ कि बी जो है ऊपर वाले एडजॉइंट ए के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, फ्रैक्शन के नीचे नहीं है ये, तो इसलिए आप यहाँ पे नहीं डाल सकते, आप इसको ऊपर ही रखेंगे, ठीक है। जैसे अभी मैं डाल के दिखाता हूँ, बी बराबर है थ्री और वन के, तो आप यहाँ पे जो है ऐसे करके थ्री और वन लिखेंगे, ठीक है, ताकि शो हो सके कि ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो अब जो है इस डिनोमिनेटर को बाहर निकाल लेते हैं, जैसे कि हम इन्वर्स मालूम करते हुए निकालते थे, तो ये हो जाएगा वन डिवाइड बाय फोर, और ये एडजॉइंट ए कितना है, ये है five minus one minus six two, ठीक है, और उसके बाद दूसरा मैट्रिक्स कौन सा है, थ्री और वन, और ये यहाँ पे क्लोज हो गया, और ये किसके इक्वल जा रहे हैं, एक्स और वाई के, तो यहाँ पे एक्स और वाई लिख लिया, ठीक है। तो अब जो है आ, यानी कि इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करवा लेता हूँ और फिर वन डिवाइड बाय फोर के साथ मल्टीप्लाई करवा लूँगा आंसर को। तो आ, इसके लिए मुझे आ, यहाँ पे वन डिवाइड बाय फोर वैसे का वैसा रहने देते हैं, ठीक है। इधर जो है एक्स और वाई चल रहा है, तो ये यहाँ पे लिख लेते हैं साथ साथ ताकि पता रहे। तो इसके बाद ये इस इसके साथ ज़ुबानी लिखूँगा तो आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है, बोल रहा हूँ। फाइव जो है वो थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर उसके बाद माइनस वन जो है वो वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक। इसी तरह इन दोनों को फिर इन दोनों के साथ, तो क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स जो है वो किससे मल्टीप्लाई होगा, थ्री के साथ, प्लस टू जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा वन के साथ, और ये ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो वन डिवाइड बाय फोर वैसे का वैसा, और यहाँ पे आ जाएंगे तो फाइव थ्री का कितना होता है, फिफ्टीन, और इधर आ जाएगा प्लस माइनस माइनस, ठीक है, तो प्लस इंटू माइनस वन है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस वन ही आ जाएगा, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे डायरेक्टली लिख लीजिए माइनस वन। उसके बाद सिक्स एट द एटीन होता है और प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे माइनस एटीन आ जाएगा और यहाँ पे टू वन ज़ा टू, ठीक है। तो अब जो है फिफ्टीन माइनस वन ये तो आ गया फोर्टीन के, और माइनस एटीन प्लस टू, तो माइनस की वैल्यू बढ़ी है तो माइनस का साइन, एटीन में से टू गया तो सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है, एटीन। I hope ये छोटी क्लासेस में आपने समझा होगा, तो हर चीज़ को मैं नहीं समझा पाऊंगा। अब जो है यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, वन डिवाइड बाय फोर और प्लस माइनस करके हमारे पास हासिल हुआ फोर्टीन और यहाँ पे हासिल हुआ माइनस सिक्सटीन, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज हो गई। फर्दर आगे चलें तो अब वन डिवाइड बाय फोर जो है अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई करवाएं तो आ, यहाँ पे हमारे पास है फोर्टीन, इसको मल्टीप्लाई करवा देते हैं वन डिवाइड बाय फोर के साथ। इसी तरह नीचे हमारे पास है माइनस सिक्सटीन, इसको भी मल्टीप्लाई करवा देते हैं वन डिवाइड बाय फोर के साथ, ठीक है, और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट डाल के इसको बंद कर देते हैं, ठीक है, और इधर जो है इक्वल का साइन डाल देते हैं। अब जब आ, ये कर दिया, अब ये एक दूसरे से कैंसिल हो सकते हैं, तो fourteen multiply one divide by four cancel होता है, two two the four, two seven ज़ा फोर्टीन। फर्दर ये कैंसिल नहीं होता तो सेवन डिवाइड बाई टू बनता है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे भी लिख देते हैं टू टू the four, two seven ज़ा फोर्टीन, इधर भी कैंसिल कर देते हैं, फोर वन ज़ा फोर और फोर फोर द सिक्सटीन। तो पीछे क्या बच जाएगा हमारे पास, ऊपर बच जाएगा सेवन डिवाइड बाई टू और नीचे क्योंकि फोर पे पूरा डिवाइड हो रहा है फोर फोर द सिक्सटीन, तो नीचे ओनली फोर बच जाएगा, ठीक है। और ये यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं, ठीक है। एक्स और वाई के इक्वल था तो यहाँ पे तो ऑब्वियसली बात है एक्स और वाई साथ चल ही रहे हैं, या लिख देते हैं क्योंकि इन दी एंड ही पहुँच गए आप। तो यहाँ पे अब एक्स और वाई का आंसर आ गया, क्यों? क्योंकि Equation का मतलब ये होता है दो मैट्रिक्स के दरमियान कि ये इसके कॉरस्पॉन्डिंग एंट्री इसके बराबर है और इसके कॉरस्पॉन्डिंग एंट्री यानी फोर जो है वो इसके बराबर है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे आ, लिख सकते हैं, सो लिख सकते हो, हेंस लिख सकते हो, जैसे भी ठीक लगे। आ, so x is equal to seven divide by two and और y is equal to four, ठीक है। तो इसके साथ ही ये सेकंड पार्ट जो है वो भी उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा, आसान सा था। तो चलिए अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। तो ये पार्ट नंबर थ्री जो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो Solution लिखा जाएगा। तो ये लिख लिया मैंने यहाँ पे Solution. Solution लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा से उतारें तो क्वेश्चन है four x plus two y और ये बराबर आ जाएगा एट के। इसी तरह यहाँ पे आ जाएगा three x minus y is equal to बराबर आ जाएगा माइनस वन के, ठीक है। अब जो है इसको मैट्रिक्स की फॉर्म में बदल लेते हैं। मैट्रिक्स की फॉर्म में बदलें तो पहला मैट्रिक्स हमारा बनेगा कॉफिशेंट्स का, तो फोर थ्री टू और माइनस वाई है तो वाई के साथ कुछ भी नहीं है तो it's mean one होगा, तो इसलिए माइनस के साथ वन लिख लिया। उसके बाद आ, यहाँ पे वेरिएबल्स का बनाएं तो एक्स और वाई, इसके बाद आगे अगर चलें तो लास्ट मैट्रिक्स बनेगा एट और माइनस वन का, ठीक है। अब इनके नाम रख लेते हैं, तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, ठीक है, ए इज़ इक्वल टू, ठीक है, किसके इक्वल रख रहे हैं, four two three minus one, और इसके अलावा एक्स जो है वो किसके इक्वल रख रहे हैं हम लोग, एक्स और वाई के, और बी हम जो है किसके इक्वल रख रहे हैं, एट और माइनस वन के, और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो गई, ठीक है। अब जो है Equation बनाना है हमें, यानी कि वेरिएबल की वैल्यू मालूम करने के लिए, तो आ, इसको Equation में बनाएं तो आ, यानी कि नाम के अकॉर्डिंग इस हिस्से को लिखें तो क्या होगा, ये हिस्सा जो है वो ए कहलाएगा, ये हिस्सा जो है एक्स कहलाएगा और ये हिस्सा जो है वो बी कहलाएगा। तो क्या बन गया, A X is equal to B, ठीक है। तो यही चीज़ जो है मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर। तो ये बैक हो गई सारी और अब मैं यहाँ पे लिख लूँगा A X is equal to B. अब हमें एक्स की वैल्यू हम फाइंड आउट करनी है क्योंकि एक्स जो है वो एक्स वाई के इक्वल है, तो एक्स को इसी साइड पे रख लेते हैं और ए को उस साइड पे ले जाएंगे, ए के उस साइड पे ले जाएंगे तो ये प्लस वन जो है दूसरी साइड पे जाके हो जाएगा माइनस वन, तो यहाँ पे आ जाएगा ए इनवर्स बी, क्योंकि ए माइनस वन को ए इनवर्स बोला जाता है। उसके बाद अब जो है हम ए इनवर्स मालूम करेंगे, फिर उसको बी के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास एक्स की यानी एक्स वाई की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ए इनवर्स लिया भी जा सकता है या नहीं लिया जा सकता, उसके लिए हमें ए डिटर्मिनेंट मालूम करना होगा। तो आप यहाँ पे लिख लीजिए नाउ, ठीक है। तो ए का डिटर्मिनेंट मालूम करें तो ए के आसपास भी ऐसे लाइन खींच दो और आ, यहाँ पे इसका जो मैट्रिक्स है उसके आसपास भी लाइन खींच दो। तो four two three minus one और ये लाइन खींच दी, ठीक है। अब इसको फाइंड आउट करें तो ये क्या हो जाएगा, four into minus one minus three into two. Further चलें तो माई फोर वन ज़ा फोर प्लस माइनस माइनस और थ्री टू द सिक्स, तो ये कितने आ गया माइनस टेन, जो कि ज़ीरो के इक्वल नहीं है। तो इट्स मीन के इसका हम Solution मालूम कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देता हूँ। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, solution is possible because A is a non singular matrix, ठीक है। तो अब हम आ, यानी ए इनवर्स मालूम कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें पहले एडजॉइंट ए भी मालूम करना होता है। तो यहाँ पे एडजॉइंट ए मालूम कर लेते हैं। तो एडजॉइंट ए जो है वो ए की मदद से अब मालूम किया जाएगा। तो ये रहा ए, तो फोर और माइनस वन की जगह बदल देते हैं, ठीक है। तो माइनस वन ऊपर चला जाएगा और फोर जो है वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। सॉरी, माइनस वन ऊपर जाएगा, माइनस वन ऊपर, ठीक है, और फोर जो है नीचे आ जाएगा और इन दोनों के साइन बदल जाएंगे। तो थ्री भी माइनस का हो जाएगा, टू भी माइनस का हो जाएगा, तो माइनस थ्री और माइनस टू और ये ब्रैकेट क्लोज। तो एडजॉइंट ए भी मालूम हो गया। तो अब जो है इस Equation के अंदर वैल्यूज़ पुट की जा सकती है। तो इस Equation को यहाँ पे लिख देते हैं, आ, तो हम स्टेटमेंट भी साथ लिख देते हैं, वी नो दैट, हम जानते हैं, ठीक है। क्यों जानते हैं? क्योंकि क्वेश्चन में ऊपर मौजूद है। तो ये मैंने लिख दिया वी नो दैट, ठीक है, और कि क्या जानते हैं, x is equal to A inverse B के इक्वल होता है, ठीक है। तो ए इनवर्स की वैल्यूज़ पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा x is equal to A inverse होता है adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो चलिए इसके और सॉरी यहाँ पे बी भी है तो मल्टीप्लाई बी, तो इसके अंदर वैल्यूज़ पुट करते हैं। वैल्यूज़ पुट करें तो x जो है वो किसके इक्वल है, वो है एक्स वाई के इक्वल, तो x की जगह हमने ये लिख दिया। इसके बाद आगे अगर चलें तो एडजॉइंट ए लिखना होगा ऊपर, तो यहाँ पे एक लाइन खींच देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा एडजॉइंट ए कितना है, एडजॉइंट ए हमारे पास ये नज़र आ रहा, ठीक है। तो minus one minus three minus one minus three minus two four, ठीक है। तो ये हमारा एडजॉइंट ए हो गया और नीचे ए का डिटर्मिनेंट कितना है, ऊपर देखो तो माइनस टेन निकला है, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे माइनस टेन, ठीक है। अब और सॉरी बी भी है तो मल्टीप्लाई बी का मैट्रिक्स ऊपर ही लिखते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा एट माइनस वन है तो यहाँ पे लिख लेंगे एट माइनस वन, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज हो गए, ठीक है। अब जो है minus one divide by ten को बाहर निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा one divide by minus ten और अंदर आ जाएगा, ठीक है, minus one, minus two, minus three और फोर, ठीक है। ये हिस्सा पता होगा आपको, बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि जिसके नीचे आप पिछली एक्सरसाइज देखें तो आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। नहीं तो आसान लफ्ज़ों में जब ये नीचे होता है तो इसको बाहर ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, तो उससे भी फ़र्क नहीं पड़ेगा जो आपके अंदर, तो इसलिए हम इसको बाहर कर लेते हैं ताकि ये दोनों मैट्रिक्स को इजीली मल्टीप्लाई करवाया जाए। वरना क्या होगा, वरना पहले माइनस टेन को इसके साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो फ्रैक्शन में जवाब आएगा और फिर इसको इसके साथ करवाएंगे तो आपको काफ़ी मुश्किलात आ सकती हैं। तो ये तरीका जो है वो बेहतरीन है मेरे लिहाज से। तो one divide by minus ten और यहाँ पे मल्टीप्लाई करवा लेते हैं अब हम, तो रो जो है कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होती है तो टेल से टेल, तो माइनस वन इंटू एट, ठीक है, और plus minus two into minus one. नीचे अगर देखें तो माइनस थ्री इंटू एट और यहाँ पे आ जाएगा plus four into minus one और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया, ठीक है। फर्दर आगे चले तो one divide by minus ten और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस एट और माइनस माइनस प्लस होता है तो प्लस टू और नीचे आ जाएगा एट थ्री द ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे माइनस ट्वेंटी फोर आ जाएगा और माइनस फोर वन ज़ा फोर आ जाएगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, ठीक है। इसको फर्दर हल करें तो one divide by minus ten is is equal कह रहा, ये हो गया बाहर, अंदर आ जाएगा माइनस आठ में से प्लस दो गए तो माइनस सिक्स बच जाएगा और चौबीस और चार अट्ठाईस होते हैं तो दोनों वैल्यू माइनस किए हैं तो माइनस ट्वेंटी एट आ गया। अब जो है माइनस वन डिवाइड बाय को अंदर मल्टीप्लाई करवा दो तो minus six multiply one divide by minus six, sorry minus ten, ठीक है। ऊपर वाले के साथ करवा ले, नीचे के साथ करवाऊँ तो minus twenty eight multiply one divide by minus ten, तो दोनों को माइनस से मल्टीप्लाई करवा लिया। इधर जो है स्क्वायर ब्रैकेट डाल देते हैं ताकि ये मैट्रिक्स की फॉर्म लगे और ये हमने स्क्वायर मैट्रिक्स डाल दिया, इधर इक्वल का साइन डाल दिया। अब कट सकता है सिक्स और टेन को आपस में, टू थ्री द सिक्स और टू फाइव ज़ टेन, तो थ्री डिवाइड बाय फाइव आ जाएगा। तो मैंने माइनस से ऊपर माइनस नीचे माइनस हो तो ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाते हैं, तो ऊपर आ जाएगा हमारे पास थ्री डिवाइड बाय फाइव और नीचे जो है वो क्या है, इसको मिटा देते हैं हम लोग, अट्ठाईस डिवाइड बाय टेन, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा minus twenty eight divide by minus ten, ठीक है। तो टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, ठीक है। तो फोर्टीन डिवाइड बाय फाइव आ जाएगा। तो आप यहाँ पे लिख देंगे फोर्टीन डिवाइड बाय फाइव, ठीक है। तो माइनस माइनस से कैंसिल हो जाएगा तो वो चीज़ यहाँ पे आएगी नहीं, ठीक है। तो ये हमारे पास फाइनली वो मैट्रिक्स आ गया, सॉरी नज़र नहीं आ रहा, अब नज़र आ रहा होगा, आ, जो कि हमने मालूम करना था। दोनों जो हैं वो मैट्रिक्स की फॉर्म में मौजूद हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे एक्स और y, ठीक है। तो ऊपर वाली वैल्यू जो है इस ये है, नीचे वाली ये है। तो अब आप यहाँ पे लिख देंगे सो, और सो लिखने के बाद x is equal to three divide by five and y is equal to fourteen divide by five. तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। तो पार्ट नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे भी सॉल्व करें। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इधर लिखा जाएगा Solution, और Solution लिखने के बाद एक बार क्वेश्चन को दोबारा से उतारें तो ये हो जाएगा three x minus two y is equal to minus six, और इधर आ जाएगा five x minus two y is equal to minus ten, ठीक है। अब इसके बाद इसको मैट्रिक्स में चेंज करना है, तो मैट्रिक्स में चेंज करें तो पहला मैट्रिक्स कॉफिशिएंट का होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, इधर आ जाएगा फाइव, इधर आ जाएगा माइनस टू, इधर आ जाएगा माइनस टू, और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। आप इधर स्टेटमेंट लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, पहले क्वेश्चन के अंदर बताया था इन मैट्रिक्स फॉर्म, या ऐसे भी चलेगा। तो पहला मैट्रिक्स हो गया, उसके बाद यहाँ पे अब वेरिएबल्स का, तो एक्स वाई वेरिएबल्स हैं Equation के अंदर, तो ये सेकंड मैट्रिक्स, तीसरा मैट्रिक्स Equation की दूसरी साइड का, तो माइनस सिक्स और माइनस टेन और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। अब इसका, अब इनके नाम रख लेते हैं, तो let's suppose इसका नाम रख लेते हैं पहले का ए, तो ए बराबर हो गया three five minus two minus two bracket close, और x जो है वो इक्वल हो गया यहाँ पे x के और y के, ठीक है। और इसके बाद लास्ट में b matrix नाम रख देते हैं हम Equation के दूसरी साइड पे, जो माइनस सिक्स और माइनस टेन है इसका, और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया, ठीक है। अब इसके बाद जो है हमें क्या करना है, हमें आ, इस Equation के जो नाम रखे हैं उसको इसी तरतीब से लिखना होगा। कैसे इसी तरतीब से लिखना होगा, इधर आ, हम लिखेंगे ए, इधर लिखेंगे एक्स और इधर लिखेंगे बी, ठीक है, इसी तरतीब से, ताकि हम Equation हासिल कर सकें जिसकी मदद से वैल्यूज़ फाइंड आउट होंगी, ठीक है। तो आ, सबसे पहले ए का मैट्रिक्स मौजूद है, तो यहाँ पे इसका नाम ए रखा था तो ए लिख लिया। उसके बाद ये मैट्रिक्स मौजूद है, इसका नाम एक्स रखा था तो यहाँ पे एक्स लिख दिया, और इधर जो है इस मैट्रिक्स का नाम बी रखा था तो यहाँ पे बी लिख दिया। इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो आ, हमें x से वैल्यू हासिल करनी है तो x को इस साइड पर रख लेते हैं, a को उधर लेके जाएंगे तो ये माइनस वन यानी a इनवर्स बन जाएगा और यहाँ पे b आ जाएगा, ठीक है। तो ये वो Equation है जिसकी मदद से वैल्यूज़ फाइंड आउट होंगी। तो आ, अब हमें a इनवर्स जो है वो मालूम करना होगा। ए इनवर्स बराबर होता है adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो इन ए इनवर्स मालूम भी किया जा सकता है या नहीं, तो उसके लिए ए डिटर्मिनेंट मालूम करके देखते हैं। आ, तो यहाँ पे हम कर लेते हैं नाउ, ठीक है। ए डिटर्मिनेंट के मालूम करने के लिए ए के आसपास भी ऐसे लाइंस डाल दो और ए मैट्रिक्स जो है उसके आसपास भी। तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू और यहाँ पे आ जाएगा फाइव और यहाँ पे भी आ जाएगा माइनस टू और ये ऐसे बार आ गए, ठीक है। इससे अब डिटर्मिनेंट मालूम करें तो ये हो जाएगा थ्री एक लाइन नीचे छोड़ के कर लेते हैं ताकि समझ में आए। थ्री इक्वल का साइन, इधर आ जाएगा थ्री इंटू माइनस टू, फिर माइनस यहाँ पे आ जाएगा five into minus two. Further आगे थ्री टू द सिक्स और प्लस माइनस माइनस, और इधर जो है माइनस माइनस कितना होता है प्लस, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा plus five to the ten. Further आगे चलें तो टेन में से सिक्स गया, ठीक है, तो पीछे बच जाएगा पॉजिटिव फोर, ठीक है, which is not equal to zero. It's mean ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। तो यहाँ स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, solution is possible because A is a non singular, ठीक है, तो ए जो है वो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो इसलिए अब हम एडजॉइंट ए मालूम करते हैं। तो यहाँ पे एडजॉइंट ए मालूम करने के लिए ए डी जे ए लिखा, और एडजॉइंट ए मालूम करें तो ए मैट्रिक्स की मदद से ये मैट्रिक्स ए नज़र आ रहा है आपको ऊपर, ठीक है, तो पहले की जगह बदलेगी तो माइनस टू ऊपर आ जाएगा, थ्री नीचे आ जाएगा, और इधर प्लस फाइव था तो माइनस फाइव हो जाएगा, इधर माइनस टू था तो प्लस टू में हो जाएगा। तो एडजॉइंट ए भी हमने मालूम कर लिया। अब हम we know that के ये Equation जो है उसकी मदद से मालूम करना है, तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेते हैं we know that. तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली, we know that, क्या हम जानते हैं कि x जो है वो बराबर है ए इनवर्स बी के, ठीक है, ऊपर जो बताया था। तो अब ए इनवर्स के किसके इक्वल होते हैं वो लिख लेते हैं इस फार्मूले में। तो x is equal to adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट और यहाँ पे मल्टीप्लाई बी का मैट्रिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अब वैल्यूज़ पुट करें, x जो है वो किसके इक्वल था, वो था x और y के, तो यहाँ पे x और y आ गया, ठीक है। आ, इसके बाद एडजॉइंट a किसके इक्वल है, एडजॉइंट a जो है ऊपर नज़र आ रहा है minus two, two, minus five और थ्री के, और ये ब्रैकेट क्लोज हो गए, ठीक है। उसके बाद नीचे डिटर्मिनेंट ए है, डिटर्मिनेंट ए फोर के इक्वल है, ठीक है, आपको ये नज़र आ रहा, और तो फोर लिख दिया। बाकी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है बी मैट्रिक्स जो कि कितना है माइनस सिक्स और माइनस टेन, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए minus six and minus ten और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। अब आ, इस फोर को बाहर निकाल लेते हैं, तो बाहर निकालें तो इधर आ जाएगा अब हमारे पास वन डिवाइड बाय फोर, और अब आ, यहाँ पे आ जाएगा minus two, two, minus five, three और ये ब्रैकेट क्लोज, और यहाँ पे बी मैट्रिक्स इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो अब मल्टीप्लाई डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे बेशक ना डालो, लेकिन ऊपर फिर भी फ्रैक्शन है तो डाल के अच्छे से समझ में आता है। तो यहाँ पे माइनस सिक्स और माइनस टेन लिख दीजिए, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे और फिर उस आंसर को वन डिवाइड बाय फोर के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स वाई चल रहा है तो एक्स वाई लिख लेते हैं। अब फर्दर आगे चलें तो यहाँ पे तो आ जाएगा एक्स वाई, ठीक है, और इधर आ जाएगा वन डिवाइड बाय फोर वैसे का वैसा, इधर हम मल्टीप्लाई करवाएंगे, ठीक है। तो ये ऐसे करके ऐसे मैं बोलूँगा तो आपको समझ में आ जाएगा। माइनस टू को एक बार मल्टीप्लाई करवाएंगे माइनस सिक्स के साथ, फिर टू को एक बार करवाएंगे माइनस टेन के साथ। इसी तरह निचली रो जो है वो माइनस फाइव है, माइनस फाइव को एक बार माइनस सिक्स के साथ और फिर थ्री को एक बार करवाएंगे माइनस टेन के साथ और ये ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। इसके बाद फर्दर आगे चलेंगे तो यहाँ पे तो चल रहा है हमारा, सॉरी फ्रैक्शन नहीं है, एक्स वाई मैट्रिक्स, तो ये एक्स वाई लिख लिया। इधर जो है वन डिवाइड बाय फोर चल रहा है तो वन डिवाइड बाय फोर लिख लिया। इधर जो है अब देखिए माइनस टू और माइनस सिक्स है तो माइनस माइनस कितना होता है, प्लस होता है, तो सिक्स टू द ट्वेल्व, तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव ट्वेल्व और बाहर प्लस है तो अंदर वाला साइन चेंज नहीं होता, आप ऐसे भी समझ सकते हो, या प्लस माइनस माइनस, और यहाँ पे आ जाएगा टेन टू द ट्वेंटी, ठीक है। नीचे अगर चलें तो इन दोनों में माइनस माइनस प्लस फाइव सिक्स ज़ा थर्टी होता है तो यहाँ पे थर्टी आ जाएगा, और ये फिर प्लस माइनस माइनस होता है तो टेन थ्री द थर्टी, तो माइनस थर्टी आ जाएगा और ये ऐसे ब्रैकेट क्लोज हो जाएगी। फर्दर इसको आगे चलाएं तो अब हमारे पास आ जाएगा एक्स वाई ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, वन डिवाइड बाय फोर, और इधर आ जाएगा माइनस ट्वेंटी में से ट्वेल्व गया तो माइनस एट और प्लस थर्टी और माइनस थर्टी ज़ीरो के इक्वल होता है, तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। अब जो है वन डिवाइड बाय फोर को अंदर मल्टीप्लाई करवा लो, तो वन डिवाइड बाय फोर को अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे तो इधर कुछ ऐसे हो जाएगा minus eight multiply one divide by four, नीचे जो है zero multiply one divide by four, ठीक है, और ये स्क्वायर ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज और ये स्क्वायर ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज, इधर एक्स वाई चल रहा है तो एक्स वाई लिख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो अब फोर वन ज़ा फोर, फोर टू द एट, तो ऊपर आ गया माइनस टू, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया माइनस टू और नीचे ज़ीरो से जो भी नंबर मल्टीप्लाई होता है वो ज़ीरो हो जाता है, तो यहाँ पे आ गया ज़ीरो, ठीक है। तो इस तरह से ये दो हमारे पास आ गए, तो यहाँ पे एक्स वाई है तो यहाँ पे एक्स और वाई लिख लेते हैं और ये हमारे पास एक्स वाई आ गया। तो कॉरस्पॉन्डिंग एंट्रीज आपस में इक्वल होती हैं, दो इक्वल जब मैट्रिक्स हों तो एक्स इसके बराबर होगा और वाई इसके बराबर होगा। तो अब आप यहाँ पे कंक्लूजन लिख सकते हैं। कंक्लूजन क्या होगा, so x is equal to minus two and y is equal to zero, ठीक है। तो इसके साथ ही आप लोगों का ये क्वेश्चन भी जो है वो सॉल्व हो गया। तो पार्ट नंबर फाइव जो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा Solution, और Solution लिखने के बाद आप जो है क्वेश्चन को दोबारा से एक बार उतार लेंगे तो three x minus two y is equal to four, उसके बाद जो है minus six x plus four y is equal to seven. तो एक क्वेश्चन उतर गया, मैट्रिक्स में कन्वर्ट करें इसे तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे माइनस सिक्स आ जाएगा, यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा, इधर फोर आ जाएगा, और इधर अगर चलें तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स और इधर आ जाएगा वाई, ठीक है। इधर चलें तो इधर आ जाएगा फोर, इधर आ जाएगा सेवन। अब इनके नाम रख देते हैं, नाम रखें तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट। लेट लिखने के बाद इसका नाम ए रख देते हैं, ए नाम रखें तो ये हो जाएगा three minus two minus six and four, और इधर जो है इसका नाम एक्स रख देते हैं वेरिएबल्स का, तो यहाँ पे आ गया एक्स वाई, और इधर चलें तो इसका नाम बी रख देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर और सेवन, ठीक है। अब जो है हम Equation बनाते हैं। Equation बनाए तो आ, ये मैट्रिक्स किसके इक्वल रखा है, ए का, तो इधर आ जाएगा हमारे पास ए। उसके बाद इधर जो है एक्स वाई किसके इक्वल रखा है, एक्स के, तो इधर आ जाएगा एक्स, और इस मैट्रिक्स का नाम बी रखा है तो बी आ जाएगा। इसको अरेंज करें तो ये हो जाएगा x is equal to A inverse B, ठीक है। अब ए इनवर्स इसका लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता, तो उसके लिए हम डिटर्मिनेंट लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा नो नाउ, सॉरी, ठीक है। नाउ लिखने के बाद अब हम यहाँ पे डिटर्मिनेंट लेंगे तो ए के आसपास भी बार्स डाल देते हैं और ए का जो मैट्रिक्स है उसके आसपास भी। ए का मैट्रिक्स कौन सा है, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है थ्री माइनस टू, तो यहाँ पे आ जाएगा three minus two minus six four, ठीक है। अब इसके अंदर इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये हो जाएगा थ्री इंटू फोर और उसके बाद दरमियान में माइनस, उसके बाद minus six into minus two, ठीक है। उसके बाद फर्दर आगे चलें तो four three the twelve minus minus और माइनस कितना होता है प्लस, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस ट्वेल्व, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलें तो अब बाहर माइनस है तो अंदर का साइन बदल जाएगा, आप ऐसे भी समझ सकते हो, या फिर प्लस माइनस माइनस होता है तो ऐसे भी समझ सकते हो। तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो ये एक सेम नंबर एक दूसरे के ऑपोजिट है तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो। तो it's mean हम इसका ए इनवर्स मालूम नहीं कर सकते क्योंकि ये एक आ, सिंगुलर मैट्रिक्स है, ठीक है। तो जैसे कि क्वेश्चन में कहा गया था आ, कि if possible, अगर पॉसिबल हो तो इसका हम यानी कि इस क्वेश्चन के लिए वो पॉसिबल था, क्योंकि अब देखिए जब हमारे पास अगर हम जैसे यहाँ पे कर रहे हैं x is equal to A inverse B, ठीक है, तो x की वैल्यू तो हमें पता है ये, ठीक है, एक्स वाई है, इसके बाद b का मैट्रिक्स भी पता है, लेकिन ए इनवर्स जो है वो क्या है, adjoint A divide by, sorry नज़र नहीं आ रहा, adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट, तो ए का डिटर्मिनेंट ज़ीरो है, ठीक है। तो एडजॉइंट ए अगर हम मालूम भी कर लें तो यहाँ पे तो ज़ीरो होगा, और ज़ीरो के साथ जब भी कोई नंबर मल्टीप्लाई या डिवाइड हो जाता है तो वो ज़ीरो हो जाता है। तो जैसे एक्स वाई इधर आ जाएगा, इधर ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो के साथ जब बी मल्टीप्लाई होगा तो वो भी ज़ीरो हो जाएगा, तो इन दी एंड ज़ीरो आ जाएगा, ना एक्स की वैल्यू आएगी और ना आपके पास वाई की वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि ये सिंगुलर मैट्रिक्स है इसलिए हम यहाँ पे कंक्लूजन लिख के इस बात को मुकम्मल करते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, Solution is not possible because A is a singular matrix, इतना भी लिख देंगे तो चेक करने वाले को समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन तो यहीं पे ख़त्म हो गया। अब जो है हम सिक्स पार्ट की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर सिक्स जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा इधर Solution, और Solution लिखने के बाद एक बार क्वेश्चन को दोबारा से लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन हमारे सामने है फोर एक्स, ठीक है, उसके बाद plus y is equal to nine, और सेकंड Equation है minus three x minus y is equal to minus five.
इसके बाद इनको मैट्रिक्स के फॉर्म में बदलेंगे तो ये हो जाएगा four minus three plus one, ठीक है, यानी कि प्लस लिखो ना लिखो फ़र्क नहीं पड़ता, तो वन और नीचे माइनस वाई है तो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। और इधर चलेंगे तो आ, यहाँ पे आ जाएगा एक्स और वाई, और इधर जो है हमारे पास आ जाएगा नाइन और माइनस फाइव, ठीक है। अभी तो समझाने की ज़रूरत नहीं है, लिखूंगा तो समझ में आना चाहिए। तो इसके बाद हम यहाँ पे लेट लिखते थे और लेट लिखने के बाद इनके नाम रख देते हैं। तो ए बराबर रख देते हैं हम लोग four minus three one minus one के, ठीक है। एक्स इज़ इक्वल रख लेते हैं एक्स और वाई के, और इसके बाद बी हम इक्वल रख लेते हैं नाइन और माइनस फाइव के, ठीक है। इसके बाद जो है हम Equation बनाते हैं। Equation बनाएं तो आ, यहाँ पे हो जाएगा A X is equal to B, ठीक है। इसके बाद एक्स इधर रखेंगे क्योंकि इसकी वैल्यूज़ मालूम करनी है, और ए इन्वर्स आज बन जाएगा ए इधर आके और साथ में बी। Equation आ गई। अब ए इन्वर्स मालूम करने के लिए हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले डिटर्मिनेंट लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा नाउ, नाउ लिखने के बाद इधर लिखेंगे ए आसपास बार्स, इधर बार्स डालेंगे तो ये हो जाएगा four one minus three minus one और इधर भी बार। और इसके बाद जो है हम मल्टीप्लाई करवाएंगे डिटर्मिनेंट मालूम करने के लिए, तो फोर मल्टीप्लाई होगा माइनस वन के साथ, फिर दरमियान में माइनस, फिर माइनस थ्री मल्टीप्लाई होगा वन के साथ। उसके बाद फोर वन ज़ा फोर तो माइनस फोर आ जाएगा, minus minus plus three one ज़ा थ्री, ठीक है। तो फोर में से थ्री गया तो वन, और माइनस का नंबर बड़ा है तो इसलिए यहाँ पे माइनस आ जाएगा। तो ए डिटर्मिनेंट हमारे पास कितना आया, माइनस वन, ठीक है। तो अब ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो it's mean इसका हम Solution मालूम कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिख देता हूँ स्टेटमेंट। तो ये स्टेटमेंट लिख दी, Solution is possible because A is a non singular matrix. अब हम ए इनवर्स मालूम करने के लिए एडजॉइंट ए मालूम करेंगे, तो ये एडजॉइंट ए के लिख लिया। और उसके बाद एडजॉइंट ए मालूम करने के लिए ए हमें पता होना चाहिए, तो ये रहा हमारे पास ए, इसमें माइनस वन जो है ऊपर आ जाएगा, फोर नीचे, तो माइनस वन ऊपर आ गया, फोर नीचे, और साइन किस किस के क्या क्या बदलेंगे, माइनस थ्री प्लस थ्री और माइनस वन, तो यहाँ पे प्लस थ्री माइनस वन आ जाएगा और ये ब्रैकेट क्लोज। अब ये भी हमें मालूम हो गया। अब Equation हम जानते हैं तो लिख लेते हैं we know that. तो we know that लिखने के बाद Equation हम लोगों को यहाँ पे ये मालूम है x is equal to A inverse B, ठीक है। ए इनवर्स किसके इक्वल होता है वो लिख लेते हैं। तो x is equal to A inverse होता है adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट और ये मल्टीप्लाई बी का मैट्रिक्स, ठीक है। तो अब वैल्यूज़ पुट कर लेते हैं इनके अंदर, ठीक है। तो वैल्यूज़ पुट करेंगे तो एक्स और वाई के, ठीक है, तो एक्स इसके बराबर आ गया। एडजॉइंट ए जो है वो यहाँ पे लिखना होगा, तो ये रहा एडजॉइंट ए, तो minus one minus one three and four और ये ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद जो है यहाँ पे हम एक लाइन डाल देते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा मुझे यहाँ पे, अब ठीक है, ठीक है। तो अब हम नीचे जो है आ, क्या लिखते हैं, ए डिटर्मिनेंट जो कि कितना है यहाँ पे देखिए माइनस वन, ठीक है। तो नीचे आ जाएगा इसके माइनस वन और यहाँ पे मल्टीप्लाई बी हो रहा था, ठीक है। तो बी का मैट्रिक्स कितना है, बी का मैट्रिक्स ऊपर से देखें तो नाइन और माइनस फाइव है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं नाइन एंड माइनस फाइव और ये ब्रैकेट क्लोज हो गई, ठीक है। अब जो है माइनस वन को बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो बाहर निकालूं तो आ, इसको थोड़ा ये ज़्यादा क्वेश्चन उधर चला गया, इसको यहाँ पे लिखते हैं एक्स वाई, ठीक है। तो बाहर निकालूं तो वन इंटू वन, ठीक है, ये वाला वन, ठीक है, और नीचे वाला माइनस का है तो ऐसे, ठीक है, इससे आपको समझने में आसानी होगी। और मैट्रिक्स कौन सा था, एडजॉइंट ए का मल्टीप्लाई हो रहा था, तो minus one minus one three and four, और साथ में बी का मैट्रिक्स है तो वो कितना है, नाइन एंड माइनस फाइव, ठीक है, और ये यहाँ पे क्लोज हो गया। अब आ, इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करवा देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स वाई वैसे का वैसा, इधर जो है one divide by minus one वैसे का वैसा, इधर जो है माइनस वन एक बार हो जाएगा नाइन के साथ मल्टीप्लाई, फिर प्लस आ जाएगा, फिर माइनस वन एक बार हो जाएगा माइनस फाइव के साथ, ठीक है। तो सारे ही माइनस हैं। उसके बाद जो है आगे अगर चलें तो आ, इस वाली रो को अब मल्टीप्लाई करवाना है तो एक बार थ्री जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा नाइन के साथ, फिर प्लस फिर फोर जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस फाइव के साथ, और ये ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद हम आगे अगर चलेंगे तो फर्दर यहाँ पे आ जाएगा एक्स वाई और ये ब्रैकेट हमारी क्लोज, इधर आ जाएगा वन डिवाइड बाय माइनस वन और यहाँ पे आ जाएगा नाइन वन ज़ा नाइन तो माइनस नाइन और माइनस माइनस कितना होता है प्लस, तो फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है, तो प्लस फाइव आ जाएगा। नाइन थ्री दा कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे आ गया ट्वेंटी सेवन और बाहर प्लस है तो साइन चेंज नहीं होगा, आप ऐसे भी समझ सकते हो और प्लस माइनस माइनस ऐसे भी समझ सकते हो। तो फाइव फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी, तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी लिख लिया और ब्रैकेट क्लोज हो रही है तो क्लोज कर दिया। इसके बाद फर्दर आगे चलेंगे तो एक्स वाई, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा one divide by minus one और इधर आ जाएगा नाइन का नंबर यानी माइनस का नंबर बड़ा है तो माइनस का साइन, नाइन में से फाइव गए तो फोर, ठीक है, और नीचे सत्ताईस में से बीस गए तो पॉजिटिव वैल्यू बड़ी है तो पॉजिटिव आ जाएगा सेवन, ठीक है। तो ये हमारे पास मैट्रिक्स आ गया। इसके साथ अब मल्टीप्लाई करवा देते हैं, इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो ये हो जाएगा हमारे पास ब्रैकेट अभी आ, यहाँ पे माइनस फोर था, इसके साथ मल्टीप्लाई करवा दिया one divide by minus one, और इसी तरह नीचे सेवन है, सेवन से भी मल्टीप्लाई करवा देते हैं, seven multiply one divide by minus one, ठीक है।
और यहाँ पे अब ब्रैकेट ऐसे डाल लेते हैं, ठीक है, और ये भी ब्रैकेट डल गई और इधर ये आ गया, ठीक है, और इधर एक्स वाई था तो एक्स वाई ही हमने लिख लिया, ठीक है। आगे अगर चलेंगे तो अब क्या होगा, माइनस माइनस से कैंसिल, देखिए minus four multiply one divide by minus one है, इसको सॉल्व करूँ तो फोर वन से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, minus four divide by minus one, ठीक है। तो माइनस माइनस से फिर क्या हो जाता है कैंसिल, और ऊपर बच जाएगा फोर, यानी कैंसिल होने के बाद फोर डिवाइड बाय वन। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई थी, नीचे वन लिखो या ना लिखो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, तो इन दी एंड हमारे पास फोर ही आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर वाले का तो जवाब आ जाएगा फोर, ठीक है, और नीचे वाले का यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे seven multiply one divide by minus one, तो सेवन वन ज़ा seven divide by minus one, ठीक है। तो अब और अब क्या आ जाएगा इक्वल, ठीक है, नीचे वन लिखो या ना लिखो फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये जो माइनस है इस ये साथ में यहाँ पे रहेगा, ठीक है, आ, क्योंकि इसको अलग भी करें तो देखिए वन डिवाइड बाय यानी मान यानी कि मैं इसको थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूँ, छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो मसला क्रिएट करती हैं। आ, देखिए आ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ सेवन मल्टीप्लाई, ठीक है, वन वन दा वन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, माइनस ख़त्म नहीं हुआ अभी भी, ठीक है। आ, और अब जो है ये आप ऐसे कर सकते हो सेवन वन ज़ा सेवन और प्लस माइनस माइनस, ठीक है। तो कैसे भी समझ लीजिए, दोस्तों से पूछ लीजिए, टीचर से पूछ लीजिए, मैंने तो अपनी तरफ से कोशिश कर दी और I hope समझ में भी आ गया होगा। बस ये बात समझनी, नीचे माइनस वन हो, ऊपर कोई भी नंबर हो, तो आप जो है आ, यानी कि नीचे वन तो लिखते नहीं है तो वो नंबर आ जाएगा और साथ में नीचे वाला माइनस जो है वो साथ ही शामिल होता है, ठीक है। तो इसके बाद जो है नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा माइनस सेवन, तो यहाँ पे बल्कि ऊपर लिखते हैं माइनस सेवन और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। और इधर क्या था हमारे पास एक्स और वाई, तो इधर भी ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो एक्स और वाई किस तरह से वैल्यू हमारे पास आ गई, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए so x is equal to four and y is equal to minus seven, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन भी जो है समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा Solution. Solution लिखने के बाद आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक बार क्वेश्चन को दोबारा से, तो two x minus two y is equal to four और नीचे आ जाएगा minus five x minus two y is equal to minus ten, ठीक है। इसके बाद इनको मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर लीजिए, तो यहाँ पे आ जाएगा टू माइनस फाइव, इधर माइनस टू माइनस टू और इधर जो है वो कितना आ जाएगा, सॉरी इक्वल डाल रहा हूँ, वेरिएबल का मैट्रिक्स, तो एक्स और वाई, और इधर आ जाएगा हमारे पास फोर और माइनस टेन का मैट्रिक्स, ठीक है। इसके बाद इन्हें नाम दे दीजिए, तो यहाँ पे लिख लेंगे लेट के हम फ़र्ज़ कर रहे हैं, इसको नाम दे दिया ए का two minus two minus five minus two, ठीक है, और इसको नाम दे दिया हमने एक्स का, ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास एक्स एंड वाई, और इसको नाम दे दिया बी का, तो बी किसके इक्वल हो जाएगा फोर एंड माइनस टेन, और ये ब्रैकेट क्लोज हो गए। इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो Equation में कन्वर्ट करना है इसे, तो यहाँ पे आ जाएगा x is equal to, बल्कि मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे आ जाएगा a, यहाँ पे आ जाएगा x is equal to b, और फर्दर आगे चलाएंगे तो आगे आ जाएगा x is equal to A inverse B, ठीक है। अब ए इनवर्स मालूम करने के लिए सबसे पहले क्या मालूम किया जाता है, डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो यहाँ पे ए का डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे, तो आप यहाँ पे लिख लेंगे नाउ, नाउ लिखने के बाद यहाँ पे ए के पास भी बार्स डाल दीजिए, और ए का मैट्रिक्स कौन सा है, ये वाला, इसके आसपास भी बार्स डाल दीजिए, तो two minus two minus five minus two, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज, और ब्रैकेट कह रहा बार्स आ गई, और इसके बाद जो है टू को एक बार माइनस टू के साथ, दरमियान में माइनस, उसके बाद माइनस फाइव को माइनस टू के साथ। फर्दर आगे चलेंगे तो टू टू द फोर और प्लस माइनस माइनस, ठीक है, तो माइनस फोर आ जाएगा, और यहाँ पे माइनस, तो माइनस माइनस कितना होता है, प्लस होता है, ठीक है, तो अंदर आ जाएगा फाइव टू द टेन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे माइनस फोर था और यहाँ पे आ जाएगा माइनस टेन, तो ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन, ठीक है। तो ए डिटर्मिनेंट हमारे पास कितना आया, माइनस फोर्टीन, तो इसका Solution लिया जा सकता है, इसलिए यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, Solution is possible because A is a non singular matrix. तो अब हमें ए इनवर्स मालूम करना होगा। ए इनवर्स मालूम करने के लिए एडजॉइंट ए मालूम करना पड़ेगा, तो यहाँ पे एडजॉइंट ए लिख लिया, और एडजॉइंट ए के लिए ए मैट्रिक्स देखना होगा, तो ये रहा मैट्रिक्स ए, तो टू माइनस टू ऊपर आ जाएगा और टू पॉजिटिव नीचे आ जाएगा क्योंकि जगह बदलते हैं, तो माइनस टू ऊपर और टू नीचे, माइनस फाइव पॉजिटिव फाइव हो जाएगा और माइनस टू पॉजिटिव टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये लिख लिया मैंने टू और ये ब्रैकेट क्लोज हो गई, ठीक है। अब जो है सब चीज़ें आगे, अब हम लिख सकते हैं we know that, तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, we know that, हम क्या जानते हैं, एक्स जो है वो बराबर है ए इनवर्स बी के, ठीक है। तो चलिए ए इनवर्स की वैल्यूज़ पुट करते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा x is equal to adjoint A, ठीक है, डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट और मल्टीप्लाई बी का मैट्रिक्स, ठीक है। आ, अब आ, इसके अंदर वैल्यूज़ पुट करेंगे तो कितनी आ जाएगी, ये x की जगह आ जाएगा हमारे पास x एंड y, ठीक है, और एडजॉइंट ए की जगह हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर minus two two five two, ठीक है, और नीचे जो है आ जाएगा हमारे पास ए का डिटर्मिनेंट कितना है, सॉरी डिटर्मिनेंट लिख रहा, वो माइनस फोर्टीन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस फोर्टीन और मल्टीप्लाई बी का मैट्रिक्स तो ऊपर से ही देखना हमें पड़ेगा, ठीक है। तो ये है फोर माइनस टेन के, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए फोर एंड माइनस टेन, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज। अब इनको मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, तो इधर आ जाएगा हमारे पास एक्स एंड वाई का मैट्रिक्स वैसे का वैसा, इधर आ जाएगा वन डिवाइड बाय माइनस फोर्टीन और इधर आ जाएगा माइनस टू टू फाइव टू और इधर आ जाएगा हमारे पास फोर माइनस टेन, ठीक है। फर्दर अब इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये वन डिवाइड बाय माइनस फोर्टीन वैसे का वैसा, और इधर चलेंगे तो माइनस टू एक बार फोर के साथ, फिर प्लस, फिर टू एक बार माइनस टेन के साथ, इधर फाइव एक बार फोर के साथ, प्लस टू एक बार माइनस टेन के साथ, और ये ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो वन डिवाइड बाय माइनस फोर्टीन और इसके बाद आ जाएगा हमारे पास फोर टू द एट तो माइनस एट और plus minus minus ten to the twenty, तो यहाँ पे ट्वेंटी आ जाएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, पॉजिटिव ट्वेंटी और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी और ये ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो वन डिवाइड बाय माइनस फोर्टीन वैसे का वैसा, ऊपर आ जाएगा माइनस ट्वेंटी एट और नीचे आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। अब जो है minus one divide by fourteen को अंदर मल्टीप्लाई करवा देते हैं, तो ये हो जाएगा आ, हमारे पास माइनस ट्वेंटी एट को मल्टीप्लाई करवा दिया one divide by minus fourteen के साथ, इसी तरह ज़ीरो को भी मल्टीप्लाई करवा दिया minus one divide by minus fourteen के साथ, ठीक है। और ये ब्रैकेट हमने यहाँ पे क्लोज कर दी और ये इक्वल डाल दिया, ठीक है। आ, अब जो है माइनस माइनस से कैंसिल, फोर्टीन वन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट होता है, तो ये हमारे पास इजीली हल हो गया। तो ऊपर आ जाएगा टू वन ज़ा टू, ठीक है, माइनस माइनस से कट गया तो पॉजिटिव टू, और ज़ीरो से जो भी नंबर मल्टीप्लाई होता है तो वो ज़ीरो हो जाता है, तो इसलिए नीचे आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ पे आ गया मैट्रिक्स, इधर एक्स वाई चल रहा था तो लिख लेते हैं ये एक्स वाई आ गया। तो अब जो है यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, साबित किया हुआ, so x is equal to two and y is equal to zero. तो इसके साथ ही ये क्वेश्चन भी उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर एट आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो लिखा जाता है Solution, तो ये लिख लिया Solution, उसके बाद क्वेश्चन, तो three x minus four y is equal to four और x plus two y is equal to eight, ठीक है। मैट्रिक्स में कन्वर्ट करें तो ये हो जाएगा थ्री वन माइनस फोर टू और यहाँ पे आ जाएगा एक्स एंड वाई और इधर आ जाएगा हमारे पास फोर एंड एट, ठीक है। इनके नाम रखें तो यहाँ पे आ जाएगा let और लेट लिखने के बाद ए जो है वो हमारे पास मैट्रिक्स बना लेते हैं थ्री माइनस फोर वन टू का। इसी तरह एक्स जो है वो मैट्रिक्स बना लेते हैं एक्स एंड वाई का, और इसी तरह बी मैट्रिक्स बना लेते हैं हम लोग फोर एंड एट का, ठीक है। इसके बाद equations लिखें तो equations में आ जाएगा A X is equal to B, further इसको आगे चलाएंगे तो X is equal to minus one, यानी ए इनवर्स बी आ जाएगा, ठीक है। अब ए इनवर्स मालूम किया जा सकता है या नहीं, तो यहाँ पे लिखेंगे नाउ, ठीक है। नाउ लिखने के बाद ए के आसपास बार्स, ए का मैट्रिक्स ये नज़र आ रहा आप लोगों को, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री माइनस फोर वन टू और ये बार। फर्दर आगे चलें तो three into two minus one into minus four, further three to the six plus four is equal to ten, ठीक है। तो ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स से लिख लेते हैं हम। तो ये स्टेटमेंट लिख ली, स्टेटमेंट लिखने के बाद एडजॉइंट ए मालूम करते हैं, तो यहाँ पे लिख लिया एडजॉइंट ए। एडजॉइंट ए मालूम करेंगे तो थ्री और टू की जगह बदल जाएगी, तो टू ऊपर थ्री नीचे, टू ऊपर थ्री नीचे, और साइंस जो है minus one plus four, minus one और ये प्लस फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये करने के बाद अब हम यहाँ पे आ, लिख देंगे we know that, तो ये लिख दिया we know that, और क्या जानते हैं x is equal to A inverse B है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आ जाएगा x is equal to adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट मल्टीप्लाई बी, ठीक है। वैल्यूज़ पुट करेंगे तो कितनी आ जाएगी, एडजॉइंट ए लिखना होता है तो एडजॉइंट यानी कि इधर एक्स आ जाएगा, इधर वाई आ जाएगा, ठीक है। और इधर जो है एडजॉइंट ए, एडजॉइंट ए कितना है वो है टू फोर माइनस वन थ्री, और यहाँ पे आ जाएगा नीचे ए का डिटर्मिनेंट जो कि कितना है मान सॉरी पॉजिटिव टेन, तो यहाँ पे आ गया टेन, ठीक है। और मल्टीप्लाई जो है यहाँ पे बी मैट्रिक्स कितना है, बी मैट्रिक्स है हमारे पास फोर और एट, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए फोर एंड एट, ठीक है। ये थोड़ा दरमियान में होता है, इसको हम थोड़ा दरमियान में कर लेते हैं क्योंकि इक्वल है, ठीक है। तो ये मिटा लेते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स एंड वाई, ठीक है। इक्वल का साइन इस लाइन के दरमियान साथ होता है। इसके बाद अब हम टेन को बाहर निकाल लेते हैं, तो ये हो जाएगा वन डिवाइड बाय टेन और इधर आ जाएगा टू फोर माइनस वन थ्री और ये ब्रैकेट क्लोज, इधर जो है बचा हुआ है फोर और एट, ठीक है। अब जो है वन डिवाइड बाय टेन को वैसे का वैसा, two into four plus four into eight, नीचे minus one into four plus three into eight और ब्रैकेट क्लोज, फर्दर आ जाएगा वन डिवाइड बाय टेन वैसे का वैसा, four to the eight plus एट फोर द थर्टी टू और उसके बाद माइनस फोर और एट थ्री द ट्वेंटी फोर है तो प्लस ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। फर्दर इसको आगे चलाएं तो ये कितना हो जाएगा, वन डिवाइड बाय टेन वैसे का वैसा, और बत्तीस और आठ चालीस और चौबीस में से चार गया बीस, ठीक है। अब इसको वन डिवाइड बाय टेन को अंदर मल्टीप्लाई करवा लेते हैं तो forty multiply one divide by ten और यहाँ पे आ जाएगा twenty multiply one divide by ten, ठीक है। तो दोनों को टेन के साथ मल्टीप्लाई करवा लिया, ठीक है, वन डिवाइड बाय टेन के साथ, और इसके बाद जो है टेन फोर ज़ा फोर्टी, टेन टू द ट्वेंटी, तो पीछे क्या बच गया हमारे पास, पीछे बच गया हमारे पास फोर और नीचे टू, ठीक है। और ये स्क्वायर ब्रैकेट इधर एक्स एंड वाई आ रहा है तो वो लिख लेते हैं एक्स एंड वाई। तो इस तरह से आपने क्या मालूम किया, x is equal to four and y is equal to two हो गया, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन जो है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ लेते हैं, समझते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। तो इसमें बोला जा रहा है the length of a rectangle, एक रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ बताई गई है, कितनी है वो लेंथ, फोर टाइम्स इट्स विड्थ, उसकी विड्थ से चार गुना ज़्यादा है, ठीक है, या फोर टाइम्स, टाइम्स का मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। इसके ऊपर भी बात करते हैं, पहले एक बार ट्रांसलेशन कर लेते हैं क्वेश्चन की। आगे क्या बोला जा रहा है, the perimeter of the rectangle, जो रेक्टेंगल का पेरीमीटर है वो कितना है, 150 centimetre. Find the dimensions of the rectangle, तो उस रेक्टेंगल की डायमेंशंस मालूम करिए। तो ट्रांसलेशन की हद तक बताऊं तो इसमें यह बताया जा रहा है कि एक रेक्टेंगल है, ठीक है, और उस रेक्टेंगल की डायमेंशंस उसने क्या बताई है कि उसने बस ये बताया, ये नहीं बताया कि उसकी लेंथ कितनी है, विड्थ कितनी है, बस उसने ये बताया कि आ, उसकी जो लेंथ है वो फोर टाइम्स है उसकी विड्थ से, ठीक है, उसकी लेंथ जो है विड्थ से चार गुना ज़्यादा है। और साथ में ये बताया गया कि इस रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर है वो 150 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो दो चीज़ें बताई गई हैं और साथ में अब ये पूछ लिया गया है कि इस रेक्टेंगल की डायमेंशंस क्या हैं, ठीक है। तो डायमेंशंस का मतलब क्या होता है, तो डायमेंशंस का मतलब होता है कि उसकी जो वैल्यूज़ हैं, जैसे आ, कोई रेक्टेंगल की बात की गई है तो इसकी लेंथ जो है आ, ये कितनी है, यानी कि ये भी डायमेंशन कहलाएगी, विड्थ जो है ये भी डायमेंशन कहलाएगी। डायमेंशन मतलब उसकी आ, जो लंबाई चौड़ाई है उनको डायमेंशंस कहा जाता है, ठीक है। तो टेम्परेरी बेस पे एक ट्रांसलेशन की हद तक तो मैंने बता दिया। अब हम इसके अहम चीज़ों को समझते हैं, स्टेप वाइज वीक बच्चों को सामने रखते हुए मैं बात करूंगा। आज सबसे पहले रेक्टेंगल से, ठीक है। तो अगर मुख्तसर बताऊं रेक्टेंगल किसे कहा जाता है, तो रेक्टेंगल ज्योमेट्री की एक ऐसी शेप होती है जिसमें दो ऑपोजिट साइड जो होती हैं वो इक्वल होती हैं, ठीक है। ऑपोजिट का मतलब क्या होता है? दो मुखालिफ साइड, जैसे इस आ, इसके ऑपोजिट साइड कौन सी है? ये, तो ये साइड जो है दोनों आपस में इक्वल होंगी। इसी तरह रेक्टेंगल एक ऐसी शक्ल है या एक ऐसी शेप है जिसमें दो ऑपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, तो इसके इक्वल कौन सी साइड होगी? ये, ठीक है। जैसे स्क्वायर के बारे में आपने पढ़ा है, स्क्वायर एक ऐसी फिगर होती है जिसमें चारों साइड जो होती हैं वो एक दूसरे के इक्वल होती हैं, लेकिन रेक्टेंगल में हमेशा दो ऑपोजिट यानी आमने सामने वाली साइड जो होती हैं वो बराबर होती है। मुख्तसर आप यही समझे, ठीक है। तो रेक्टेंगल का आप लोगों को पता चल गया ये किसे कहा जाता है क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात कर लेते हैं सेकंड, हम इसको मिटा देते हैं यहाँ से। आ, किस पे बात करें, डायमेंशंस भी पता चल गई आपको। अब ये पेरीमीटर के ऊपर पहले बात कर लेते हैं कि पेरीमीटर जो है किसे कहा जाता है। तो देखिए पेरीमीटर का मतलब होता है डिस्टेंस, ठीक है। यहाँ पे पेरीमीटर का मतलब क्या होगा? डिस्टेंस, फासला, ठीक है। जैसे रेक्टेंगल की बात की गई थी तो ये एक मिसाल के तौर पे रेक्टेंगल है, ठीक है। पेरीमीटर का मतलब यहाँ पे ये होगा कि टोटल डिस्टेंस कितना होगा। जैसे एक बंदा यहाँ से चलना शुरू करे, ठीक है, और वो पहले यहाँ पे पूरा चले, उसके बाद वो यहाँ पे चले, उसके बाद वो यहाँ पे चले और उसके बाद वो यहाँ पे चले, तो ओवरऑल उसने कितना डिस्टेंस कवर किया, कितना फासला तय किया, तो उसको पेरीमीटर बोलते हैं। मिसाल के तौर पे आप इस बात को ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर हम मिसाल समझाने के लिए आप लोगों को बता रहा हूँ, ये जो साइड है इसकी हम लंबाई रख लेते हैं फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, समझने के लिए। और इसकी हम यहाँ से यहाँ तक की लम जो डायमेंशन है या जो चौड़ाई है वो रख लेते हैं हम लोग टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब यानी कि यहाँ से यहाँ तक टोटल फासला अगर कोई बंदा चलेगा तो उसने कितना कवर किया, तो आप कह सकते हो कि पहले यहाँ से यहाँ तक चलेगा तो वो हो गया फाइव सेंटीमीटर, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक आया तो वो हो गया टू सेंटीमीटर, फिर दोबारा यहाँ से यहाँ तक आया तो फिर फाइव सेंटीमीटर हो गया, फिर दोबारा नीचे की तरफ आया तो फिर टू हो गया। तो बेसिकली उसने यानी कि इतना फासला तय किया, फाइव और फाइव टेन और टू और टू फोर, तो टेन और फोर फोर्टीन, ठीक है। तो फोर्टीन सेंटीमीटर जो है वो इसका क्या हो जाएगा, पेरीमीटर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 14 से हमें ये पता चल रहा है कि टोटल डिस्टेंस जो है इस रेक्टेंगल का बॉर्डर्स का कितना है, या फिर अगर इसके इस रेक्टेंगल के बॉर्डर्स को आ, की सारी लंबाई को जमा किया जाए तो वो भी आप समझ सकते हो पेरीमीटर है, ठीक है। तो छोटी क्लासेस में आपने समझे होगा, अब सारी चीज़ तो मैं डिटेल वाइज यहाँ पे नहीं बता सकता, लेकिन मुख्तसर आप बस यही समझिएगा, पेरीमीटर का मतलब ये होता है कि आ, कोई भी फिगर, जैसे इसको थोड़ा सा आ, मिटा देते हैं यहाँ से, ठीक है, कि कोई भी फिगर, जैसे कि ये फिगर बन रही है, आ, ये कित इसकी लंबाई चौड़ाई को अगर ऐड किया जाए तो कितना डिस्टेंस बनेगा, उसे पेरीमीटर कहा जाता है, ठीक है। अगर जैसे मैं कहूँगा फोर्टी फोर्टीन सेंटीमीटर इस फिगर का पेरीमीटर है, तो इसका मतलब ये है कि इसकी तमाम साइड्स को जमा करने के बाद जो आंसर है वो 14 सेंटीमीटर आ रहा है, ठीक है। तो ये तो कॉन्सेप्चुअल डेफिनेशन या कॉन्सेप्चुअल वे से मैंने आप लोगों को पेरीमीटर बताया है। तो जैसे एरिया मालूम करने का फार्मूला होता है, इसी तरह पेरीमीटर मालूम करने का भी फार्मूला होता है, ठीक है। रेक्टेंगल में पेरीमीटर मालूम कर, पेरीमीटर का मालूम करने का फार्मूला क्या होता है, ये होता है जैसे इसका फाइव सेंटीमीटर रखा था, इसका टू सेंटीमीटर रखा था, ठीक है। तो पेरीमीटर का फार्मूला होगा two into length plus width, ठीक है, यानी लंबाई ज़रा लंबाई और चौड़ाई को ऐड कर दो और उसको फिर टू से मल्टीप्लाई कर दो तो आपका पेरीमीटर आ जाएगा। जैसे लंबाई कितनी है इसकी, वो फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है। तो अगर मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ तो ये फाइव आ गया और विड्थ कितनी है इसकी, यानी चौड़ाई कितनी है, टू सेंटीमीटर, तो यहाँ पे टू लिख लेते हैं। और इसके बाद फाइव और टू कितना हो जाएगा, सेवन, तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन और यहाँ पे टू चल रहा था तो in the end seven to the fourteen centimetre. तो देखिए यानी कि मैथमेटिकल वे से फार्मूले के हिसाब से हम चलते हैं, लेकिन मैंने जो Concept आपको समझाया था उसके अकॉर्डिंग भी फोर्टीन ही आंसर आ रहा था। जैसे ये भी पाँच है, ये भी दो है, ठीक है। तो फाइव और फाइव को हम ऐसे भी देख सकते हैं, टेन, टू और टू फोर, तो फोर्टीन, यानी कॉन्सेप्चुअल वे से भी मैंने आपको बता दिया, लेकिन आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये फार्मूला मैं वहाँ पर लिखूँगा, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना कि सर ने ये क्या लिख दिया, two into L plus W, ठीक है। तो अभी तक हम क्या सीख चुके हैं क्वेश्चन को समझने के लिए, हम सीख चुके हैं पेरीमीटर क्या होता है, ठीक है, जो कि डिस्टेंस होता है, रेक्टेंगल क्या होता है, ठीक है, जो कि एक शक्ल का नाम है। क्वेश्चन के अंदर दो चीज़ें दी गई हैं, एक तो पेरीमीटर दिए दिए गया है जो कि 150 सेंटीमीटर है, इसलिए इसको समझने की ज़रूरत नहीं है, आपको समझ में आ गया होगा। अब ये बात समझ लेते हैं कि rectangle is four times its width, यानी कि इससे क्या मतलब है। जैसे रेक्टेंगल की बात की गई थी, ठीक है, ये मिसाल के तौर पर रेक्टेंगल है, तो या फिर ऐसा करते हैं, इसको मैं फिगर बना के जब क्वेश्चन सॉल्व करूंगा तभी इस बात को समझा दूंगा, आपको वहाँ अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो ओवरऑल ये जो डेटा है ये समझ लिया आपने। इस सारे डेटे को इस्तेमाल करते हुए आपने रेक्टेंगल जो भी पहले रेक्टेंगल बना लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, इसको सॉल्व करूँ तो सबसे पहले लिखूंगा मैं Solution, और Solution लिखने के बाद जो है आ, जैसे कि क्वेश्चन में जो चीज़ बताई गई है उसको लिखेंगे। तो एक तो हमें लेंथ बताई गई है और एक हमें पेरीमीटर दिया गया है, ठीक है। तो और विड्थ जो है ये, यानी तीन ये चीज़ें दी गई हैं जिसके अकॉर्डिंग हम डिटेल हासिल करेंगे। तो आ, हम ऐसा करते हैं, जो भी रेक्टेंगल है उसको आ, यानी कि समझाने के लिए आपने फिगर बनानी नहीं है, वैसे समझाने के लिए मैं यहाँ पे एक बना देता हूँ, ठीक है, या बना भी लोगे पेंसिल से साइड में तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो आ, यहाँ पे एक रेक्टेंगल है, ठीक है, तो इसको एज अ केस स्टडी हम डेटा यहाँ पे लिखते हैं। तो इस रेक्टेंगल के क्या कहा गया है कि आ, इसकी लेंथ और विड्थ, ठीक है, तो हम लेंथ और विड्थ को अपनी तरफ से नाम दे देते हैं एक्स और वाई का, क्योंकि math के अंदर जो भी वैल्यूज़ हम मालूम करने वाले होते हैं अननोन वैल्यूज़, उनको एक्स वाई जी इस तरह के वेरिएबल्स का नाम ही देते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे लेट, और लेट क्यों लिखा, अपनी तरफ से क्योंकि नाम दे रहे हैं, तो हम लेंथ को नाम दे देते हैं यहाँ पे length of rectangle is equal to कर लेते हैं यहाँ पे y, कि ये हो गई लेंथ ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। कोई भी नाम रखना था ना, x भी रख सकते हो, y मैंने y रख लिया। इसके बाद विड्थ ऑफ आ रेक्टेंगल, यानी कि एक तो लेंथ होती है, ठीक है, और दूसरी विड्थ होती है, तो जो कि अभी वैल्यूज़ मालूम नहीं है, ठीक है, तो इसलिए L की जगह मैंने y लिख सकता हूँ, ठीक है, और W की जगह मैं x लिख लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ विड्थ ऑफ रेक्टेंगल, तो विड्थ ऑफ रेक्टेंगल को x से रिप्रेजेंट किया तो यहाँ पे लिख लिया x, ठीक है। तो ये दो नाम रख दिए मैंने x और y, ठीक है। अब जो है आ, यानी कि दो कंडीशंस, यानी कि कंडीशन मतलब दो सूरत हाल या आ, दो तरह से हम, क्योंकि एक बात आपको नहीं भूलनी कि हम यहाँ पे क्या बनाएंगे, इन दी एंड मैट्रिक्स बनाएंगे, ठीक है, जैसे कि अभी तक ऊपर आप बनाते आए हो, ठीक है। और मैट्रिक्स बनाने के लिए हमें क्या करना है, दो equations बनानी है, ठीक है। तो दो equations हासिल करने के लिए दो ही कंडीशन क्वेश्चन के अंदर हमेशा दी गई होंगी। जैसे पहली equation आपको मालूम करनी होगी इस डिटेल को इस्तेमाल करते हुए, और दूसरी equation आपको मालूम करनी होगी आ, ये पेरीमीटर वाली डिटेल को इस्तेमाल करते हुए। तो हर क्वेश्चन के अंदर आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। तो कहना ये चाहता हूँ, तो दो कंडीशन है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन। तो ये लिख लिया मैंने अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन, और फर्स्ट कंडीशन क्या है आ, कि रेक्टेंगल की लंबाई जो है चार गुना ज़्यादा है उसकी विड्थ से, यानी चौड़ाई से, ठीक है। तो इस बात को हम एक रोज़मर्रा की रूटीन के हिसाब से समझते हैं, फिर आ, इसको मैं रेक्टेंगल के पॉइंट ऑफ व्यू से समझा दूंगा। जैसे दो लोगों की बात कर लेते हैं, एक तो चलो वकास नाम ही रख लेते हैं, ठीक है, और एक का नाम हम अली रख लेते हैं, ठीक है। वकास और अली के वेट यानी वज़न के हिसाब से इस बात को समझते हैं, ठीक है। आ, तो वकास के वेट को हम वाई से रिप्रेजेंट कर लेते हैं और अली के वेट को हम एक्स से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, ठीक है। अब अगर मैं आ, यानी कि मैं ये कहूँ कि वकास का वेट जो है अली से दो गुना ज़्यादा है, तो ठीक है, तो मैं इस चीज़ को कैसे लिखूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा वाई, और क्योंकि अली का वेट x है, x को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करवा दूंगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि वकास का वेट जो है वो दो गुना अली से ज़्यादा है, ठीक है। इसी तरह अगर मैं आ, x को थ्री से मल्टीप्लाई करवा दूंगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि वकास का वेट जो है वो अली से तीन गुना ज़्यादा है, ठीक है। तो आप ब्रैकेट के बाहर टू थ्री फोर फाइव लगाने से इनके टाइम्स या उतने गुना, इस चीज़ को हम थोड़ा एग्जाम्पल से अगर समझाऊं दोबारा से कि वकास और अली की बात की जा रही है, ठीक है। अब मैं कह देता हूँ कि अली का वेट जो है आ, वो हम कर लेते हैं, मिसाल के तौर पे कितना रखें अली का वेट, थर्टी के जी रख लेते हैं, ठीक है। तो अली का वेट कितना है, तीस किलो है, ठीक है। तो अब मैं अगर कहूँ कि वकास का वेट जो है अली से दो गुना ज़्यादा है, ठीक है, तो यानी कि आप यहाँ पे लिखें वकास, क्योंकि इसके वेट की बात की जा रही है और इसका वेट कितना है, अली से दो गुना ज़्यादा है, तो आ, टू को हम किससे मल्टीप्लाई करवाएंगे, थर्टी से मल्टीप्लाई कराएंगे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी टू द सिक्सटी, ठीक है। तो अब आप देखिए वकास का वेट कितना आया, सिक्सटी के जी, तो सिक्सटी के जी जो है वो तीस से डबल हो गया, ठीक है। इसी तरह अगर मैं आपको कहूँ कि आ, नहीं, वकास का वेट जो है अली से तीन गुना ज़्यादा है या थ्री टाइम्स ज़्यादा है, तो फिर आप क्या करेंगे, थ्री लिख लेंगे और अंदर जो अली का वेट था जो कि थर्टी के जी था वो लिख लेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी के जी हो जाएगा। तो नाइन्टी के जी जो है वो थर्टी के जी का थ्री टाइम्स हो गया, ठीक है। तो इस तरह बस समझाना मैं आपको ये चाहता हूँ कि आ, जो टाइम्स होता है या कितने गुना ज़्यादा है तो उसको हम क्या करते हैं, ऐसे ब्रैकेट्स में रख लेते हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। अब मैं रेल रेक्टेंगल के हिसाब से आप लोगों को भी ये बात बता देता हूँ। जैसे आ, यहाँ पे लेंथ की बात की गई है और विड्थ की बात की गई है, तो लेंथ को हमने रखा है वाई से, ठीक है। तो एक तरफ हम रख लेते हैं यहाँ पे वाई, ठीक है, और एक तरफ रख लेते हैं एक्स, ठीक है। अब आप देखिए इसका मतलब क्या हुआ कि वाई जो है वो बराबर है एक्स के, ठीक है, यानी इन दोनों की लेंथ की बात की जाए तो वाई एक्स बराबर है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें आ, यानी कि लेंथ को, क्योंकि वाई जो है लेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेंथ को दो गुना ज़्यादा दिखाना है विड्थ से, तो फिर मैं क्या करूँगा, विड्थ के साथ टू को मल्टीप्लाई करवा दूंगा, ठीक है। तो अब इस ये क्या, यानी ये जो Equation है क्या शो कर रही है, वो ये शो कर रही है कि लेंथ जो है, ठीक है, वो विड्थ से टू टाइम्स ज़्यादा है, ठीक है। टू लिखने से टू टाइम्स हो जाएगा, इसी तरह थ्री लिख दूंगा तो थ्री टाइम्स हो जाएगा। तो I hope अब जो है आप लोगों को ये बात समझ में आई होगी। तो लेंथ को, रेक्टेंगल की लेंथ को फोर गुना यानी कि फोर टाइम्स बढ़ाना है विड्थ से, तो फोर टाइम्स बढ़ाने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं इस टू की जगह जो है वो यहाँ पे फोर लिख दूंगा, ठीक है। तो अब जो है क्या हो जाएगा, लेंथ जो है वो चार गुना बढ़ गई किससे, विड्थ से, क्योंकि x जो है वो विड्थ को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो अपनी तरफ से कोशिश कर सकता था, कोशिश मैंने की है पूरी, ठीक है। तो इन दी एंड आप यहाँ पे क्या बना लेंगे, आप यहाँ पे बना लेंगे y is equal to four x, ठीक है। तो ये हमारे पास फर्स्ट कंडीशन थी, आ, यानी कि यहाँ पे तो स्टेटमेंट की सूरत में थी, इसको मैंने मैथमेटिकल के अंदर कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा कि ये लेंथ थी, इस लेंथ, ये लेंथ जो है चार गुना इससे ज़्यादा है। अब आ, आप लोगों को मालूम है कि आ, हमें दो equations बनानी होती है, ठीक है। तो एक Equation तो हम इसी Equation की मदद से हासिल करेंगे। तो अब वो कैसे हासिल करेंगे इस Equation को, अब आप देखिए जितने भी क्वेश्चंस आपने किए हैं तो एक तरफ क्या होता है एक्स और वाई होता है, ठीक है, दूसरी तरफ जो है कोई नंबर होता है, ठीक है। तो अब नंबर तो यहाँ पे नहीं है तो उसका मसला नहीं है, उसको आप कैसे डील करोगे, आप यहाँ पे ऐसे करोगे, इस फोर एक्स को इधर लेके आएंगे, ये ये चीज़ें भी आपको आगे अगर नहीं पता तो आ जाएंगे, परेशान मत होइएगा। मैं आपको बता भी रहा हूँ वीक बच्चों के लिए कि जब भी Equation के एक साइड पे कोई भी नंबर या वैल्यू होती है उसको जब दूसरी तरफ लेकर जाते हैं, चाहे इधर से इधर लेके जाएं चाहे इधर से इधर लेकर जाएं, तो उसका साइन बदल जाता है। जैसे फोर एक्स इधर से इधर आएगा तो इसका साइन या इलामत जो है वो बदल जाएगी और ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर एक्स बन जाएगा, ठीक है। तो ये इधर से आके माइनस फोर एक्स हो गया, प्लस वाई जो इधर पहले से मौजूद था तो यहाँ पे लिख लेते हैं प्लस वाई, और इधर जो है अब कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। जब कुछ भी नहीं बचता तो उस चीज़ को किससे शो करते हैं, ज़ीरो से शो करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ज़ीरो लिख दूंगा, ठीक है। तो I hope समझ में आया होगा। तो इस तरह से ये हमारी जो है एक Equation बन गई, ठीक है। तो दो Equation चाहिए होती थी तो एक एक कंडीशन से हासिल कर ली, इसी तरह दूसरी हम जो दूसरी कंडीशन से हासिल कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ लिख दूंगा अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन, ठीक है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग हम मालूम करेंगे। तो ये लिख लिया मैंने अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन। वो तो आसान है, आ, क्या क्या पेरीमीटर आ, दिया गया है रेक्टेंगल का, तो पेरीमीटर मालूम करने का फार्मूला आप लोगों को मैं वीडियो के क्वेश्चन के Concept के अंदर बता चुका हूँ। आ, तो पेरीमीटर का फार्मूला यहाँ पे क्या होगा, आ, पेरीमीटर का फार्मूला हो जाएगा टू को हम मल्टीप्लाई करवा देते हैं किसके साथ, लेंथ के साथ और विड्थ के साथ, ठीक है। मैं यहाँ लिख भी देता हूँ आप लोगों को ताकि याद आ जाए, लेंथ वरना डायरेक्ट करोगे तब भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो वीक बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें इस तरह से अरेंज कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आ, ये किस चीज़ को शो करते हैं, ये पेरीमीटर को शो करती हैं, ठीक है। तो अब इसको यानी कि लेंथ को किससे शो किया गया है उसमें लिख लेते हैं। तो लेंथ को हम शो, लेंथ को क्वेश्चन में शो किया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो वाई के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रैकेट में हम लेंथ की जगह वाई लिख लेते हैं, विड्थ को हमने एक्स के साथ शो किया तो यहाँ एक्स लिख लेते हैं। और पेरीमीटर जो है वो कितना दिया गया है क्वेश्चन में, पेरीमीटर जो है 150 सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है, टोटल डिस्टेंस तो 150 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। Equation हमारे पास सेकंड कंडीशन से हमने हासिल कर ली। अब इसको जैसे कि Equation में क्या होता है, एक तरफ x होता है, एक तरफ y होता है और दूसरी तरफ नंबर होता है, ठीक है। तो इसको हम आ, क्योंकि यहाँ पे ब्रैकेट है तो इस ब्रैकेट को खोल लेते हैं। तो खोलेंगे तो ये two y plus two x ऐसे भी आप Equation बना के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो उससे भी हो जाएगा, लेकिन इसको और ज़्यादा आसान करना हो तो आ, math में जैसे कि अभी आप लोगों को मैंने बताया था, एक तरफ से जब भी कोई चीज़ दूसरी तरफ जाती है तो वो प्लस माइनस यानी साइन चेंज हो जाता है। इसी तरह एक और रूल होता है, ठीक है, बस ये दो ही होते हैं, ज़्यादा नहीं होते, कि Equation के एक तरफ जो है अगर कोई नंबर या कोई भी वेरिएबल मल्टीप्लाई हो रहा हो और उसको दूसरी तरफ लेकर जाना हो तो दूसरी साइड पे जाके डिवाइड हो जाता है, ठीक है। यानी कि प्लस माइनस को दूसरी तरफ लेके जाते हैं तो साइन बदल जाता है, लेकिन मल्टीप्लाई के अंदर ये होता है कि अगर कोई नंबर मल्टीप्लाई हो तो दूसरी तरफ जाके डिवाइड हो जाता है। तो टू जो है इधर आ, इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसको दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं y प्लस एक्स ही बच जाएगा और इधर 150 को टू से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो अभी कितना हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, पीछे वन बचा, टू फाइव ज़ा टेन, तो सेवेंटी फाइव आ गया, ठीक है। तो और ज़्यादा सिंप्लीफाई हो गया तो आसान रहेगा, ठीक है। तो अब हम क्या, यानी कि वाई प्लस एक्स था, ठीक है, इज़ इक्वल टू कितना आ गया सेवेंटी फाइव, नीचे जो है वन लिखो या नहीं लिखो फ़र्क नहीं पड़ता, तो इसलिए सेवेंटी फाइव लिख लिया। तो वाई प्लस एक्स जो है इज़ इक्वल टू यानी कि सेवेंटी फाइव क्या आ गया, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, लेकिन क्योंकि आगे जाके मैट्रिक्स बनाना है तो हम तरतीब इस तरह की रखेंगे, पहले हमने एक्स रखा है तो फिर वाई रखा है, ठीक है। तो इस यहाँ पर भी हम पहले एक्स कर लेते हैं, क्योंकि एक्स प्लस वाई लिखो या वाई प्लस एक्स लिखो, इससे फ़र्क तो नहीं पड़ेगा ना। तो हम ऐसा करते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं x plus y plus x था तो हम तरतीब में ऐसे कर लेते हैं एक्स प्लस वाई कर लेते हैं इसे, ताकि दोनों Equation को आप इजीली कैरी कर सको, ठीक है। तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव आ गया और ये Equation नंबर सेकंड मैंने इसका नाम दे दिया। तो दो ही Equation चाहिए होती थी, दोनों आपने मालूम कर ली, ठीक है। तो अब आप जो है इन दोनों से डायरेक्ट मैट्रिक्स भी लिख सकते हो या फिर अपनी आसानी के लिए आप ऐसे भी कर सकते हो। आ, यहाँ पे नाउ लिखो, नाउ लिखने के बाद जो है आप फर्स्ट Equation ऊपर नज़र आ रही है minus four x plus y is equal to zero और सेकेंड Equation आपको नज़र आ रही है x plus y is equal to seventy five. अब इसको आ, यानी कि मैट्रिक्स की फॉर्म में तब्दील कर लो, तो इससे क्या होगा, क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो जाता है, ये दो लाइनें लिखो, तो इसलिए डायरेक्टली भी आप यहाँ पे डायरेक्टली मैट्रिक्स कन्वर्ट कर दो, वो भी किया जा सकता है। तो हम ऐसा करते हैं, चलो ये दोनों Equation है, इन दोनों को ऐसे ही लिख लेते हैं और लिखने के बाद जो है अब इनको मैट्रिक्स की फॉर्म में बदल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देते हैं। अब काफ़ी बच्चे हो सकते हैं ये कह रहे हो कि सर पहले तो स्टेटमेंट नहीं लिखते थे, अब क्यों लिख रहे हैं, तो मर्जी होती है, अभी दिल कर रहा था लिखने का तो लिख दिया, ठीक है। डायरेक्टली करोगे तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो यानी कि इसको मैट्रिक्स में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले कॉफिशेंट्स लिखे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास माइनस फोर, यहाँ पे आ जाएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा वन और यहाँ पे भी आ जाएगा वन, ठीक है। तो ये इनके कॉफिशेंट्स लिख लिए। उसके बाद जो है एक्स वाई वेरिएबल आ जाते हैं, तो यहाँ पे आ गया एक्स, यहाँ पे आ गया वाई, उसके बाद उसी तरफ जो है ज़ीरो और सेवेंटी फाइव है, तो यहाँ पे ज़ीरो और सेवेंटी फाइव लिख लिया, ठीक है। अब जो है इनके नाम रख दो, ठीक है। एक चीज़ और कि आप Inversion Method के थ्रू कर रहे हैं या Cramer's rule के थ्रू कर रहे हैं, वो आपको क्वेश्चन में ही यहाँ पे बता दिया जाता है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आए Cramer's rule के अकॉर्डिंग कर दो तो आप सारा क्वेश्चन जो है Cramer's rule के अकॉर्डिंग कर देना। Inversion थ्रू के, Inversion के थ्रू आपको बताया जाए तो आप सारा क्वेश्चन जो है Inversion के थ्रू कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन के आ, या फिर आप शुरू करने से पहले जो है Solution के ऊपर बाय Inversion Method आप ऐसे भी कर सकते हो, तो ये कोई मसला नहीं है। लेकिन मेरे मुताबिक यही है कि जो क्वेश्चन में कह दिया उसके अकॉर्डिंग आप सीधा सॉल्व कर दो। आ, यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है बाय Inversion Method या बाय Cramer's rule, ठीक है। वो क्वेश्चन में ही बता दिया तो अब हम उसके अकॉर्डिंग सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो अब हमें यानी अब हम इसको Inversion के थ्रू सॉल्व करने जा रहे हैं, तो अब हम Inversion में क्या करते थे, इसके बाद इनके नाम रख देते हैं। तो यहाँ पे नाम रखे तो लेट ए इज़ इक्वल जो है वो किसके इक्वल हो गया, माइनस फोर वन वन वन, ठीक है। उसके बाद बी जो है, सॉरी एक्स जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स और वाई के। और आगे चलें तो बी नाम रखते थे हम लास्ट का, तो यहाँ पे हो जाएगा ज़ीरो और सेवेंटी फाइव। तीनों मैट्रिक्स के नाम रख लिए। अब जो है इसके बाद हम Equation हासिल करेंगे तो x is equal to, sorry A x होता है, A x is equal to B होता है, और इसको फर्दर करें तो x is equal to आ जाता है ए इनवर्स बी। अब हमें ए इनवर्स मालूम करना है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे अब हम कर लेते हैं नाउ, ठीक है। तो ए इनवर्स मालूम करें, ए इनवर्स मालूम करने के लिए डिटर्मिनेंट पहले मालूम किया जाता है कि मालूम भी किया जा सकता है या नहीं। तो यहाँ पे भी ए के आसपास लाइंस डाल दो, ऊपर से ए का मैट्रिक्स जो है ये वाला है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस फोर वन वन वन, और इधर भी लाइन खींच देते हैं। तो फर्दर आगे चलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर को वन के साथ, फिर दरमियान में माइनस, और इधर भी वन को वन के साथ। फर्दर आगे चलेंगे तो ये आ गया माइनस फोर और ये आ गया वन वन द वन। तो इन दी एंड कितना आ जाएगा, माइनस, सॉरी इक्वल सही नहीं डाला, इन दी एंड आ जाएगा minus five which is not equal to zero. तो it's mean कि हम इसका आ, आगे इन्वर्स ले सकते हैं, ठीक है, Solution is possible है। तो इसके बाद जो है यहाँ पे स्टेटमेंट लिखने की, लिख भी दो तो कोई मसला नहीं है, लेकिन मेरी नज़र में लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन नंबर वन के अंदर आपको कहा गया था if possible, अगर पॉसिबल हो तो, ठीक है। तो इधर तो वो वाली सिचुएशन है नहीं, इधर तो डायरेक्टली कहा है कि इसे सॉल्व कर दो, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख के वक्त मत ज़ाया करें, आगे जो है, या अगर आपका टीचर कहता है तो कर लीजिएगा, लेकिन मेरे मुताबिक इसको यहाँ लिखने के बाद सीधा जो है अब हम मालूम कर सकते हैं, आपको पता चल गया। तो यहाँ पे कर दो which is not equal to zero, और अब हम एडजॉइंट ए मालूम कर लेंगे क्योंकि हमें इसका इन्वर्स मालूम करना है। तो एडजॉइंट ए मालूम करें तो एडजॉइंट ए अगर हम आ, ये रहा माइनस फोर और वन की जगह बदलेगी तो यहाँ पे आ जाएगा वन और यहाँ पे आ जाएगा माइनस फोर, और इन दोनों की अलामतें बदलेंगी तो ये हो जाएगा माइनस वन और माइनस वन, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज। तो एडजॉइंट ए भी आ गया, ठीक है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, हम स्टेटमेंट लिख लेते हैं, we know that, क्या हम जानते हैं, आ, हम आ, ये जानते हैं कि Equation जो है ऊपर क्वेश्चन में मौजूद है। तो आप यहाँ पे क्या लिख लेंगे, x is equal to A inverse B, ठीक है। तो ए इनवर्स किसके इक्वल होता है, तो ए इनवर्स बराबर होता है एडजॉइंट ए, ठीक है, डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट मल्टीप्लाई बी जो है साथ था तो वो लिख दो। अब इसके बाद वैल्यूज़ पुट कर दो, वैल्यूज़ पुट करेंगे तो एडजॉइंट ए जो है वो कितना है, एडजॉइंट ए हमारे पास है one minus one minus one minus four, ठीक है, और डिटर्मिनेंट कितना निकला है, माइनस फाइव, सारे ही माइनस के हैं, तो ये माइनस फाइव हो गया। मल्टीप्लाई बी मैट्रिक्स कितना है ऊपर देख लेते हैं, ज़ीरो और सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पे लिख लेते हैं ज़ीरो और सेवेंटी फाइव, ठीक है। और इधर हम इक्वल का साइन डाल देते हैं, ठीक है। तो x भले लिखो या ना लिखो फ़र्क नहीं पड़ेगा, सॉरी x की वैल्यू भी तो इधर पुट करनी है ना, वो भी मैट्रिक्स है, तो ये हो गया एक्स वाई, ठीक है। तो इसकी जगह हमने ये लिख दिया। अब जो है माइनस फाइव को बाहर निकाल लो, तो ये बाहर निकालेंगे तो क्या बन जाएगा, वन डिवाइड बाय माइनस फाइव, और एक मैट्रिक्स है one minus one minus one minus four, ठीक है। और इधर आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करवा लेते हैं और वन डिवाइड बाय माइनस फाइव लिखा रहने देते हैं। तो मल्टीप्लाई करवाएं तो वन जो है एक बार ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा, फिर माइनस वन जो है एक बार सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई होगा, नीचे जो है माइनस वन एक बार ज़ीरो से होगा, प्लस फिर माइनस फोर जो है एक बार, अब तो प्रैक्टिस हो गई होगी, सेवेंटी फाइव से होगा, ठीक है। फर्दर अब आगे चलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन डिवाइड बाय माइनस फाइव, और यहाँ पे आ जाएगा ज़ीरो से मल्टीप्लाई होकर कोई भी नंबर ज़ीरो हो जाता है, और इधर आ जाएगा प्लस माइनस माइनस और माइनस सेवेंटी फाइव, और इधर फिर ज़ीरो आ जाएगा, और सेवेंटी फाइव फोर ज़ा कितना होता है थ्री हंड्रेड, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री हंड्रेड, ठीक है। और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया। इसके बाद फर्दर आगे चलेंगे तो अब आ जाएगा माइनस फाइव इधर, और इधर बच जाएगा only minus seventy five and minus three hundred, ठीक है। तो अब वन डिवाइड बाय फाइव को अंदर मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, तो मल्टीप्लाई करवाएं तो minus seventy five multiply one divide by minus five, और नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास, आ, ये आ जाएगा माइनस थ्री हंड्रेड था तो minus three hundred multiply one divide by minus five, ठीक है। तो ये अंदर मल्टीप्लाई करवाने के बाद आपने स्क्वायर ब्रैकेट डाल दी, इक्वल हमेशा सेंटर में होता है ये, तो यहाँ पे इक्वल आ गया, ठीक है। उसके बाद जो है अब कैंसिलेशन होगा, सेवेंटी फाइव को फाइव पे कैंसिल करें तो फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है तो फिफ्टीन आ जाएगा, और माइनस ऊपर नीचे है तो माइनस माइनस से कैंसिल, इधर भी तो इधर आ जाएगा फिफ्टीन हमारा, ठीक है, और इधर माइनस माइनस से कैंसिल, और इधर आ जाएगा फाइव सिक्स थर्टी होता है तो सिक्सटी आ जाएगा, ठीक है। तो इन दी एंड हमारे पास जो मैट्रिक्स बना वो क्या बना, वो बना ऊपर फिफ्टीन और नीचे सिक्सटी, और ये ब्रैकेट क्लोज, और ये एक्स वाई आ रहा था ऊपर से तो यहाँ पे लिखा एक्स वाई। तो अब हमारे पास जो है वैल्यूज़ आ चुकी हैं। आ, क्या वैल्यूज़ आई, नाउ, बल्कि नाउ नहीं लिखना यहाँ पे, सो, तो यहाँ पे लिखा सो X is equal to 15 and y is equal to 60, ठीक है। तो इस तरह से फाइनली ये क्वेश्चन जो है हमारा इन्वर्जन के थ्रू सॉल्व हो गया। आसान सा था, बस Equation बनाना आपको आती है तो ये सारा क्वेश्चन आप इजीली कर लोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे पढ़ लेते हैं एक बार कि इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है two sides of a rectangle differ by 3.5 centimetre के रेक्टेंगल है एक, ठीक है, ये हमारे पास एक रफली ड्रॉ कर लेते हैं समझने के लिए रेक्टेंगल, और इस रेक्टेंगल की दो साइड्स के दरमियान जो फ़र्क है वो कितना है 3.5 सेंटीमीटर का, ठीक है। कौन सी दो साइड्स, आ, जैसे इसके दरमियान और इसके दरमियान, ठीक है, आ, क्योंकि इसमें दो ऑपोजिट साइड जो हैं वो इक्वल होती हैं, ठीक है। तो दो मुख्तलिफ, यानी कि मुख्तलिफ कौन कौन सी होंगी, एक तो ये साइड मुख्तलिफ होगी और एक ये साइड, यानी कि ये दो मुख्तलिफ साइड्स हैं ना, तो इनकी बात की जा रही है। इनके दरमियान जो फ़र्क है पैमाइश का, लेंथ का, वो कितना है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये डिफ़र का मतलब यहाँ पे डिफरेंस है, ठीक है, डिफरेंस मतलब फ़र्क। तो उसके बाद क्या बोलता है, उसने ये नहीं बताया कितनी लेंथ है इसकी और कितनी विड्थ है, बस ये बता दिया इनके दरमियान लेंथ और विड्थ के दरमियान जो फ़र्क है वो कितना है 3.5 सेंटीमीटर। आगे क्वेश्चन में बोल रहे हैं फाइंड the dimension, आपने डायमेंशन मालूम करनी है। डायमेंशन मतलब पिछले क्वेश्चन में भी बताया था जो वैल्यूज़ होती हैं लेंथ ब्रेथ हाइट, इनको डायमेंशंस बोला जाता है। तो डायमेंशंस मालूम करें ऑफ the rectangle, rectangle की, आ, यानी कि आपसे पूछ रहे हैं बताइए लेंथ कितनी है इसकी और विड्थ कितनी है, तो ये डायमेंशन है, तो ये आपने बताना है। और साथ में सेकंड चीज़ या सेकंड इन्फॉर्मेशन जो आपको दे रहा है वो क्या दे रहा है कि इस रेक्टेंगल जिसकी बात की जा रही है उसका पेरीमीटर उसने क्वेश्चन में बता दिया जो कि 67 सेंटीमीटर है, ठीक है। पेरीमीटर पिछले में बताया था तो इसलिए अभी बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ओवरऑल लेंथ और विड्थ रेक्टेंगल की हमने मालूम करनी है, ठीक है। आ, तो चलिए मालूम करते हैं। तो मालूम करने के लिए सबसे पहले तो क्वेश्चन में हम Solution लिखते हैं, क्योंकि वैल्यूज़ मालूम कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप Solution लिख लीजिए। Solution लिखने के बाद अब हमें आ, क्या चीज़ चाहिए, अब हमें आ, यानी कि क्वेश्चन को शुरू करने के लिए हमें लेंथ और विड्थ मालूम करनी है, तो अभी मालूम नहीं है तो सपोज कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं, ठीक है। आ, तो लेट लिखने के बाद आप अपनी तरफ से रख रहे हैं तो यहाँ पे लिख लीजिए लेंथ ऑफ अ रेक्टेंगल। तो लेंथ हम अपनी तरफ से रख लेते हैं, लेट सपोज एक्स, ठीक है। उसके बाद विड्थ ऑफ रेक्टेंगल, तो विड्थ हम रख लेते हैं वाई के इक्वल, ठीक है। तो लेंथ और विड्थ अपनी तरफ से मैंने अज्यूम कर ली। अब जो है क्वेश्चन में जो कंडीशंस दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग आप आगे बढ़ोगे। तो आप यहाँ पे एक स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन और दोनों equations लिख लो, या फिर ऐसे भी कर सकते हो क्योंकि आ, हर क्वेश्चन में दो equations बनाई जाती हैं तो दो कंडीशंस आपको दी जाती हैं, ठीक है। तो आप ऐसे भी कर सकते हो जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था according to first condition according to second condition. तो हम ऐसे ही कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन, इससे पता रहता है कि आप पहले हिस्से की बात कर रहे हो दूसरे हिस्से की बात कर रहे हो, इसका ये फ़ायदा है, ठीक है। तो ये लिख लिया मैंने according to first condition. First condition के मुताबिक दोनों के दरमियान लेंथ और विड्थ के दरमियान फ़र्क जो है 3.5 सेंटीमीटर का है। तो मैं इस इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, ये लेंथ हो गई और ये हमारी विड्थ हो गई, इन दोनों के दरमियान फ़र्क यानी डिफरेंस उसको माइनस से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये कितना है आ, 3.5 सेंटीमीटर, तो 3.5, आ, बस 3.5 लिख दीजिए सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे वैल्यूज़ का इस्तेमाल करना है तो अंडरस्टूड बात है, क्वेश्चन में सेंटीमीटर दिया गया है तो 3.5 भी सेंटीमीटर ही है, ठीक है। तो I hope कि, आ, ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ज़्यादा मसला है नहीं। आ, दोनों लेंथ और विड्थ के दरमियान फ़र्क उसने बताया था, तो उसी चीज़ को मैंने मैथमेटिकल, आ, स्टेटमेंट में लिख लिया कि लेंथ विड्थ इनके दरमियान फ़र्क, और ये कितना बताया था 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आसान सा था। इसी तरह, आ, सेकंड कंडीशन को इस्तेमाल करते हुए हम, आ, सेकंड Equation मालूम कर लेते हैं। तो ये लिख लिया अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन, और सेकंड कंडीशन हमारी क्या दी गई है, हमें सेकंड कंडीशन दिया गया है कि पेरीमीटर बताया गया है रेक्टेंगल का। तो पेरीमीटर का फार्मूला आप लोगों को पता है, ठीक है, क्या होता है आ, पेरीमीटर, ठीक है, ये बराबर होता है 2 इंटू लेंथ प्लस विड्थ, ठीक है। तो चलिए इस फार्मूले को लिख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे लिख लूँगा मैं, आ, अच्छा ऐसा भी हो सकता है इधर मैं पेरीमीटर करूँ और इधर जो है फार्मूला लिख, लिख लूँ, लेकिन उससे फ़र्क क्या होगा कि हमें इस साइड पे वैल्यूज़ चाहिए, दूसरी साइड पे नंबर चाहिए, ठीक है। तो, आ, फार्मूले को आप ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे, आ, यहाँ पे लिखा हुआ है two x plus three is equal to six, मिसाल के तौर पे अगर ऐसे लिखा हुआ है तो आप ऐसे भी लिख सकते हो six is equal to two x plus three, ठीक है। वीक बच्चे जो इन चीज़ों में भी परेशान हो जाते हैं, तो Equation में आप चाहे इसको पहले लिखो, ठीक है, चाहे इसको पहले लिखो, तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों, आ, जो एंड हैं जिनकी बात की जा रही है ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, ठीक है। तो इसीलिए पेरीमीटर शुरू में लिखो या पेरीमीटर बाद में लिखो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए फार्मूले के अकॉर्डिंग पहले मैं, आ, ये लिख लेता हूँ लेंथ प्लस विड्थ, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे पेरीमीटर लिख लेता हूँ ताकि हमारी ऐसी Equation बन जाए। इन दी एंड एक पूरा 67 आ जाएगा और इधर एक्स और वाई की वैल्यूज़ आ जाएगी, ठीक है। तो पेरीमीटर आपने लिख लिया, ठीक है, ये फार्मूला आ गया, इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर दीजिए। वैल्यूज़ पुट करेंगे तो आपका ये बन जाएगा टू इंटू लेंथ, जो है उसको किससे रिप्रेजेंट किया गया है, लेंथ को हमने एक्स से किया है, तो पहले, आ, एक्स लिख देते हैं यहाँ पे और उसके बाद वाई लिख देते हैं, और यहाँ पे आप पेरीमीटर कितना बताया गया क्वेश्चन में 67, आप लोग ये देख सकते हो। तो I hope ये भी समझ में आ गया होगा, कोई मसला है नहीं पिछला क्वेश्चन अगर आपने अच्छे से समझे। अब उसके बाद क्या कर सकते हो, उसके बाद हम ऐसे भी कर सकते हैं two x plus two y is equal to sixty seven, ठीक है। तो इसको Equation 1 2 का नाम दे के आगे करेंगे तो क्वेश्चन हो जाएगा, लेकिन आसान ये है कि 2 को उधर डिवाइड करवा दो, पिछले क्वेश्चन में बताया था, तो आप लोगों की वैल्यूज़ जो है और कम हो जाएगी। तो मैं ऐसे ही कर लेता हूँ, एक्स प्लस वाई इधर रहने देता हूँ, इधर 67 डिवाइड बाय 2 कर देता हूँ, ठीक है। तो 67 को जब 2 पे डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये आ गया हमारे कैलकुलेटर, और यहाँ पे आ जाएगा 67 डिवाइड बाय 2, तो ये आ जाएगा आपका 33.5, ठीक है। तो पॉइंट में लिख दो, इससे मसला नहीं है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका। तो x plus y is equal to 33.5, फाइव था तो ये फाइव आ गया, ठीक है। तो ये आ, आपकी Equation नंबर वन हो गई, ठीक है। ये Equation नंबर टू हो गई जिनके सहारे आप मैट्रिक्स बनाएंगे, ठीक है। तो इनको इकट्ठा भी लिख सकते हो आप आ, या फिर डायरेक्टली मैट्रिक्स में चेंज कर सकते हो। तो डायरेक्टली मैट्रिक्स में चेंज कर देते हैं आ, क्योंकि अब आप लोगों के Concept तो हो गया, इकट्ठा लिखने से क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो जाता है। चलो लिख देते हैं, वीक बच्चे अगेन से मेरे माइंड में आ जाते हैं। एक्स माइनस वाई, यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देते हैं। स्टेटमेंट कह रहा है कि एक ऐसे लिख देते हैं नाउ, ठीक है। आ, तो आप लोगों की आसानी के लिए x minus y is equal to three point five पहली Equation, दूसरी क्या है x plus y is equal to thirty three point five, ठीक है। तो ये दोनों equations जो है मैंने एक साथ लिख दी। अब मैट्रिक्स में कन्वर्ट करूंगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं changing in the matrix form, नहीं तो आप डायरेक्टली भी ऐसे कर दो तो मसला है नहीं, अगर टीचर कहे तो लिख दीजिएगा माइनस वन और प्लस वन, ठीक है। तो ये ऐसे आ जाएगा, इधर आ जाएगा हमारा x और y, और इधर आ जाता है हमारे पास क्या चीज़ थ्री पॉइंट फाइव और थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये हमारे पास दोनों मैट्रिक्स आ गए। अब इनके नाम रखने होते हैं, आ, तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, ठीक है। आ, एक का नाम ए रख देते हैं, तो ये हो गया हमारा one minus one one one, और इधर जो है x बराबर हो जाएगा x एंड y के, ठीक है। और इधर जो है आ, b आ जाएगा किसके, वो आ जाएगा three point five divide by thirty three, sorry divide कह रहा है, नीचे आ जाएगा थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो गया। इसके बाद equations बना लेते हैं। Equations बनाए तो आ, पहले a होता है, फिर x होता है, फिर इज इक्वल टू बी आ जाता है, ठीक है। तो इससे फर्दर आगे चलेंगे तो a इनवर्स बी हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद ए इनवर्स मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले डिटर्मिनेंट मालूम करना पड़ता है। तो आप यहाँ पे डिटर्मिनेंट मालूम करने के लिए आ, लिख देंगे ए और आसपास ऐसे लाइन डाल देंगे, और यहाँ पे भी आ, क्या करेंगे वन माइनस वन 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 लिख देंगे, ठीक है। तो फर्दर आगे चलाएंगे तो one into one minus one into minus one हो जाएगा, और ये हो जाएगा वन माइनस माइनस प्लस होता है और वन, ठीक है, और इक्वल टू किसके आ जाएगा टू के, ठीक है, which is not equal to zero. इसका मतलब हम इसका इन्वर्स मालूम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मालूम करते हैं। आ, तो अब एडजॉइंट ए मालूम करेंगे तो ये लिख लिया हमने एडजॉइंट ए। एडजॉइंट ए लिखने के बाद अब हम ए मैट्रिक्स चाहिए होगा, तो ये रहा हमारे पास ए मैट्रिक्स। आ, तो वैल्यूज़ बदलें तो यहाँ पे तो वन वन है तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, इधर माइनस वन हो जाएगा, इधर प्लस वन हो जाएगा, तो साइन चेंज होने के बाद। इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो अब हम आ, सारी वैल्यूज़ मालूम कर चुके हैं, तो ऊपर जैसे हम लिखते थे we know that लिख लेंगे। और क्या हम जानते हैं, हम जानते हैं कि x जो है वो बराबर होता है ए इनवर्स बी के, ठीक है। तो x अगर इसके बराबर होता है तो अब हम ऐसे कर लेते हैं, x is equal to A inverse किसके इक्वल होता है, adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट is, और सॉरी इज इक्वल कह रहा मल्टीप्लाई बी। इसके बाद फर्दर आगे चलेंगे तो अब इसमें एडजॉइंट ए में यहाँ पे पुट कर लेते हैं वन वन माइनस वन वन और ये क्लोज, और नीचे जो है डिटर्मिनेंट टू आया था, इधर जो है हम बी मैट्रिक्स लिख देंगे जो कि कितना है, सॉरी यहाँ से पता चलेगा थ्री पॉइंट फाइव और थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे लिख देते हैं थ्री पॉइंट फाइव और थर्टी थ्री पॉइंट फाइव और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया, ठीक है। और यहाँ पे x और y किसके इक्वल है, x, सॉरी x किसके इक्वल है, x और y के, तो यहाँ पे ये लिखने के बाद आपने क्लोज कर दिया। इसके बाद जो है आगे अगर चलें तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा one divide by two, matrix आ जाएगा वन वन माइनस वन वन और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास three point five thirty three point five, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज। तो चलिए मल्टीप्लाई करवाते हैं, तो वन डिवाइड बाय टू को फिल वक्त वैसे ही लिख लेते हैं। इधर जो है वन एक बार मल्टीप्लाई होगा थ्री पॉइंट फाइव के साथ, ठीक है, ऐसे होता है ना, ठीक है, तो टेल टेल से हेड हेड से, ठीक है। उसके बाद plus one into thirty three point five, नीचे क्या आ जाएगा minus one into three point five plus one into thirty three point five और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया। फर्दर इसको आगे चलाएंगे तो अब ये कितना हो जाएगा वन डिवाइड बाय टू और यहाँ पे आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव को वन से करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव और यहाँ पे थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, और इधर आ जाएगा माइनस थ्री पॉइंट फाइव और इधर आ जाएगा प्लस थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अब माइनस कर लेते हैं, जो चीज़ माइनस हो रही है, तो यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय टू और थर्टी थ्री पॉइंट फाइव में थ्री पॉइंट फाइव ऐड कर देंगे तो, तो ये आ गया हमारा कैलकुलेटर। थर्टी थ्री पॉइंट फाइव में ऐड कर देते हैं थ्री पॉइंट फाइव और ये आ जाएगा थर्टी सेवन, ठीक है। तो ऊपर लिख देते हैं यहाँ पे थर्टी सेवन, ठीक है, और नीचे जो है थर्टी थ्री पॉइंट फाइव में से माइनस करना है अब, तो ये हो गया thirty three point sorry thirty three point five और माइनस इसमें से करना है थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, तो ये आ जाएगा थर्टी पूरा का पूरा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास थर्टी और ये bracket close, one divide by two को अंदर मल्टीप्लाई करवा देते हैं, तो मल्टीप्लाई करवाएंगे। अच्छा, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ thirty seven multiply one divide by two, जैसे कि अभी तक लिखता आ रहा हूँ thirty multiply one divide by two, ठीक है। तो ऐसे थोड़ा सा लंबा मैट्रिक्स बनाना पड़ता है ऐसे बॉर्डर्स पे डालने के बाद, ठीक है, वो थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन आप लोगों को अब क्योंकि काफ़ी प्रैक्टिस हो चुकी है तो आप देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो क्या आंसर आ जाएगा थर्टी सेवन डिवाइड बाई टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो थर्टी डिवाइड बाई टू, तो ऐसे फ्रैक्शन हो जाती है। तो मैं डायरेक्टली कर देता हूँ, ठीक है, तो आप लोगों को अब पता चलना चाहिए, पहले लिख देता हूँ। जैसे मैं इधर लिख सकता हूँ, इस इक्वल को मिटा देता हूँ फिल वक्त, इधर लिख सकता हूँ थर्टी सेवन डिवाइड बाई टू, क्योंकि वन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यानी कि थर्टी सेवन ही आ जाएगा। और इधर मैं लिख सकता हूँ आप लोगों का थर्टी डिवाइड बाय टू, ठीक है। और अब जो है ये बेहतर है, ठीक है। तो तो इसके बाद जो है आगे अगर चलें, इसको मिटा देते हैं हम लोग। आप ऐसे भी कर सकते हो फ्रैक्शन, जैसे भी दिल करे, मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं, जो मैं बता रहा हूँ इसके अलावा भी हैं, बस एक बार समझ में आने की बात है। तो अब इसको कैंसिल करें तो थर्टी सेवन को टू पे डिवाइड कर देते हैं, तो कैलकुलेटर लेके आते हैं, ठीक है। तो थर्टी सेवन है, थर्टी सेवन डिवाइड बाय टू, तो ये आ जाएगा हमारा एटीन पॉइंट फाइव। तो ऊपर लिख देते हैं यहाँ पर एटीन पॉइंट फाइव और नीचे थर्टी को टू पे डिवाइड करेंगे तो टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है। तो फिफ्टीन आता है, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए फिफ्टीन और ये स्क्वायर ब्रैकेट हमारी क्लोज हो गई। इधर एक्स वाई था तो एक्स वाई का मैट्रिक्स आ गया, ठीक है। तो एक्स इसके इक्वल है, वाई इसके इक्वल है, तो अब हम कंक्लूजन लिख देंगे, so x is equal to eighteen point five and y is equal to fifteen, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आ गया होगा। और एक चीज़ बता रहा हूँ कि ये फिगर जो है आप, यानी कि इस क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, आप अलग से भी बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे बनाओ तो आप थोड़ा ख्याल रखिएगा, इसका बेहतर तरीके से बनाएगा, ठीक है। तो चलिए अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ लेते हैं एक बार कि इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है the third angle of an isosceles triangle, यानी आइसोसलीस ट्राइंगल का जो थर्ड एंगल है इज़ सिक्सटीन डिग्री लेस, वो सोलह डिग्री कम है than the sum of two equal angles, अगर आ, दो इक्वल एंगल्स का सम लिया जाए उससे, ठीक है। दोबारा से इस लाइन को बता देता हूँ क्या बोला जा रहा है कि आइसोसलीस ट्राइंगल के अंदर आ, जो थर्ड एंगल है वो सिक्सटीन डिग्री लेस है बाकी आ, दो एंगल्स के सम से, ठीक है, दो इक्वल एंगल के सम से, ठीक है। अभी आपको मैं फिगर बना के भी समझाऊंगा, परेशान मत होइएगा। Find three angles of the triangle, आपने ट्राइंगल के तीनों एंगल्स मालूम करने हैं, तो ये आप लोगों का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ से बात शुरू करता हूँ कि आइसोसलीस ट्राइंगल किसे कहा जाता है। देखिए ट्राइंगल की मुख्तलिफ़ किस्म होती हैं, उसमें से एक किस्म आइसोसलीस ट्राइंगल है। और आ, इसके वर्ड के ऊपर भी बात कर लेता हूँ, काफ़ी लोग इसको आइसोसेलस ट्राइंगल पढ़ते हैं, काफ़ी यानी आइसोसलीस पढ़ते हैं, तो मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ तरह से इसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं। आ, आप ऐसा करिएगा, गूगल के ऊपर जाकर लिखिएगा आइसोसलीस की स्पेलिंग लिख दीजिएगा और आगे प्रोनाउंसिएशन लिख दीजिएगा, तो आपको सही प्रोनाउंस पता चल जाएगा, ठीक है। आ, तो आइसोसलीस ट्राइंगल जो है, ये कौन सी ट्राइंगल की किस्म है? ये ट्राइंगल ट्राइंगल को तो पता होगा I hope, जिसमें ऐसे तीन यानी कि साइड्स होती हैं उसे ट्रायंगल्स कहा जाता है, ठीक है। तीन एंगल्स होते हैं जिसकी तीन साइड्स होती हैं। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल की खास बात ये होती है कि इसमें दो अपोजिट साइड्स यानी आमने सामने वाली साइड जो होती हैं वो एक दूसरे के क्या होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक है। और दो ऑपोजिट एंगल जो होते हैं एक दूसरे के और साइड्स के साथ बनने वाले वो भी एक दूसरे के बराबर होते हैं, ठीक है। तो बस आपको ये बात समझनी है कि इसमें आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो ऑपोजिट साइड आमने सामने वाली इक्वल होती हैं, ठीक है, तभी यहाँ पे इक्वल एंगल्स लिखा हुआ है। अब देखिए साइड्स अगर इक्वल होंगी तो इनके बनने वाले एंगल्स जो हैं वो भी इक्वल यानी बराबर ही बनेंगे, ठीक है। तो आइसोसेलेस समझ में आ गया। अब आप देखिए इसमें हर यानी ट्रायंगल के अंदर तीन एंगल होते हैं, ठीक है। अब दो तो अब दो तो इक्वल साइड से बनने वाले दो एंगल हो गए, मैं इसको थोड़ा सा पीछे करता हूँ, यानी कि दो एंगल तो हो जाएंगे कौन से, ये वाले, ठीक है, जिसमें ये दोनों इक्वल होंगे, इक्वल साइड होने की वजह से। तो एक तीसरा एंगल भी बच यानी बच जाएगा ना, क्योंकि तीन एंगल होते हैं। तो इन दोनों को हम यानी क्वेश्चन में बोल रहे हैं या आइसोसेलेस ट्रायंगल के अंदर बोलते हैं इक्वल एंगल्स, ठीक है। तो और इसको बोलते हैं थर्ड एंगल, ठीक है। तो ये दोनों यानी कि ये फर्स्ट और ये सेकंड एंगल अगर हम करें तो ये दोनों तो इक्वल हैं, ठीक है। आ, तो ये फिर कौन सा एंगल हो जाएगा, थर्ड एंगल। तो इसलिए क्वेश्चन के अंदर जो है थर्ड एंगल का वर्ड इस्तेमाल किया गया है क्योंकि तीन एंगल होते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो अब यानी कि उसने ये कहा है कि आपने क्या करना है, इन तीनों एंगल्स फाइंड थ्री एंगल्स, यानी ये एंगल कितना है, ठीक है, आ, ये एंगल कितना है और ये एंगल जो है कितना है, इनके कोई भी नाम रख सकते हैं। मैंने क्या किया, मैंने इक्वल एंगल्स का नाम जो है एक्स रख लिया और जो बाकी थर्ड एंगल था उसका नाम वाई रख लिया, ठीक है। दोनों का नाम एक्स क्यों रखा, दोनों का नाम एक्स इसलिए रखा, ये दोनों एंगल्स जो हैं वो एक दूसरे के इक्वल हैं, एक जैसे एंगल हैं, तो इसलिए इनका नाम भी एक जैसा होगा, ठीक है। और तीसरे का फिर एक्स अगर इसका नाम रख लिया तो वाई रख लिया, ठीक है। तो I hope यहाँ तक समझ में आ गई होगी ट्रांसलेशन या फिर आइसोसेलेस ट्रायंगल जो है वो किसे कहा जाता है। अब क्वेश्चन के Concept के ऊपर बात कर लेते हैं कि उसमें क्या कहा जा रहा है, और इस ट्रायंगल को मैं थोड़ा बेहतर बना लेता हूँ। तो ये मैंने समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से एक आप भी रफ सी बना दीजिएगा इधर, ठीक है, जिसमें अब ये लाइन किस चीज़ को शो करती है, इसका मतलब ये होता है कि इस वाली लाइन का कंपैरिजन इस वाली लाइन के साथ किया जा रहा होता है, ठीक है। तो इसलिए एक एक लाइन डाल दी जाती है और इसका और ये दोनों लाइन एक दूसरे के इक्वल हैं, ये दोनों एंगल एक दूसरे के इक्वल हैं। I hope समझ गए होंगे। तो अब हम इसकी ट्रांसलेशन की तरफ जाएं तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो लिखा जाएगा यहाँ पे Solution, और Solution लिखने के बाद स्टेटमेंट्स बनाते हैं। तो हमें दो equations चाहिए। तो पहली जो कंडीशन इसमें बताई गई है वो ये थर्ड एंगल वाली बताई गई है, ठीक है। तो हमें आ, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर नाम तो नहीं है ना एंगल्स के जो कि हमने फाइंड आउट करने हैं, तो अपनी तरफ से नाम रखने हैं जो कि यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं आप, एक्स रखे और वाई रखे हैं। तो इसके मुताबिक अगर Equation बनाएं तो क्या बनेगी? तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, let each equal angle be x, के अगर ईच इक्वल एंगल जो है वो एक्स हो एंड और थर्ड एंगल बी वाई, और थर्ड एंगल जो हो वो कितना हो, वाई हो, तो फिर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या स्टेटमेंट बन जाएगी, तो वो हम यहाँ लिख देते हैं अकॉर्डिंग टू। तो ये मैंने लिख दिया अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन। तो दी गई सूरत हाल के मुताबिक क्या है कि थर्ड एंगल जो कि किससे रिप्रेजेंट किया है हमने वाई के साथ, तो यहाँ पे लिख लेते हैं वाई, आ, वो कितना है, वो 16 डिग्री कम है किससे, sum of two equal angles, ठीक है। तो sum of two equal angles क्या होगा, इस बात को भी समझना होगा। ये एंगल जो है एक्स है और ये एंगल जो है ये भी एक्स है, तो इन दोनों का सम, सम का मतलब होता है ऐड करना, जमा करना, तो इन दोनों को जब जमा कर लेंगे तो एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स। तो सम ऑफ इक्वल एंगल का मतलब क्या हुआ कि टू एक्स मतलब हुआ, ठीक है। आ, तो आ, जो थर्ड एंगल है ट्राई एंगल का वो आ, 16 डिग्री कम है किसके, sum of two equal angle. तो sum of two equal angle कितना हो गया, टू एक्स, इससे कितना है 16 डिग्री कम है, तो इसके अंदर से हम 16 माइनस कर देंगे, ठीक है। तो अब आ, ये वाली Equation बन गई जो कि हमने इस वाली कंडीशन के अकॉर्डिंग बनाई है, ठीक है। आसान सी थी, बस थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा तो बार बार सुनिए कि थर्ड एंगल ऑफ ट्राई एंगल जो कि 16 डिग्री कम है इसलिए माइनस कर दिया, किससे, sum of two equal angle. और sum of two equal angle कितना होता है, दो एंगल हैं एक्स एक्स, तो दोनों को जमा करो तो टू एक्स, तो ये सम ऑफ इक्वल एंगल है, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा। तो ये हमारे पास Equation 1 आ गई, ठीक है। इसको अरेंज कर लेते हैं। तो जब हम मैट्रिक्स बनाते हैं तो उसके अंदर एक तरफ एक्स और वाई होता है Equation में, तो टू एक्स को हम इधर ले जाएंगे तो ये माइनस टू एक्स हो जाएगा, तो इधर लिख लेते हैं minus two x plus y पहले से मौजूद था तो इधर वाई आ गया, और इधर जो है माइनस सिक्सटीन बचा हुआ है तो यहाँ पे माइनस सिक्सटीन लिखा, और ये हमारी Equation 1 हो गई। तो पहली Equation बनाने के बाद अब दूसरी Equation अगर आ, लिखें तो वो कहाँ से लिखेंगे, वो तो दूसरी कंडीशन तो ऐसी क्वेश्चन में दी नहीं गई जैसे कि पहले दी गई थी। तो अब आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन या एक बात याद रखनी है जो कि आप काफ़ी बच्चों को हो सकता है पहले से भी पता हो कि ट्राई एंगल के जो इंटरनल एंगल्स होते हैं यानी अंदर वाले जो एंगल्स होते हैं उनको अगर ऐड कर लिया जाए, ठीक है, आ, जैसे x plus x plus y, यहाँ पे तीन एंगल है ना, तो इनको अगर ऐड कर लोगे तो 180 डिग्री ही आएगा, ठीक है। चाहे जैसे भी ट्राई एंगल बना लो, अंदर वाले एंगल्स का जो मजमुआ है या जो सम है वो 180 डिग्री ही हमेशा आएगा। तो ये एक क्योंकि हकीकत है या एक फैक्ट है, ठीक है, या एक फार्मूला समझ लो जो कि क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इस चीज़ को आपने याद रखना है और इसी चीज़ को इस्तेमाल करते हुए आप सेकंड Equation बनाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर statement according to given condition नहीं लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे we know that, क्योंकि ये ट्रायंगल से रिलेटेड बात हम जानते हैं, ठीक है।
तो ये लिख लिया मैंने we know that, और we know that हम क्या जानते हैं, हम ये जानते हैं कि तीनों एंगल्स का सम जो है 180 डिग्री होता है। तो तीनों एंगल्स कौन कौन से हैं, एक एंगल एक्स है, यानी दो एक जैसे एंगल हैं तो एक्स प्लस एक्स लिख लो, और तीसरा एंगल वाई था हमारा थर्ड एंगल तो वाई लिख लो, और इन तीनों को ऐड करेंगे तो 180 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक फैक्ट था, ये, तो ये हमने लिख लिया। अब आ, एक्स और एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स, तो यहाँ पे ये हो जाएगा आपका two x plus y is equal to one eighty degree, ठीक है। तो अब ये देखा जाए तो सेकंड Equation आ गई हमारी, ठीक है। इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये Equation जो है आ, इसी ट्रायंगल से कहीं ना कहीं ताल्लुक़ रखती है। तो इस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए अब हम दो Equation हासिल कर हासिल कर लिए। अब हम इन्हें मैट्रिक्स की फॉर्म में लिखेंगे दोनों equations को। तो यहाँ पे लिख लेते हैं नाउ, ठीक है। और आप लोगों की आसानी के लिए, वरना डायरेक्ट भी लिख सकते हैं आप, आ, या लिख देता हूँ यहाँ पर आ, कि माइनस टू एक्स है प्लस वाई है is equal to minus sixteen है, और इधर कितना है टू एक्स प्लस वाई है और इधर है वन एटी, ठीक है। तो यहाँ पे बेशक एंगल मत डालिए अभी, और सॉरी एंगल कह रहा है डिग्री का साइन मत डालिए, ठीक है। तो ऐसे भी करेंगे तो चल जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ नंबर्स इस्तेमाल करके वैल्यूज़ हासिल करेंगे। तो अब इसे मैट्रिक्स के फॉर्म में बदलेंगे, आ, तो यहाँ पे लिख दीजिए changing in the matrix form, या फिर डायरेक्ट बदल लीजिए, ठीक है। तो डायरेक्ट बदलें तो माइनस टू, यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे वन और ये बंद, ठीक है। इधर से ओपन करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एक्स और वाई, और इधर जो है थर्ड मैट्रिक्स हमारा बनेगा माइनस सिक्सटीन और वन एटी, ठीक है। तो ये तीन मैट्रिक्स हो गए। अब इनके नाम रख लेते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं लेट, ठीक है, और यहाँ पे इसका नाम ए रखना है, तो यहाँ पे ए लिखने के बाद minus two one two one, और इधर जो है एक्स नाम रखेंगे इस मैट्रिक्स का, तो यहाँ पे लिख लेंगे एक्स वाई। इधर जो है हम बी नाम रखेंगे इस मैट्रिक्स का, तो इधर आ जाएगा माइनस सिक्सटीन एंड वन एटी, ठीक है। इसके बाद Equations बनाए तो कैसे बनेगी, A x is equal to B, और ये फर्दर कन्वर्ट हो जाएगी x is equal to A inverse B में, ठीक है। तो अब ए इनवर्स हमें मालूम करना होगा, तो ए इनवर्स मालूम करें तो, तो ए इनवर्स मालूम करने के लिए हमें ए डिटर्मिनेंट मालूम करना होगा, ठीक है। तो ए डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे तो यहाँ पे लिख लें ए, ठीक है, और ए का डिटर्मिनेंट जो कि क्या है minus two one two one, ठीक है, और ये फर्दर आगे करेंगे तो minus two into one minus two और वन, फर्दर आगे करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू और minus two is equal to minus four, ठीक है। तो ये माइनस फोर आ गया which is not equal to ज़ीरो, वो भी लिख सकते हो, या आप यहाँ पे लिख सकते हो नॉन सिंगुलर, ठीक है, ताकि चेक करने वाले को चलो अच्छा लगेगा इस तरह की चीज़ें लिख दो तो। उसके बाद जो है अब नॉन सिंगुलर है तो हम इसका एडजॉइंट ए मालूम करेंगे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं एडजॉइंट ए। तो ये लिख लिया एडजॉइंट ए। एडजॉइंट ए कितना आ जाएगा, एडजॉइंट ए हमारे पास आ जाएगा, इन दोनों की जगह बदलेंगे तो माइनस ऊपर आ जाएगा वन, नीचे आ जाएगा माइनस टू, इधर माइनस टू और इधर माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। एडजॉइंट ए भी आ गया। अब इसके बाद जो है हम यहाँ लिखेंगे we know that. तो क्या हम जानते हैं, हम जानते हैं कि x is equal to बराबर है माइनस या सॉरी ए इनवर्स और बी के, ठीक है। आ, तो इसको दोबारा से अगर इसको लिखें ए इनवर्स किसके इक्वल होता है फार्मूले के शेप में, तो adjoint A divide by A का डिटर्मिनेंट और मल्टीप्लाई बी। तो चलिए अब इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर दीजिए। वैल्यूज़ पुट करेंगे तो इधर आ जाएगा एडजॉइंट ए जो कि है one minus one minus two minus two और नीचे आ जाएगा डिटर्मिनेंट जो कि क्या है माइनस फोर। तो ये लिख दिया मैंने माइनस फोर और इधर जो है बी किसके इक्वल है, बी जो अगर देखें तो मल्टीप्लाई ऊपर देखना होगा, बी हमारे पास है माइनस सिक्सटीन और वन एटी, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्सटीन और यहाँ पे आ जाएगा वन एटी डिग्री, ठीक है। और यहाँ पे हमारा एक्स वाई है तो यहाँ पे लिख लिया एक्स और वाई। इसके बाद जो है माइनस फोर को बाहर निकाल लो तो ये हो जाएगा वन डिवाइड बाय माइनस फोर और ये मैट्रिक्स हो जाएगा one minus one minus two minus two और इधर आ जाएगा हमारे पास माइनस सिक्सटीन और वन एटी, ठीक है। तो इसको फर्दर आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा one divide by minus four वैसे का वैसा, इधर आ जाएगा वन एक बार माइनस सिक्सटीन के साथ, फिर प्लस उसके बाद माइनस वन एक बार आ जाएगा वन एटी के साथ, नीचे चलें तो माइनस टू एक बार आ जाएगा माइनस सिक्सटीन के साथ, फिर माइनस टू एक बार आ जाएगा वन एटी के साथ और ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगी आपकी। फर्दर आगे चलेंगे तो one divide by minus four is equal और यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्सटीन और इधर आ जाएगा माइनस वन हंड्रेड एट्टी और इधर आ जाएगा सिक्सटीन टू the thirty two, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और वन एटी टू द कितना होता है थ्री सिक्सटी, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा थ्री सिक्सटी, ठीक है। आप मैंने कैलकुलेटर से कर लिया, आप भी कर लीजिएगा तो पता चल जाएगा। उसके बाद जो है सॉरी यहाँ पे इक्वल नहीं है, अगर कोई चीज़ गलती से हो जाए तो उसे इग्नोर कर दीजिएगा और ये थोड़ा साथ होना चाहिए इसका, चलो दोबारा से लिख देता हूँ। यहाँ पे आ जाएगा one divide by minus four is equal, ठीक है। और फर्दर आगे चलेंगे तो कितना आ जाएगा one divide by minus four अभी बाहर रहने देते हैं और यहाँ पे आ जाएगा वन एटी और सिक्सटीन कितना होता है वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो दोनों माइनस के तो माइनस वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स आ गया। उसके बाद थ्री सिक्सटी माइनस का है और थर्टी टू पॉजिटिव है, तो थ्री सिक्सटी कैलकुलेटर में आप करिएगा, थ्री सिक्सटी के अंदर से जब थर्टी टू निकाल देंगे तो पीछे आ जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट, ठीक है। तो माइनस का थ्री हंड्रेड।
328 और ये ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो अब वन डिवाइड बाय फोर को अंदर मल्टीप्लाई करवा दो, तो मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये आ जाएगा minus one hundred ninety six multiply one divide by minus four, नीचे आ जाएगा हमारे पास minus three hundred twenty eight multiply one divide by minus four, ठीक है। और ये ब्रैकेट क्लोज करनी है तो ये ब्रैकेट क्लोज कर दी, इधर इक्वल डाल दिया। अब हम कैंसिलेशन करेंगे 194 और 196 करना है तो 196 डिवाइड बाय फोर, ठीक है, तो ये आ जाएगा 49, ठीक है, तो ये इससे कैंसिल हो गया। 4 को 49 पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास 196 आता है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं 49। 328 को करके देखते हैं, 4 पे डिवाइड, 328 को डिवाइड किया 4 पे तो ये आ जाएगा 82, तो यहाँ पे आ गया हमारा 82, ठीक है, यहाँ भी माइनस माइनस से कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे 82 आ जाएगा और ये ब्रैकेट क्लोज और ये भी क्लोज और यहाँ पे इक्वल और यहाँ पे आ जाएगा एक्स वाई। और अब जो है आप क्या कर सकते हैं, अब कंक्लूजन लिख सकते हैं यहाँ पे सो, तो यहाँ पे लिख लिया so x is equal to 49 and y is equal to 82, ठीक है, ये डिग्री है, यानी कि x जो है यहाँ पे कितना है, x यहाँ पे 49 है, यहाँ पे भी x 49 है और y कितना आया 82, ठीक है, तो ये जो है 82 है। तो अब ये तीनों एंगल्स का सम 180 होना चाहिए, तो चेक करके देखें 180 है या नहीं है। तो 82 प्लस 49 प्लस 49 और इक्वल 180, ठीक है। तो इस तरह से आप कुछ भी आ, किसी भी तरह के ट्रायंगल बना लो, अंदर के एंगल्स का सम जो है वो 180 ही आता है। और यहाँ पर एक और चीज़ भी मुझे याद आई आप लोगों को बतानी है कि क्वेश्चन में हमसे पूछा गया कि आप फाइंड थ्री एंगल्स, कि आपने थ्री एंगल्स बताने हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पे एक्स और वाई की फॉर्म में आंसर नहीं रहने देना, आपने यहाँ पे लिख लेना है, यहाँ पे नाउ लिखिए सबसे पहले और इधर लिख लीजिए फर्स्ट एंगल, ठीक है, जो कि हमने किसके इक्वल रखा था, आ, यानी कि दो, दो एक जैसे एंगल हैं उसमें से एक दोनों का नाम एक्स रखा था, तो इसका नाम हम एक्स रख देते हैं फर्स्ट एंगल का, और ये कितना निकला है एक्स 49 डिग्री के निकला है, तो यहाँ पे 49 डिग्री लिख दीजिए। उसके बाद सेकंड एंगल, ठीक है, तो यहाँ पे सेकंड इस तरह एंगल लिख दीजिए और ये भी एक्स रख लीजिए और ये भी कितना आ जाएगा 49 डिग्री। उसके बाद थर्ड एंगल, ठीक है, तो थर्ड एंगल हमने वाई के इक्वल रखा था तो वो कितना आया 82, तो यहाँ पे 82। तो इस तरह से ये तीनों एंगल्स आपने आंसर के तौर पे लिखने हैं तो आपका सही क्वेश्चन होगा, वरना शायद आपका कोई मार्क कट भी जाए, ठीक है। तो अब जाके क्वेश्चन खत्म होता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इससे पढ़ते हैं समझते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है one acute angle of a right triangle, कि एक राइट ट्रायंगल है। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए राइट ट्रायंगल किसे कहा जाता है। एक ऐसी ट्रायंगल जिसमें एक एंगल 90 का ज़रूर हो उसे राइट ट्रायंगल कहा जाता है। जैसे एक बना लेते हैं, ठीक है, आ, जैसे राइट यानी 90 का एंगल कौन सा होता है, बिल्कुल जो सीधा बने वो 90 का एंगल होता है, ठीक है। तो हम ऐसा कर लेते हैं, ये हमारी राइट ट्रायंगल है, ठीक है। तो सॉरी लाइन इसके साथ मिलानी चाहिए, तो ये हमारी राइट ट्रायंगल आ गई, ठीक है। तो ये एंगल हमारा किसका हो गया, 90 डिग्री का, ऐसे डाल दो तो 90 हो जाता है, ठीक है। और बाकी अब ये एंगल रह गए और ये एंगल रह गए, ठीक है। तो अब ये दोनों एंगल्स एक्यूट एंगल हैं। मुझे कैसे पता चला ये एक्यूट एंगल हैं, क्योंकि जो भी एंगल 90 से कम होता है, चाहे वो 30 का एंगल हो, 45 का हो, 50 का हो, ठीक है, 60 का हो, 75 का हो, 70 का हो, यानी 90 से कम जो भी एंगल होता है ऐसे उसे एक्यूट एंगल कहा जाता है, ठीक है। अब हमें ये कैसे पता चला, चलो सर ये तो पता है 90 का एंगल है, राइट एंगल की बात की गई, लेकिन आपको ये कैसे पता ये 90 से कम एंगल है, तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। अगर ये बताऊं तो अभी पिछले क्वेश्चन में आप लोग सीख चुके हो, कोई भी ट्रायंगल होती है उसके जो इंटरनल एंगल्स होते हैं यानी अंदर वाले एंगल्स होते हैं उनका सम जो है वो 180 होता है। जैसे एक एंगल, जैसे angle 1 plus angle 2 plus angle 3, ये हमेशा 180 डिग्री होता है। अब एक एंगल तो यहाँ पे 90 डिग्री का हो गया, ठीक है, तो बाकी दो एंगल जो हैं वो कितने के होंगे, वो बाकी दो अगर 90 से कम रखेंगे तो ट्राई एंगल बनेगी, वरना नहीं बनेगी। जैसे अगर एंगल 2 मैं 90 का कर दूंगा तो 180 तो यहाँ पे ही हो जाएगा, तो तीसरा एंगल तो हमारा नहीं हो पाएगा। और जब भी ट्रायंगल बनानी हो तो तीन एंगल्स ही हो, होंगे तो ट्रायंगल बनेगी, वरना नहीं बनेगी। तो इसलिए मुझे ये पता चला कि ये एक्यूट एंगल हैं, क्योंकि जैसे 60 प्लस 30 अब पूरी ट्रायंगल बन जाएगी, ठीक है। इसी तरह आ, आप यहाँ पे लिख सकते हो 50 प्लस 40, अब एक्यूट यानी अब ट्रायंगल बन जाएगी, यानी 90 से कम होंगे दोनों एंगल्स और एक एंगल 90 का होगा तभी हम ट्रायंगल बना सकते हैं, वरना नहीं बना सकते। तो अब इसलिए मुझे यहाँ पर ये पता चला कि क्योंकि राइट ट्रायंगल है, राइट ट्रायंगल में एक एंगल 90 का होता है तो ऑब्वियसली बात है बाकी दो एंगल जो हैं वो 90 से कम होंगे और 90 से कम एंगल को एक्यूट एंगल कहा जाता है, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा। इसलिए इसने कहा है कि वन एक्यूट एंगल मतलब इस राइट एंगल में चाहे तो इसको कर समझ लो वन या चाहे तो इसको समझ लो वन, क्योंकि दोनों ही 90 से कम है। अभी पढ़ूंगा तो आपको समझ में आएगा। One acute angle of right triangle, right triangle का वन एक्यूट एंगल, जैसे कि इसको समझ लेते हैं, ये एक्यूट एंगल एक्स जिसका नाम रखा है मैंने, इज 12 डिग्री मोर, ठीक है। तो 12 डिग्री मोर का मतलब क्या होगा, 12 डिग्री जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। जैसे पिछला जो है 16 डिग्री कम था, इसके अंदर 12 डिग्री मोर, ठीक है, आ, यानी कि 12 डिग्री ज़्यादा है किससे, than twice the other acute angle, दूसरे एक्यूट एंगल के दो गुना से, ठीक है। तो आसान सी बात है, मैं अभी आपको समझाऊंगा तो उम्मीद है समझ में आ जाएगी। जैसे ये एक्यूट एंगल है, इसका नाम एक्स रख लेते हैं, और ये भी एक एक्यूट एंगल है तो इसका नाम हम वाई रख लेते हैं, ठीक है।
अब एक्स वाई मैंने इनका नाम तो रख लिया, इनके नाम वैसे अंदर रखते हैं तो मैं अंदर ही रख लेता हूँ इनके नाम, इसको मिटा देता हूँ वरना ये यहाँ ही रह जाएगा। ये एक्स रख लेते हैं और ये हम वाई रख लेते हैं। एक एक्यूट एंगल, चाहे तो आप यहाँ पे एक एक्यूट एंगल एक्स ले लो, चाहे आप यहाँ पे वाई ले लो, दोनों दोनों ही एक्यूट एंगल है तो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वाई ले लेता हूँ, ठीक है। तो एक एक्यूट एंगल किसके बराबर है, वो दूसरे एक्यूट एंगल, जो दूसरा कौन सा है, एक एक्स वाई अगर ये रख लिया तो दूसरा एक्यूट एंगल ऑब्वियसली बात है एक्स है, एक्स के ट्वाइस से, ठीक है, यानी कि ट्वाइस। अब ट्वाइस कितना होता है, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था, आ, किसी भी चीज़ को अगर दो से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो ट्वाइस हो जाएगा, इसी तरह थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो तीन गुना यानी थ्राइस हो जाएगा, तो इस तरह से होता है। तो अगर मुझे यानी कि एक एक्यूट एंगल दूसरे एक्यूट एंगल के ट्वाइस से, तो it's mean यहाँ पे x के साथ टू मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वाइस से कितना, बारह डिग्री ज़्यादा है। अब ज़्यादा को करने के लिए हम ऐड करेंगे, ठीक है। पिछला कम था तो माइनस किया, अभी ज़्यादा है तो हम ट्वेल्व ऐड कर लेंगे, ट्वेल्व डिग्री। तो ये एक Equation इस तरह से बन जाएगी। तो यहाँ पे ये इंग्लिश में लिखी हुई है, यहाँ पे मैथमेटिकल फॉर्म में लिखी हुई है, लेकिन दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है। दोबारा से इसको रिपीट कर देता हूँ कि एक एक्यूट एंगल जो कि दूसरे एक्यूट एंगल के दो गुना से बारह डिग्री ज़्यादा है, यही बात ऊपर यहाँ लिखी हुई, one acute angle of a right triangle is twelve degree more than twice the other acute angle, ठीक है। तो Concept आप लोगों को समझ में आ गया। आ, बाकी जो है मैं क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ साथ साथ, ताकि आप इन चीज़ों को समझ सको। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ क्या लिखूँगा, यहाँ पे Solution लिखूँगा। तो ये लिख लिया मैंने Solution. Solution लिखने के बाद अब जो है जैसे कि हमने एक्स और वाई इनके नाम रखे हैं, ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो ये लिख लिया मैंने लेट वन एक्यूट एंगल, एक एक्यूट एंगल अगर हम एक्स के इक्वल रख लें तो दूसरा वाई के इक्वल रख लेते हैं। तो यहाँ पे लिख देता हूँ, ये लिख दिया एंड अदर एक्यूट एंगल वो किसके इक्वल रख लेते हैं, वाई के इक्वल, ठीक है। तो ये दोनों एक्यूट एंगल हो गए। अब अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन हम स्टेटमेंट बनाएंगे, तो यहाँ पे लिख देता हूँ। तो ये लिख दिया मैंने अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन। क्या कंडीशन है कि एक एक्यूट एंगल चाहे तो एक्स रखो चाहे वाई रखो, तो अगर मैं यहाँ पे वाई एक्स रख लेता हूँ, ठीक है, तो एक्स यानी कि एक एक्यूट एंगल दूसरे एक्यूट एंगल के दो गुना से, तो दूसरा एक्यूट एंगल जो है वाई है, इसको मैं टू से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ, तो ये दो गुना से कितना ज़्यादा है, बारह डिग्री ज़्यादा है, तो यहाँ पे प्लस ट्वेल्व लिख लूँगा। और अब ये मेरे पास क्या Equation बन जाएगी, x is equal to two y plus twelve, ये हमारे पास Equation बन गई, ठीक है। अब जब ये Equation बन गई तो एक तरफ हम एक्स वाई रखते हैं दूसरी तरफ नंबर रखते हैं। तो मैं क्या करूँगा, इस वाई को इधर ले आता हूँ, तो ये माइनस की हो जाएगी इधर आके, तो ये हो जाएगी x minus two y is equal to twelve, ठीक है। तो ये हमारी Equation नंबर वन हो गई। तो Equation नंबर वन तो हो गई। अब Equation नंबर टू जो है वो कैसे मालूम करेंगे, तो वो चीज़ जो अभी क्वेश्चन के Concept में मैंने बताई थी, अगर ए यानी कि किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम जो होता है वो वन एटी होता है, तो एक तो नाइन्टी हमें पता ही है, तो इन दोनों का सम जो है वो कितना होगा, ऑब्वियसली बात है एक्स और वाई दोनों एंगल को जमा करेंगे तो नाइन्टी ही बनेगा, तभी जाके पूरी ट्रायंगल का सम वन एटी बनेगा। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे we know that, तो ये लिख दिया we know that. क्या हम जानते हैं, हम ये जानते हैं कि जो दोनों एक्यूट एंगल है एक्स प्लस वाई, इनका सम जो है वो नाइन्टी डिग्री बनेगा, ठीक है, डिग्री नहीं डालते। तो ये हमारी Equation नंबर सेकंड हो जाएगी या टू हो जाएगी। हम इन दोनों को मैट्रिक्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। आ, तो यहाँ पे हम दोनों Equation इकट्ठी लिख लेते हैं वीक बच्चों के लिए, x minus two y is equal to twelve और यहाँ पे आ जाएगा x plus y is equal to ninety, ठीक है। और यहाँ पे नाउ लिख लीजिएगा आप ज़रूर। उसके बाद जो है आप डायरेक्टली भी मैट्रिक्स बनवा सकते हो, बस ये मैं वीक बच्चों के लिए ताकि उनको पता चले कि कैसे मैट्रिक्स बन रहा है तो आ, उनके लिए लिख देता हूँ। तो अब आप इसे मैट्रिक्स में बदलेंगे तो ये आ जाएगा वन वन माइनस टू। आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं statement changing in the matrix form, ठीक है, और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। तो वन माइनस टू वन वन और ये ब्रैकेट क्लोज, इधर आ जाएगा हमारा एक्स वाई और इधर आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व और नाइन्टी, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज हो गई हमारी, ठीक है। तो अब इसके बाद जो है इनके नाम ले रखने होंगे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं let A is equal to आ जाएगा हमारे पास one minus two one one और इधर रख लेते हैं एक्स के और वाई के, और इधर हम रख लेंगे बी, और ये किसके इक्वल हो जाएगा ट्वेल्व के और नाइन्टी के, ठीक है। अब जो है Equation बनाने के लिए ये हो जाएगा A x is equal to B, और फर्दर आगे चलें तो x A inverse B equation हमारे पास बन जाएगी। तो ए इनवर्स चेक करते हैं, लिया जा सकता है या नहीं जा सकता। तो आ, यहाँ पे अब लिखेंगे आ, ए का डिटर्मिनेंट, तो ए का डिटर्मिनेंट लें तो ए किसके इक्वल है वन माइनस टू वन वन, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट इसका लेंगे तो ये हो जाएगा one into one minus into minus two आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद वन प्लस टू आ जाएगा तो इज इक्वल टू थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास डिटर्मिनेंट आ गया, तो ये नॉन सिंगुलर है। तो अब जो है इसका हम एडजॉइंट ए मालूम करेंगे, ठीक है। तो एडजॉइंट ए मालूम करें तो एडजॉइंट ए और ये किसके इक्वल आ जाएगा, ये आ जाएगा, ऊपर आपको ए का मैट्रिक्स नज़र आ रहा है, एक एक इनकी जगह बदली तो ऐसे ही रह जाएगा, और यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव टू आ जाएगा, ठीक है। अब जो है हम लिखेंगे we know that, और क्या हम जानते हैं, हम ऊपर Equation जानते हैं कि एक्स जो है वो बराबर है ए इनवर्स बी के, तो इसको फर्दर आगे ए इनवर्स किसके बराबर हो जाएगा, x is equal to adjoint A, ठीक है, डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट मल्टीप्लाई बाय बी। इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर देते हैं। एक्स जो है वो बराबर है, आ, बल्कि एडजॉइंट ए से लिखना शुरू करते हैं। एडजॉइंट ए जो है वो है वन टू माइनस वन वन, और इधर जो है नीचे आ जाएगा ए जो है वो थ्री के इक्वल है तो थ्री लिख दिया। इसके बाद बी जो है वो किसके इक्वल है, बी अगर ऊपर देखें तो ट्वेल्व और नाइन्टी के इक्वल है, तो यहाँ पे ट्वेल्व आ गया और यहाँ पे नाइन्टी आ गया, और इधर जो है हमारे पास आ जाएगा एक्स एंड वाई का मैट्रिक्स। अब तीन को बाहर निकाल लेते हैं, तो बाहर निकालें तो ये हो जाएगा वन डिवाइड बाय थ्री, और यहाँ पे आ जाएगा वन टू माइनस वन वन, और इधर आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व। अब मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, वन डिवाइड बाय थ्री वैसे का वैसा, और इधर आ जाएगा one into twelve plus two into ninety, और नीचे आ जाएगा minus one into sorry twelve आएगा सबसे पहले, तो यहाँ पे ट्वेल्व और प्लस वन इंटू नाइन्टी, और ये ब्रैकेट क्लोज। अब जो है फर्दर इसको करेंगे तो वन डिवाइड बाय थ्री वैसे का वैसा, अंदर आ जाएगा ट्वेल्व प्लस नाइन्टी, और नाइन्टी नाइन्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन एटी बन जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस ट्वेल्व, और इधर आ जाएगा प्लस नाइन्टी, ठीक है। इनको ऐड करेंगे तो हो जाएगा हमारे पास वन एटी में ट्वेल्व ऐड करेंगे तो वन हंड्रेड नाइन्टी टू, और नीचे अगर करेंगे तो नाइन्टी में से ट्वेल्व गया तो कितना बच जाएगा, अस्सी, सेवेंटी एट, ठीक है, और ये डिवाइड हो गया। और इसके बाद जो है यहाँ पे अब हम वन डिवाइड बाय थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करवा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा one hundred ninety two multiply one divide by three, और नीचे आ जाएगा seventy eight multiply one divide by three, और यहाँ पे ये स्क्वायर ब्रैकेट और ये स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पे इक्वल आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद अब ये कैंसिल होता है एक दूसरे से, कैलकुलेटर चाहिए होगा, तो ये आ गया हमारा कैलकुलेटर। नाइन्टी टू को थ्री पे डिवाइड करते हैं तो one hundred ninety two divide by three, तो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए सिक्सटी फोर, और नीचे जो है ये कैंसिल करके सिक्सटी फोर आ गया, और नीचे थ्री पे करेंगे तो ये ज़ुबानी हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू the six, one इधर आया तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन होता है, तो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख लोगे ट्वेंटी सिक्स और ये ब्रैकेट हमारी क्लोज, और यहाँ पे ये आ जाएगा, यहाँ पे एक्स वाई था तो एक्स वाई लिख दीजिए। और अब आपको आ, पता चल गया एक्स और वाई की वैल्यूज़ क्या है, तो आप यहाँ पे लिखिए सो X is equal to हमारे पास आ जाएगा 64 and y is equal to 26। तो क्वेश्चन नंबर 6 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे पढ़ लेते हैं एक बार। इसमें क्या कहा जा रहा है, टू कार्स, दो गाड़ियां, that are 600 kilometre apart, जो कि 600 किलोमीटर आपस में एक दूसरे से फासले पर हैं, are moving towards each other, एक दूसरे की तरफ बढ़ रही हैं, ठीक है। हम ऐसा करते हैं, एक रफली एक पिक्चर बना लेते हैं ताकि आप इन चीज़ों को समझ भी सको। जैसे दो गाड़ियों की बात की गई है तो रफली बना लेते हैं। मिसाल के तौर पे ये एक गाड़ी है जिसका नाम रख देते हैं कार 1, ठीक है, और ये एक गाड़ी रख लेते हैं जिसका नाम रख देते हैं हम कार 2, ठीक है। अब ये दो गाड़ियाँ हैं, क्या कहा गया है कि इनके दरमियान जो फासला है वो कितना है, 600 किलोमीटर है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ऐसे कर दूँ 600 किलोमीटर, ठीक है, तो आपको क्वेश्चन जो है समझ में आ जाएगा। और ये गाड़ियाँ जो हैं एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, जैसे ये गाड़ी जो है इस तरफ बढ़ रही है, ठीक है, ये गाड़ी जो है वो इस तरफ बढ़ रही है, ठीक है। तो अब ये पहली लाइन जो है वो आपको समझ में आ गई होगी कि दो गाड़ियाँ कार 1 कार 2 जो कि एक दूसरे से 600 किलोमीटर के फासले पर हैं और ये एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, ठीक है। उसके बाद आगे लाइन में क्या बोला जा रहा है, दियर इनका या इनकी स्पीड, स्पीड जो है differ by 6 kilometre per hour, इनकी स्पीड के दरमियान फ़र्क जो है वो 6 किलोमीटर पर आवर का है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है जब गा-, कार 1 जो है इधर की तरफ जा रही है, कार 2 जो है इधर की तरफ जा रही है, तो ऑब्वियसली बात है ये किसी स्पीड के साथ जा रही होंगी, ठीक है। तो जिस भी स्पीड के साथ ये आगे बढ़ रही हैं वो नहीं मालूम, लेकिन क्वेश्चन में ये बताया गया कि दोनों की स्पीड के दरमियान फ़र्क जो है, आ, ये डिफर का मतलब डिफरेंस या फ़र्क होता है, ठीक है, वो 6 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। आ, ये अभी आप क्योंकि 9th class में आए हो तो वीक बच्चों को ये पता होना चाहिए कि स्पीड जो है उसको किस में हम ज़ाहिर करते हैं, आ, डिस्टेंस में और टाइम में, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्योंकि अभी फिज़िक्स में पता नहीं टॉपिक पढ़ा है आप लोगों ने नहीं पढ़ा। तो स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम, ठीक है। तो इसलिए किलोमीटर डिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है और आर जो है वो टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इन दोनों गाड़ियों के दरमियान स्पीड बताई गई है और आगे क्या बताया गया है, the cars are 123 metre apart after 4.5 hours, और साढ़े चार घंटे ये दोनों गाड़ियां जब चली, ये इधर की तरफ और ये इधर की तरफ, तो इनके दरमियान जो बाकी फासला है वो कितना रह गया, 123 किलोमीटर, ठीक है। अपार्ट का मतलब जो है वो क्या होता है, फासला, ठीक है। फासला यानी कि ये कार 1 जो है कार 2 से कितनी अपार्ट है, ठीक है, कितनी फासले पर है, तो ये अपार्ट का मतलब होता है। तो I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा। दोबारा से बता देता हूँ वीक बच्चों के लिए कि दो गाड़ियाँ हैं, कार 1 कार 2, जो कि मैंने आपको दिखाई हैं, वो एक दूसरे की तरफ आगे की तरफ बढ़ रही हैं और इनके दरमियान जब ये गाड़ी शुरू में जब ये एक दूसरे की तरफ चलना शुरू नहीं किया था तब इनके दरमियान फासला जो था 600 किलोमीटर है, और जब इन्होंने चलना शुरू किया तो साढ़े चार घंटे बाद जो है इन दोनों गाड़ियों ने इन दोनों गाड़ियों के दरमियान फासला जो है छः छः सौ किलोमीटर से कम होकर 123 किलोमीटर यानी 600 किलोमीटर से कम होकर 123 किलोमीटर रह गया। और आपने क्या मालूम करना है, find their, find the speed of each car. आपने मालूम करनी है हर कार की स्पीड, ठीक है। जैसे अगर साढ़े चार घंटे बाद कार वन जो है इधर पहुंची तो इधर जो है इस कार वन की स्पीड जो है वो कितनी होगी, और कार टू जो है साढ़े चार घंटे बाद इधर पहुंची तो साढ़े चार घंटे बाद इधर जो है इसकी स्पीड कितनी होगी। तो स्पीड ऑफ ईच कार, दोनों गाड़ियों में से दोनों की स्पीड जो है आपने क्वेश्चन में बतानी है, ठीक है। तो काफ़ी हद तक आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी जो चीज़ें समझ में नहीं आई वो क्वेश्चन सॉल्व करूंगा तो आप उसके अंदर समझ लेंगे। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये फिगर जो है आ, ये क्वेश्चन का हिस्सा नहीं है, ठीक है। ये मैंने जस्ट आपको समझाने के लिए बनाई है, आपने क्वेश्चन में बनानी भी नहीं है। अगर इससे समझ में आता है तो आप रफ पेज पे कहीं पे आ, ये पिक्चर आ, बना के क्वेश्चन की equations बना लीजिएगा, लेकिन उम्मीद है कि आपको समझ में आ जाएगा तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए इसको जो है मैं ऊपर कर लेता हूँ। क्वेश्चन को सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लेते हैं Solution, और Solution लिखने के बाद आ, मुझे क्या करना होगा, आ, जैसे कि इस क्वेश्चन में स्पीड मालूम करनी है दोनों गाड़ियों की जो भी एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, तो आ, स्पीड को हम ऐसे करते हैं, एक गाड़ी की स्पीड को एक्स से रिप्रेजेंट कर लेते हैं और एक को वाई से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, ठीक है। तो अपनी तरफ से क्योंकि ये स्पीड हम एज्यूम कर रहे हैं, सपोज कर रहे हैं, तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, यहाँ पे लिख लेते हैं स्पीड ऑफ फर्स्ट कार। तो स्पीड ऑफ फर्स्ट कार जो है वो एक्स रख ली, और यहाँ पे स्पीड ऑफ सेकंड कार, तो स्पीड ऑफ सेकंड कार जो है वो वाई के इक्वल रख लिया। अब एक्स वाई के इक्वल रखने के बाद अब अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन वो वाली हम स्टेटमेंट लिखते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन। तो फर्स्ट कंडीशन क्या है, आ, अब जैसे कि क्वेश्चन में पहली लाइन से हमारी फर्स्ट कंडीशन होती थी, दूसरी सेकंड कंडीशन होती थी, तो यहाँ पर ऐसा नहीं होगा क्योंकि फर्स्ट लाइन के अंदर जो है सिर्फ हमें डिस्टेंस बताया गया है, ठीक है। जबकि गाड़ियों में हमें Equation के अंदर आ, यानी कि स्पीड का जिक्र किया गया है, तो स्पीड के पॉइंट ऑफ व्यू से हम यहाँ equations बनाएंगे। जैसे कि आ, एक यानी कि एक Equation बनेगी हमारी इस वाली इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए, और एक Equation बनेगी हमारी बाकी जो बची हुई आ, जो इंफॉर्मेशन है उसको इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो जैसे अगर मैं इस यानी इस इंफॉर्मेशन को अगर मैं इस्तेमाल करूं तो क्या स्टेटमेंट लिखूंगा मैं, यानी कि कुछ भी नहीं लिखूंगा सवाए डिस्टेंस ही मुझे लिखना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। लेकिन जबकि अगर मैं इसको लिखूंगा कि दोनों गाड़ियों के दरमियान स्पीड का फ़र्क जो है वो कितना है 600 किलोमीटर, तो मेरे पास आ, दोनों वैल्यूज़ आ जाएंगे। जैसे मैं बताता हूँ आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। जैसे दोनों गाड़ियों की स्पीड के दरमियान डिफरेंस कितना है, तो पहली स्पीड माइनस दूसरी स्पीड, और ये कितना हो गया 6 किलोमीटर पर आवर। वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको ऐसे बताता हूँ। जैसे कि अगर मैं इसको लिखता तो मैं क्या लिखता, ठीक है, डिस्टेंस लिखता और वो Equation बन ना पाती। लेकिन अगर मैं इस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करूंगा तो मेरे पास दोनों गाड़ियों की स्पीड आ जाएगी, यानी एक्स भी आ जाएगा वाई भी आ जाएगा। तो क्या लिखा हुआ है, आ, Speed differ by six kilometre, यानी दोनों गाड़ियों की स्पीड लिख दो एक्स वाई और इसके डिफर को रिप्रेजेंट करने के लिए माइनस डाल दो, तो इसका मतलब क्या हो गया कि दोनों गाड़ियों की स्पीड के दरमियान डिफरेंस, और वो क्योंकि क्वेश्चन में बताया गया है तो सिक्स आ जाएगा। I hope समझ गए होंगे आप लोग कि किस तरह से Equation बनाने के लिए हमें इंफॉर्मेशन को देखना है। इसी तरह दूसरी कंडीशन जो है आ, वो स्टेटमेंट की सूरत में लिख लेते हैं और उसके बाद मैं बताता हूँ कि कैसे आप Equation हासिल करेंगे। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन। अब सेकंड कंडीशन जो है आ, वो हम कैसे मालूम करेंगे, वो हम मालूम करेंगे एक फार्मूला फिजिक्स के अंदर आप पढ़ चुके हो या पढ़ने वाले होंगे कि स्पीड का फार्मूला होता है, आ, यानी कि टोटल स्पीड, मैं मैं यानी यहाँ पर ही लिख लेता हूँ ताकि आप लोग समझ सको इस बात को, आ, कि टोटल स्पीड इक्वल होती है किस चीज़ के, वो होती है टोटल डिस्टेंस कवर्ड और total time, total time taken, ठीक है। यानी स्पीड बराबर होती है कुल तय करदा फासला, उर्दू में बोलूँ तो, या टोटल कवर्ड डिस्टेंस इंग्लिश में बोलूँ, और नीचे टोटल टाइम टेकन जितना भी उसको वक्त लगा। जैसे अब टोटल स्पीड जो है आ, इन गाड़ियों की हमें मालूम है यहाँ पे क्वेश्चन में जैसे कि बताई गई है आ, कि जैसे एक की स्पीड जो है वो एक्स है और दूसरी की स्पीड वाई है, तो दोनों की टोटल स्पीड कितनी होगी, तो दोनों की मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे एक्स प्लस वाई, ठीक है। और ये कैसे मालूम होगी टोटल स्पीड, ये मालूम होगी टोटल, जैसे कि यहाँ पे मैं कर लेता हूँ आपको ताकि समझ में आए। टोटल स्पीड दोनों गाड़ियों की, यानी हमें एक गाड़ी की स्पीड तो इस वक्त नहीं मालूम हो तो क्वेश्चन में मालूम करनी है, लेकिन दोनों गाड़ियों की स्पीड जितनी भी होगी वो एक्स प्लस वाई करने के बाद हमें मालूम हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस वाई, और टोटल डिस्टेंस कवर्ड कितना किया है उसने, तो वो हम इजीली देख सकते हैं अभी क्योंकि पिक्चर यहाँ पर मौजूद है। तो आप देखिए टोटल दोनों गाड़ियों ने साढ़े चार घंटे तक चली थी ना, तो यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ पे तो आ जाएगा टोटल टाइम, तो यहाँ पे आ गया 4.5, ठीक है, साढ़े चार घंटे तक चली थी। और दोनों ने टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया था, तो टोटल डिस्टेंस था 600, साढ़े चार घंटे जब ये दोनों गाड़ियाँ चली तो वो 600 कम होकर रह गया था 123। तो अगर मैं 600 में से 123 निकाल दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा 477। तो दोनों गाड़ियों ने साढ़े चार घंटे में कितना फासला तय किया, 477, यानी 477 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया। तो इस तरह मुझे दोनों गाड़ियों की आ, स्पीड जो है इजीली मालूम हो जाएगी, ठीक है, यानी Equation बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा 600, ठीक है, माइनस कितना आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री, जो कि कितना आ जाता है, ये नीचे स्टेप में कर लेते हैं, 477 डिवाइड बाय 4.5, ठीक है। तो x प्लस वाई, कलर थोड़ा चेंज हो गया लेकिन बात समझनी चाहिए आप लोगों को कि सेकंड कंडीशन उसने क्या दी थी, कंडीशन में हमें आ, ये बता दिया था कि किलोमीटर पर डिस्टेंस है, टोटल टाइम टेकन बता दिया था, ठीक है। और इसके अलावा 123 साढ़े चार घंटे के बाद इतना डिस्टेंस रह गया था ये, तो इन तीनों को हमने इकट्ठा कर लिया। किस चीज़ को हासिल करने के लिए, हमने टोटल स्पीड को हासिल करने के लिए कि दोनों गाड़ी यानी टोटल स्पीड कितनी है, दोनों गाड़ियों की स्पीड को ऐड कर दो तो टोटल गा-, टोटल स्पीड आ गई हमारी। अब टोटल स्पीड जो है वो बराबर किसकी होगी, टोटल डिस्टेंस जो दोनों गाड़ियों ने कवर किया है। तो वो हमने कैसे मालूम किया, 600 के अंदर से 123 निकाल दिया तो हमारे पास, आ, 477 आ गया। तो ये दोनों गाड़ियों ने डिस्टेंस कवर किया था तो टोटल डिस्टेंस भी आ गया। इसके अलावा दोनों गाड़ियों ने कितनी देर में ये डिस्टेंस कवर किया वो क्वेश्चन में बता दिया 4.5, तो इस तरह ये 4.5 आ गया। तो इस तरह से आ, अब आप जो है इसको डिवाइड कर लोगे, ठीक है। एक चीज़ और भी जैसे कि मुझे यहाँ बतानी चाहिए, 4.5 को आप ऐसे भी लिख सकते हो और आप 4.5 को यानी साढ़े चार को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। और 9 डिवाइड बाय 2 आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो इससे परेशान मत होइएगा क्योंकि कैलकुलेटर है तो हम पॉइंट में ही लिख लेते हैं इसको, फिर सॉल्व कर लेंगे। तो अब कैलकुलेटर लेकर आते हैं, 477 है तो 477 डिवाइड बाय 4.5, तो ये आ जाएगा हमारे पास 106, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास x प्लस वाई जो है वो कितना आ गया 106, ठीक है। तो इस तरह से ये आपकी, आ, सेकंड Equation आ गई और ये आपकी जो थी फर्स्ट Equation थी, ठीक है। तो सेकंड Equation मालूम करना थोड़ा सा मुश्किल है, आ, क्योंकि इसमें समझने की ज़रूरत है कि कहा क्या जा रहा है, लेकिन अगर समझ में आ जाए तो ये इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। आ, यहाँ पे 4.5 आ जाएगा। तो चलिए अब दोनों equations आ गई, तो अब इनको मैट्रिक्स की फॉर्म में बनाने से पहले इकट्ठा लिख देता हूँ ताकि सबको समझ में आए। तो यहाँ पे नाउ लिख लेते हैं, नाउ लिखने के बाद इधर आ जाएगा x minus y is equal to six और इधर आ जाएगा x plus y is equal to one hundred six. अब क्योंकि आप लोग नज़र नहीं आ रहे, लेकिन मुझे इसलिए पता नहीं है कि आपको में से किसको क्या समझ में आई है, लेकिन इस क्वेश्चन को करने के मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। क्वेश्चन का Concept मैंने समझा दिया, आपको स्कूल टीचर की बात समझ में आती है तो वैसे कर लीजिए, लेकिन आ, मुझे ऐसे सही लगा। आ, पहले तो आसान है कि दोनों का डिस्टेंस का, दोनों की स्पीड का डिफरेंस जो था सिक्स था, तो ये हमने मालूम कर ली। और दूसरा जो है टोटल स्पीड हम मालूम कर सकते थे क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे टोटल स्पीड का फार्मूला हमने लगा लिया, total speed is equal to total distance जो है वो दोनों गाड़ियों ने कवर किया था 600 में 623 निकाल के हमने मालूम कर लिया, टोटल टाइम ये, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। इसको अब मैट्रिक्स के फॉर्म में बदलते हैं। तो मैट्रिक्स के फॉर्म में बदलें तो यहाँ पे आ जाएगा, आप लिख भी सकते हैं changing into matrix form, one one, ठीक है, माइनस वन और वन, ठीक है। और इधर आ जाएगा हमारे पास x एंड वाई और इधर आ जाएगा हमारे पास सिक्स एंड वन हंड्रेड सिक्स, ठीक है। इसके बाद इनके नाम रख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लेट लिखने के बाद हम लिख लेते हैं ए इज़ इक्वल टू किसके इक्वल, ऊपर रख लेते हैं थोड़ा सा, ए इज़ इक्वल टू किसके इक्वल आ जाएगा वन माइनस वन वन वन, और इसके बाद x is equal to आ जाएगा हमारे पास x एंड वाई के, और इसके बाद b is equal to आ जाएगा सिक्स एंड वन हंड्रेड सिक्स के, ठीक है। तो ये होने के बाद जो है अब ये हो जाएगा a के इक्वल, ये x के और ये हमारे पास b। अरेंज करें तो ये हो जाएगा a इनवर्स b। अब a का इन्वर्स मालूम करने के लिए यहाँ पे डिटर्मिनेंट a मालूम करना है, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे a का डिटर्मिनेंट। A का डिटर्मिनेंट जो है वो क्या है, वन माइनस वन वन वन, ठीक है। तो इसको अगर करेंगे तो one into one minus one into minus one, ठीक है, तो one plus one is equal to two आ जाएगा, ठीक है। तो which is not non singular, ठीक है, तो इट्स मीन हम इसका इन्वर्स मालूम कर सकते हैं। तो इसके बाद जो है आगे अगर चलें एडजॉइंट ए मालूम करना होगा, तो यहाँ पे लिखा एडजॉइंट ए, और एडजॉइंट ए कितना आ जाएगा हमारे पास, आ, ये हमारे पास ए है, ठीक है। तो वन वन तो एक्सचेंज होने के बाद वन वन रह जाएगा, इधर माइनस वन आ जाएगा, इधर पॉजिटिव वन, ठीक है। तो एडजॉइंट ए भी आ गया। अब वी नो दैट, तो वी नो दैट में हम क्या जानते हैं, हम लोग आ, ये जानते हैं कि x is equal to A inverse B के इक्वल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ पुट करें तो यहाँ पे आ जाएगा एडजॉइंट ए, ठीक है, डिवाइड बाय ए का determinant multiply by B. Values put करें तो यहाँ पे आ जाएगी हमारे पास एडजॉइंट ए जो कि वन वन माइनस वन वन, और नीचे आ जाएगा टू, इधर आ जाएगा बी कितना है हमारे पास सिक्स एंड वन हंड्रेड सिक्स, ठीक है, यस यही है। और उसके बाद इधर आ जाएगा एक्स एंड वाई और ये ब्रैकेट क्लोज हो गए, ठीक है। आगे अगर चलें तो अब ये हो जाएगा वन डिवाइड बाय टू, इधर आ जाएगा वन वन माइनस वन वन, और इधर आ जाएगा हमारे पास सिक्स एंड वन हंड्रेड सिक्स, ठीक है। और यहाँ पे एक्स वाई चल रहा है तो लिखो या ना लिखो तो चलता रहेगा काम। तो यहाँ पे अगर चलें तो अब हमारे पास आ जाएगा वन डिवाइड बाय टू वैसे का वैसा, one into six plus one into one hundred six, इधर आ जाएगा minus one into six plus one into one hundred six, और ये ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलें तो वन डिवाइड बाय टू वैसे का वैसा, और यहाँ पे अगर देखें तो सिक्स प्लस वन हंड्रेड सिक्स और इधर आ जाएगा minus six plus one hundred six, ठीक है। तो एक में से माइनस हो रहा है तो यहाँ पे आ जाएगा आ, ये तो वन हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा और यहाँ से हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। वन डिवाइड बाई टू को अंदर मल्टीप्लाई करवा लेते हैं तो ये हो जाएगा one hundred two multiply one divide by two, और इधर आ जाएगा hundred multiply one divide by two, ठीक है। और ये ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट, इधर जो है हम इक्वल का साइन डाल लेंगे। तो अब जो है वन हंड्रेड ट्वेल्व को सिक्स टू पे करें तो टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए फिफ्टी सिक्स और नीचे टू फाइव ज़ा टेन ज़ीरो, ठीक है, यहाँ पे फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। टू फाइव ज़ा टेन ज़ीरो ऊपर चला जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी और ये ब्रैकेट क्लोज, इधर आ जाएगा हमारे पास एक्स एंड वाई। तो अब आप यहाँ लिखेंगे so x is equal to fifty six and y is equal to fifty. तो स्पीड ऑफ फर्स्ट कार जो है वो कितनी आई फिफ्टी सिक्स, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए, तो ये लिख दिया स्पीड ऑफ फर्स्ट कार जो कि कितनी है, एक्स से रिप्रेजेंट की थी तो फिफ्टी सिक्स, और स्पीड को किस यूनिट क्या होता है किलोमीटर पर आवर, तो वो भी साथ लिख दीजिएगा, ठीक है। और अब लिख लेंगे स्पीड ऑफ सेकंड कार, तो स्पीड ऑफ सेकंड कार जो है वो कितना है फिफ्टी, तो यहाँ पे फिफ्टी किलोमीटर पर आवर लिख लेंगे। तो इसके साथ ही Inversion Method से जो है ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है मुकम्मल तौर पर आप लोगों को नज़र आ रहा होगा और अभी तक हमने एक्सरसाइज में तमाम क्वेश्चन जो है एक्सरसाइज के Inversion Method से किए थे। अब हम आ, बाकी इस वीडियो में पूरी एक्सरसाइज के तमाम क्वेश्चंस जो हैं वो Cramer's rule से करेंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं हर क्वेश्चन में लिखूंगा नहीं कि Cramer's rule है, ये Cramer's rule है। आ, क्वेश्चन में जैसे आपको बताया जाता है कि Cramer's rule से करो तो आप Cramer's rule से सॉल्व कर देना, Inversion Method से करो तो आप Inversion Method से कर देना। अब जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन के साथ मैंने मेंशन कर दिया Cramer's rule से आप सॉल्व करो, तो मैं ये सारे पार्ट्स जो हैं Cramer's rule से सॉल्व करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए क्वेश्चन के अंदर मेंशन नहीं करूँगा। अब सवाल पैदा होता है कि सर कैसे करेंगे, तो ऐसा करते हैं पार्ट नंबर वन जो है लिख लेते हैं और उसके बाद आ, इससे सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो ये मैंने पार्ट नंबर वन जो है आ, वो लिख लिया। लिखने के बाद जो है अब हम इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो Solution ही लिखेंगे, ठीक है। Solution का वर्ड लिखने के बाद आप एक बार क्वेश्चन को दोबारा से लिख लेंगे। दोबारा से क्वेश्चन को लिखें तो two x minus two y is equal to four, पहली Equation. दूसरी Equation क्या है three x plus two y is equal to six. तो क्वेश्चन रिपीट हो गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, आ, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि इन क्वेश्चंस में हम आ, यानी कि x और y की वैल्यूज़ मालूम करते हैं, ठीक है, यानी सॉल्व करते हैं। तो x और y की वैल्यू मालूम करने आ, यानी Cramer's rule के अंदर हम फार्मूलाज की मदद से वैल्यूज़ मालूम करते हैं। जैसे x की वैल्यू मालूम करने के लिए हम जो फार्मूला इस्तेमाल करते हैं आ, वो होता है x is equal to A x का डिटर्मिनेंट और इसको डिवाइड करवा दिया जाता है ए के डिटर्मिनेंट पे, ठीक है। इसी तरह वाई की वैल्यू मालूम करने के लिए हम क्या करते हैं, तो इस फार्मूले की मदद से y की वैल्यू मालूम करते हैं ए वाई, ठीक है, इसका डिटर्मिनेंट और डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। तो यानी इन फार्मूलाज की मदद से आप x और y की वैल्यूज़ मालूम कर लोगे, ठीक है। तो इन्हें सबसे पहला स्टेप में आपने क्या याद रखना है, x की वैल्यू मालूम करने का फार्मूला और y की वैल्यू मालूम करने का फार्मूला। आसान सा फार्मूला है, Inversion में नीचे तो डिटर्मिनेंट होता था, यहाँ पे डिटर्मिनेंट है, ठीक है। बस ऊपर एडजॉइंट की जगह आपका क्या है, ए एक्स है। अगर एक्स की वैल्यू मालूम कर रहे हैं तो ऊपर ए एक्स लिख रहे हैं और वाई की वैल्यू मालूम कर रहे हैं तो ऊपर ए वाई लिख रहे हैं, ठीक है। अपने अपनी तरह से हर बच्चा याद चीज़ों को करता है तो अपने हिसाब से आप कर लीजिएगा। मैंने कोशिश की है याद रखने के हवाले से। तो यहाँ तक तो बात समझ में आ गई, ठीक है। अब आ, इसके बाद स्टेप क्या होगा, तो इसके बाद स्टेप ये होगा कि जैसे कि इससे पिछले Inversion के अंदर तो हमें तीन मैट्रिक्स चाहिए होते थे, जैसे एक का नाम ए रखते थे, एक का नाम एक्स रखते थे और एक का नाम हम बी रखते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक्स की ज़रूरत हमें नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यूज़ फार्मूलाज की मदद से हासिल की जा रही है। तो हम सिर्फ ए और बी मैट्रिक्स के नाम यहाँ पर रखेंगे और उसके बाद क्वेश्चन आगे बढ़ाएंगे। मैं आपको करके दिखाता हूँ। इस इस फार्मूले को थोड़ा सा यहाँ पे लिख लेते हैं ताकि हमें आ, मुश्किल ना हो। तो बाद में इसको मिटा दूंगा, अभी पहले क्वेश्चन में इसलिए रखा हुआ है साथ में कि आप लोगों को साथ साथ देख सको इसको कि मैं क्या कर रहा हूँ। आ, तो सबसे पहला स्टेप आप लोगों ने यही करना है कि यहाँ पे आप इनके मैट्रिक्स के नाम रखिए, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं लेट लेट लिखने के बाद एक मैट्रिक्स का नाम जैसे कि Inversion में करते थे आप ए रख लीजिए, उसमें सारे कॉफिशेंट्स रख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएंगे टू माइनस टू थ्री टू, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में आप करते थे, ठीक है। तो डायरेक्टली इसका एक नाम रख लीजिए, यानी आपको ये ज़रूरत नहीं है कि पहले इसको मैट्रिक्स फॉर्म में बदलें और फिर जाके इनके नाम रखें, आप डायरेक्टली यहाँ पे नाम रख लीजिए, ठीक है। आ, तो ए नाम रख लिया, उसके बाद आ, हमें एक्स वाई की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है तो हम डायरेक्टली इसका नाम बी रखते थे तो यहाँ पे इसका नाम बी रख लेते हैं। तो ये आ गया बी, ठीक है। बी क्या है, फोर और सिक्स, क्योंकि हमें इन दोनों की मदद से ही ए वाई और ए एक्स की वैल्यू मालूम कर लेंगे, ठीक है। यहाँ तक तो आसान है, बस ए बी नाम रखना है, ठीक है। उसके बाद अब आप अगर ध्यान से देखो तो मैं इसको थोड़ा छोटा करके लिख लेता हूँ ताकि इरिटेट ना करे आप लोगों को। तो ये मैंने फार्मूलाज को छोटा करके लिख दिया ताकि आप लोग इसको साइड में रख सको और क्वेश्चन का हिस्सा ना समझो। अब जो है सबसे यानी नाम रखने के बाद हम क्या करेंगे, हम ये मालूम करेंगे कि आ, इसका यानी इसको सॉल्व किया जा भी सकता है या नहीं किया जा सकता, ठीक है। और वो कैसे मालूम करते थे, Inversion Method की तरह डिटर्मिनेंट ए का लेंगे और ए का डिटर्मिनेंट अगर नॉन सिंगुलर आया तो हम एक्स और वाई की वैल्यू मालूम कर सकेंगे, अदरवाइज नहीं, ठीक है। तो हम इसके बाद क्या स्टेप करेंगे, इसके बाद डायरेक्टली आप डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है वो मालूम कर लो, ठीक है, ताकि पता चले क्वेश्चन आगे सॉल्व करना है या नहीं करना। तो डिटर्मिनेंट ए मालूम करने के लिए यहाँ पे ए के आसपास ऐसे बार डाल देंगे और यहाँ पे भी ए के आसपास मैट्रिक्स टू थ्री टू इसके आसपास भी बार डाल देंगे। फर्दर आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा two into two minus थ्री इंटू माइनस टू, ठीक है। फर्दर आगे चलेंगे टू टू द फोर और प्लस थ्री टू द सिक्स, तो ये हमारे पास आ जाएगा टेन, जो कि ज़ीरो के इक्वल नहीं है, इट्स मीन के ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, ठीक है। यहाँ पे डिटर्मिनेंट ए भी डाल देते हैं और यहाँ पे लिख भी देते हैं नॉन सिंगुलर। तो अब यहाँ से ये पता चल गया कि हम एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम कर सकते हैं इस क्वेश्चन की या इस इन equations की, ठीक है। अब वैल्यूज़ मालूम करने के लिए आप लोगों को ए एक्स और ए वाई जो है ये मैट्रिक्स किसके बराबर होते हैं ये आपको मालूम करना है, ठीक है। तो बस यही इसमें थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है जो कि बहुत आसान सा है, मैं आपको बताऊंगा तो समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम ए एक्स जो है, यानी कि हमें ए एक्स चाहिए एक्स की वैल्यू मालूम करने के लिए, तो ए एक्स मालूम कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं नाउ, ठीक है, क्योंकि अब मालूम कर सकते हैं, तो ए एक्स मालूम करने जा रहे हैं, तो यहाँ पे आपने लिखा ए एक्स, ठीक है, इक्वल, और ए एक्स जो है वो मैट्रिक्स किसके इक्वल होगा। अब आप यहाँ पर देखिए, मैं ऐसा करता हूँ कि ये स्टेप कलर चेंज करके करता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। तो इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, दोबारा लिखता हूँ कलर चेंज करके। आ, तो यहाँ पे अगर मैं लिख लूँ नाउ, नाउ लिखने के बाद ए एक्स, ठीक है, ए एक्स मालूम करने जा रहे हैं। ए एक्स एक मैट्रिक्स का नाम होगा और मैट्रिक्स कैसे मालूम करेंगे देखिए। आ, तो सबसे पहले यानी कि आप इसकी और इसकी मदद से ए एक्स मालूम करेंगे। कैसे? सबसे पहले आप इसको यानी कि आप इसको ऐसे याद रखिए, मैं इसको ना थोड़ा सा इधर करता हूँ, दोनों इकट्ठे मालूम करूँगा तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे हम ए एक्स मालूम करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम कॉमा डाल के ए वाई मालूम कर लेते हैं, ठीक है, ताकि दोनों को आप अच्छे से समझ सको। तो देखिए ए एक्स में आप ये समझिए कि ए एक्स में पहला जो कॉलम है इसको इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। ए एक्स में दोबारा बता रहा हूँ, इसको पीछे करते हैं, तो पहला कॉलम जो है आपने इस्तेमाल नहीं करना इसकी वैल्यूज़ को, ठीक है। तो अगर इसकी वैल्यूज़ इस्तेमाल ना करें तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस टू और टू, तो यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस टू और टू, ठीक है, यानी इसको हमने इस्तेमाल नहीं किया, ठीक है। किसके अंदर, पहले के अंदर। आप इसको, इस बात को ऐसे भी याद रख सकते हो कि ए एक्स सबसे पहले हम मालूम कर रहे हैं तो पहले के अंदर आपने पहला कॉलम जो है वो नहीं लिखना, सिर्फ दूसरा लिखना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर पहला नहीं लिखेंगे तो इधर जो है हम क्या लिखेंगे, ठीक है। तो इधर आप लिखेंगे ये जो मैट्रिक्स बी है इसका कॉलम लिख लेंगे, ठीक है, फोर और सिक्स, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फोर और सिक्स, ठीक है। मैं इसको वाइट कलर से लिख लेता हूँ ताकि आपको फोर और सिक्स जो है वो पता रहे कि बी का है। तो ये मैंने फोर और सिक्स लिख लिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, अब यानी कि इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब हमें ए वाई मालूम करना है, ठीक है। ए वाई में हम क्या करेंगे, अब ए एक्स के अंदर आपने पहला कॉलम नहीं लिखा था, ठीक है, उसकी जगह आपने बी लिख लिया था। अब ए वाई के अंदर आप दूसरा कॉलम नहीं लिखेंगे और उसकी जगह बी का कॉलम लिख लेंगे। जैसे अब ए वाई लिखना है तो ये तो मैं लिख सकता हूँ ना, क्योंकि दूसरा नहीं लिखना, तो यहाँ पे आ जाएगा टू, यहाँ पे आ जाएगा थ्री, और इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, फोर और सिक्स। तो मैं कलर चेंज करके यहाँ पे लिख लेता हूँ फोर और सिक्स। तो इस तरह से ए और वाई जो है आपने आ, मालूम करना है, आसान सा है। वीक बच्चों के लिए मैं एक बार दोबारा से बता देता हूँ। देखिए ए वाई मालूम करने का तरीका क्या होता है कि आ, सबसे आपने ये बात याद रखनी है कि सबसे पहले हम ए एक्स मालूम कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम पहले कॉलम को नहीं लिखेंगे, उसकी जगह हम क्या लिख लेंगे, फोर और सिक्स। ये मैंने फोर और सिक्स लिख लिया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे टू माइनस टू था तो वो लिखा है वैसे क्या रहने के रहने दिया, ठीक है। उसके बाद अब हम यानी कि ए वाई लिख रहे हैं तो दूसरे यानी कि दूसरे नंबर पे हम मालूम कर रहे हैं ए वाई, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, दूसरा कॉलम ए का नहीं लिखेंगे, ठीक है। इसलिए टू थ्री टू थ्री लिख लिया और जो नहीं लिखा था उसकी जगह हमने फोर और सिक्स लिख लिया था, ठीक है। तो आसान सा था, I hope समझ में आ रहा होगा कि ए एक्स के अंदर आप इसको नहीं लिखोगे, इसके जगह ये लिखोगे, और ए वाई के अंदर आप इसको नहीं लिखोगे और इसकी जगह ये लिख दोगे। और इस तरह से मैंने साथ साथ करके भी दिखा दिया, आप अपनी तरफ से कोशिश कर सकता था, कर दी। अगर नहीं भी समझ में आ रही अगले क्वेश्चंस देखते जाइए, आहिस्ता आहिस्ता जो है आप लोगों को आदत हो जाएगी और बार बार चीज़ें सुनने के बाद समझ भी आ जाएगी, ठीक है। तो अब हम ए एक्स यानी कि फार्मूले में क्या था, हमें ए एक्स का डिटर्मिनेंट मालूम करना था, ठीक है। तो ए एक्स तो हमारे पास है, तो अब हम इसका डिटर्मिनेंट भी मालूम कर सकते हैं, या हम ऐसा कर लेते हैं कि ये पूरा फार्मूला लिख लेते हैं, ठीक है, और इसके अंदर डिटर्मिनेंट मालूम कर लेंगे, ठीक है। तो एक्स मालूम करेंगे तो एक्स का फार्मूला लिख लेते हैं। तो एक्स का फार्मूला यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे आप पहले लिख लीजिए we know, क्योंकि हम फार्मूलाज जानते हैं। X is equal to A X का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। ये हमारा x का हो गया, और इधर हम साथ साथ y का करते रहते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आता रहे। तो y किसके बराबर हो जाएगा, ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। तो अब हम इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर लेंगे और x और y की वैल्यूज़ आ जाएंगे, ठीक है। आ, तो वैल्यूज़ पुट करें तो क्या आ जाएगा, आ, यहाँ पे आ जाएगा x is equal to A X किसके इक्वल है, इसके इक्वल। तो ये हम ऐसे का ऐसा लिख लेते हैं यहाँ पे डिटर्मिनेंट की फॉर्म के अंदर। तो यहाँ पे ऐसे करके दो लाइंस डाल दो, यहाँ पे फोर आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, टू, ठीक है। तो ये वाला हमने पूरा वैसे का वैसा लिख लिया, यानी कि फार्मूलाज के अंदर वैल्यूज़ पुट कर रहे हैं। ए डिटर्मिनेंट ऊपर हम देख सकते हैं टेन के इक्वल आया था, तो यहाँ पे नीचे लिख लीजिए टेन। इसके बाद आगे अगर चलें तो यहाँ पे कॉमा डाल दें, ठीक है। और यहाँ पे y के अंदर भी वही करेंगे, ए वाई जो है सॉरी डिटर्मिनेंट मालूम करना है तो ऐसे दो लाइनें डाल दो, ठीक है। और ए वाई किसके इक्वल है ये, तो टू फोर थ्री सिक्स, तो टू फोर थ्री सिक्स, ठीक है। और नीचे आप किसका डिटर्मिनेंट, ए का डिटर्मिनेंट लिखना है तो वो हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हो टेन था तो टेन लिख दिया। अब जो है इसको सॉल्व कर लो जैसे कि हम करते आए हैं। आ, तो यहाँ पे ऊपर का डिटर्मिनेंट लें तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, यानी इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, इसको इससे करते हैं क्रॉस में, तो फोर इंटू टू माइनस यहाँ पे आ जाएगा सिक्स इंटू माइनस टू, ठीक है, और डिवाइड बाय टेन चल रहा है तो टेन लिख देंगे, ठीक है। इसी को पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो फोर टू द कितना हो जाएगा एट, और माइनस माइनस कितना होता है प्लस, तो एट प्लस सिक्स टू द कितना हो गया ट्वेल्व, ठीक है, और नीचे आ जाएगा हमारा टेन, ठीक है। फर्दर इसको आगे चलाएं तो बारह और आठ बीस, तो यहाँ पे ट्वेंटी डिवाइड बाय टेन आ जाएगा, और फर्दर आगे चलाएं तो अब टेन वन ज़ा टेन और टेन टू ज़ा ट्वेंटी होता है, तो यहाँ पे टू आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे आप देख सकते हैं टू आ गई। ठीक इसी तरह वाई की भी मालूम कर लेते हैं, ठीक है। तो वाई की मालूम करें तो y is equal to किसके आ जाएगा टू इंटू सिक्स माइनस उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा थ्री इंटू फोर और डिवाइड बाय कितना आ जाएगा यहाँ पे टेन। फर्दर आगे चलें तो y बराबर आ जाएगा, कोमा ज़रूर डालिएगा या फिर एक स्ट्रेट लाइन डाल लीजिएगा, वो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। तो अभी मैंने कोमा डाल लिया, नेक्स्ट में मैं लाइन डाल के आ, ये चीज़ कर लूँगा, वो भी बेहतर रहता है। तो सिक्स टू द कितना हो गया ट्वेल्व, माइनस फोर थ्री द कितना हो गया ट्वेल्व, ठीक है, और डिवाइड बाय टेन। फर्दर आगे चलें तो यहाँ पे आ जाएगा y is equal to zero, क्योंकि प्लस ट्वेल्व और माइनस ट्वेल्व सेम नंबर है ऑपोजिट साइन के साथ, तो ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ पे टेन, ज़ीरो के साथ जो भी नंबर डिवाइड होता है या मल्टीप्लाई होता है वो ज़ीरो ही हो जाता है, तो y is equal to किसके आ गया ज़ीरो के आ गया। तो इस तरह से x और y की वैल्यूज़ हमने मालूम कर ली, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख देंगे पिछले क्वेश्चंस की तरह, so x is equal to two and y is equal to zero. तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है वो इजीली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगेन से बोल रहा हूँ कि यहाँ पे आप एक स्ट्रेट लाइन भी डाल सकते हो इसकी पार्टीशन के लिए, ठीक है, लेकिन अभी क्योंकि आगे पीछे अगले क्वेश्चन में लाइन डाल लेंगे। आ, तो मेन Concept आपको यही बात याद रखनी है कि ये जो फार्मूलाज हैं ये अगर जहन में होंगे तो आप कर सकोगे, अदरवाइज़ नहीं कर सकोगे। अगर अभी भी कुछ समझ में नहीं आया, अगला क्वेश्चन और समझे इंशाल्लाह, उसके बाद जो है आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो पार्ट नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, तो इसे Cramer's rule से सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाता है Solution, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे Solution। Solution लिखने के बाद एक बार क्वेश्चन को दोबारा से उतार लेते हैं। तो क्वेश्चन उतारें तो two x plus y is equal to three आ जाएगा, उसके बाद six x plus five y is equal to one आ जाएगा, ठीक है। दोनों equations लिख ली। Equations लिखने के बाद इससे मैट्रिक्स फॉर्म में बदलेंगे, तो मैट्रिक्स फॉर्म में आ, क्यों बदलेंगे, क्योंकि x जो है वो किसके इक्वल होता है, वो बराबर होता है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, और वाई जो है वो बराबर होता है ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो अब मैट्रिक्स में बदलने के लिए हमें एक तो ए चाहिए और साथ में एक्स नहीं चाहिए होगा, बी चाहिए, ठीक है। आ, क्योंकि ए एक्स मालूम करने के लिए ए और बी मैट्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, ठीक है। लेट लिखने के बाद ए मैट्रिक्स जो है वो हम रख लेंगे जैसे कि रखते आए हैं पिछले, पिछली सारी एक्सरसाइज में, टू वन सिक्स फाइव, ठीक है। ए रखने के बाद अब हम एक्स की मैट्रिक्स की ज़रूरत नहीं, बी मैट्रिक्स की ज़रूरत होगी, तो यहाँ पे हम बी मैट्रिक्स किसको रखते थे, इसको, तो इसको रख लेते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री वन और ये ब्रैकेट क्लोज हो गई, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। ये आप लोगों का रफ अमल है, ठीक है, आप लोगों को समझाने के लिए, वरना इसकी ज़रूरत नहीं है, एक बार याद हो गए तो। इसलिए एंड में अगर मिटाना भूल जाऊँ तो आप लोग ऐसे मत लिख दीजिएगा। तो इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो अब हमें क्या करना होगा, सबसे पहले देखना होगा कि ये पॉसिबल भी है या नहीं इसका एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम करने के लिए। तो उसके लिए हम ए का डिटर्मिनेंट मालूम कर लेते हैं, ठीक है। आ, क्योंकि ए का डिटर्मिनेंट अगर यहाँ पर देखें एक्स और वाई के अंदर भी तो मालूम करना पड़ेगा ना, तो यहाँ पे हम ए का डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे तो यहाँ पे भी ऐसे बार्स डाल देते हैं और टू वन सिक्स फाइव यहाँ पर भी बार्स डाल देते हैं। आगे चलेंगे तो टू फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा और दरमियान में माइनस आ जाएगा, सिक्स जो है वो वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो five to the ten minus six one ज़ा सिक्स, टेन में से सिक्स गए तो positive four which is not equal to zero, तो इट्स मीन ये नॉन सिंगुलर है। तो अब क्योंकि ये नॉन सिंगुलर है तो इससे एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम की जा सकती है। तो अब हम आए, हमें क्या मालूम करना होगा, अब हमें मालूम करना होगा ए एक्स और ए वाई, ठीक है, तभी उसके बाद डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर आ, पिछले क्वेश्चन में तो मैं भूल गया था, यहाँ पे आप स्टेटमेंट भी लिख दें, Solution is possible because A is a non singular matrix, वो बेहतर रहेगा, मैं लिख देता हूँ। तो इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ऊपर करने के बाद इधर लिख लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर स्टेटमेंट लिख ली। स्टेटमेंट लिखना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन के अंदर ऊपर आपसे ये कहा गया है कि if possible, अगर पॉसिबल है, तो अगर आप स्टेटमेंट लिख देंगे तो इससे वाज़ेह हो जाता है कि हाँ बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है। तो इसलिए लिख दीजिएगा पिछले पार्ट के अंदर भी। तो अब कैसे मालूम करेंगे, आ, यानी कि इसका Solution एक्स और वाई की वैल्यूज़ मालूम करके, और एक्स की वैल्यू मालूम करने का फार्मूला जो है ये है, वाई की वैल्यू मालूम करने का फार्मूला ये है। तो हमें क्या करना होगा, पहले ए एक्स मालूम करना होगा और ए वाई मालूम करना होगा, ठीक है। तो आ, यहाँ पे हम लिख लेते हैं ए एक्स, ठीक है, और उसका मैट्रिक्स लिख लेंगे यहाँ पर, ठीक है। और इधर जो है हम साथ साथ ही चलाते रहते हैं ताकि दोनों चीज़ें आप लोग कंपैरेटिवली अच्छे से समझ सको। तो इधर हम एक मैट्रिक्स डाल लेते हैं ए वाई का। अब इस चीज़ को कैसे आप करोगे, मैट्रिक्स ए को इस्तेमाल करते हुए और बी को इस्तेमाल करते हुए ए एक्स बी एक्स मालूम करते हैं। तो, तो अब सबसे पहले ए मैट्रिक्स है तो इसलिए सबसे पहले ए है तो ए का आप पहला कॉलम जो है वो नहीं लिखोगे, दूसरा लिख दोगे, ठीक है। तो दूसरा कौन सा है, वन और फाइव, तो यहाँ पे लिख दो वन और फाइव, ठीक है।
तो दूसरे नंबर पे ए वाई मौजूद है तो ए के अंदर से दूसरा कॉलम जो है वो नहीं लिखोगे, पहला लिख दोगे, ठीक है, टू सिक्स। तो इस तरह से भी आप जहन में रख सकते हो कि पहले के अंदर पहला कॉलम नहीं लिखना, दूसरे के अंदर दूसरा कॉलम नहीं लिखना, ठीक है। और इस तरह लिखने के बाद अब जो बच गया इसके जगह भी आप बी का मैट्रिक्स लिख लो और इसके जगह भी बी का मैट्रिक्स लिख लो। तो चलिए लिखते हैं। तो इधर आ जाएगा थ्री वन, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री वन और इधर भी आ जाएगा थ्री वन, ठीक है। तो आई होप ये तरीका भी आसान है, दोबारा से बार बार बता रहा हूँ क्योंकि अभी स्टार्टिंग क्वेश्चंस हैं कि पहले के अंदर पहला कॉलम मत लिखो और दूसरे के अंदर दूसरा कॉलम मत लिखो, और फिर जो खाली जगह होगी उसके अंदर मैट्रिक्स बी जो है आप लिख दो। तो अब ए एक्स और ए वाई आ गया। अब इसको साथ साथ चलाते जाते हैं और इन फिर एंड में जो है लंबी दरमियान में लाइन खींच देंगे। तो ए एक्स मालूम हो गया, ए वाई मालूम हो गया, तो फार्मूले के लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए वो सारी की सारी हमें मालूम हो गई। तो चलिए फार्मूलाज लिख लेते हैं अब। तो फार्मूलाज लिखूँ तो इधर आ जाएगा x is equal to A X का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। काफ़ी बच्चे कह रहे होंगे सर यहाँ पे तो लिखा ही नहीं आपने, वी नो दैट, तो ना भी लिखो तो काम चल जाता है। मैं इसलिए नहीं लिख रहा ताकि आप लोगों को सीक्वेंस से आसानी से समझ में आए। तो ना भी लिखोगे काम चल जाएगा, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं होता, लेकिन ये स्टेटमेंट जो है ज़रूर लिख लीजिएगा आप। इसके बाद अगर इधर चलें तो अब इधर से y की वैल्यू मालूम होगी, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए y इज़ इक्वल टू आ, क्या आ जाएगा ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो इस तरह दोनों साथ साथ चलाते रहते हैं ताकि समझने में आसानी हो। तो ऊपर ए एक्स का डिटर्मिनेंट लेना है तो ये रहा ए एक्स, इसका डिटर्मिनेंट साथ साथ लेते जाते हैं। तो यहाँ पे हम डाल देंगे बार्स ऐसे, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री वन वन फाइव, ठीक है। और नीचे ए का डिटर्मिनेंट कितना है फोर, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे फोर, और इधर x था तो इधर x लिख लीजिए, ठीक है। इसी तरह आ, यहाँ पे भी चल लीजिए, तो यहाँ पे था y is equal to y का डिटर्मिनेंट कितना है टू थ्री सिक्स वन, ये मैट्रिक्स था तो इसको इस फॉर्म में लिख लिया, और नीचे a का डिटर्मिनेंट फोर था तो यहाँ पे भी फोर लिख लिया। इसके बाद अब हम इसको यानी कि डिटर्मिनेंट मालूम करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई करवाते हैं, तो थ्री फाइव के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस वन जो है वन के साथ हो जाएगा, और नीचे जो है डिवाइड बाय फोर आ जाएगा, ठीक है। और इधर जो है इधर भी ऐसे ही हो जाएगा, टू जो है वो वन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस सिक्स जो है वो थ्री के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, और नीचे आ जाएगा फोर, ठीक है। इसके बाद आगे अगर चलें तो अब इधर जो है इसको ऊपर कर लेते हैं, फाइव थ्री दा कितना होता है फिफ्टीन, और यहाँ पे माइनस वन वन दा वन, और नीचे डिवाइड बाय फोर आ जाएगा, ठीक है। और इधर चलें तो y इज़ इक्वल टू आ जाएगा टू वन ज़ा टू और सिक्स थ्री दा एटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा एटीन डिवाइड बाय four. Further आगे चलें तो x is equal to आ जाएगा फोर्टीन, पंद्रह में से एक गया तो फोर्टीन आ जाएगा और नीचे फोर, और यहाँ पे भी y is equal to minus sixteen divide by four, ठीक है। तो साथ साथ चलाते रहते हैं ताकि आपको आसानी हो। आ, तो x is equal to, अब ये कैंसिल होता है, टू टू द फोर और टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो seven divide by two further cancel नहीं हो सकता, तो यहाँ पे x is equal to आ गया सेवन डिवाइड बाई टू, और यहाँ पे y is equal to two two the four, two eight the sixteen, तो माइनस, बल्कि फर्दर हो सकता है ये टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, तो पीछे बच जाएगा ओनली माइनस फोर। तो y की वैल्यू जो है ये आ गई और x की वैल्यू जो है ये आ गई, ठीक है। इसके बाद आप दरमियान में या तो कोमा डालेंगे या सेंटर में एक लाइन खींच देंगे। तो अब हमें पता है कितनी लंबी लाइन खींचनी है, तो आप यहाँ पे इन दी एंड लाइन खींचना मत भूलिएगा। तो ये मैंने सीधी एक लाइन खींच दी। लाइन खींचने के बाद अब आप यहाँ पे कंक्लूजन लिख देंगे जो कि क्या है, so x is equal to seven divide by two and y is equal to minus four. तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है वो ख़त्म हो गया। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर थ्री जो है Cramer's rule से सॉल्व करें, तो इसे भी सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा Solution, और Solution लिखने के बाद आप यहाँ पे एक बार क्वेश्चन को दोबारा से लिख लीजिए। दोबारा से लिखूँ तो ये हो जाएगा four x plus two y is equal to eight, और इधर आ जाएगा three x minus y is equal to minus one, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हमें सबसे पहले फार्मूलाज पता होना चाहिए x और y के क्या हैं। x की वैल्यू मालूम करने का फार्मूला होता है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, और y का फार्मूला मालूम करने का क्या होता है, ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। बार बार लिख, लिखूंगा हर क्वेश्चन में तो आप लोगों को याद भी हो जाएगा। हमें सबसे पहले तो ए का मैट्रिक्स बनाना होगा और x की ज़रूरत नहीं है, b का मैट्रिक्स बनाना होगा। तो हम यहाँ पे लेट लिख लेते हैं और अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग एक मैट्रिक्स हम एक रख लेते हैं जो कि इनके कोफिशिएंट्स का हो जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा फोर टू थ्री माइनस वन, ठीक है। और दूसरा मैट्रिक्स जो है हम b का रख लेते हैं, तो वो कितना हो जाएगा एट माइनस वन। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, चेक करते हैं कि पॉसिबल है भी या नहीं इस x और y की वैल्यूज़ मालूम करना या Solution मालूम करना। तो उसके लिए a का डिटर्मिनेंट लेंगे तो हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो a का डिटर्मिनेंट लें तो इसको ऊपर कर लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पे लिख लेते हैं a का डिटर्मिनेंट, इधर भी कर लेते हैं, तो फोर टू थ्री माइनस वन ये ऐसे आ जाएगा। आगे चलें तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा, four into minus one minus three into two. Further आगे चलेंगे तो फोर वन ज़ा फोर प्लस माइनस माइनस और plus minus minus three two the सिक्स, तो is equal to minus ten आ जाएगा, which is not equal to zero, तो इट्स मीन ये नॉन सिंगुलर है। तो अब क्योंकि ये नॉन सिंगुलर है तो अब हम क्या करेंगे, अब हमें इसको आगे भी कंटिन्यू करना पड़ेगा, तो अब हमें ए एक्स और ए वाई की वैल्यूज़ मालूम करनी पड़ेगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे आ, मालूम कर लेते हैं, बल्कि यहाँ पे पहले स्टेटमेंट लिख लेते हैं, फिर भूल रहा था मैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली, Solution is possible, और उसके बाद जो है अब हम ए एक्स मालूम करेंगे, तो यहाँ पे ए एक्स लिख लेते हैं। ए एक्स जो है वो और ए एक्स किस मैट्रिक्स के इक्वल होगा वो अभी हम मालूम कर लेते हैं। पहले हम ऐसे ए एक्स और ए वाई जो है दोनों मैट्रिक्स की फॉर्म में लिख लेते हैं, ठीक है, ताकि एक साथ दोनों को लिख सकें, ठीक है। तो पहला मैट्रिक्स है, तो अब हम क्या करेंगे, ए के अंदर पहला कॉलम नहीं लिखेंगे, ठीक है, इसको नहीं लिखेंगे, तो फिर क्या लिखेंगे, टू और माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं टू और माइनस वन। अब ये दूसरा मैट्रिक्स है, ठीक है, तो इसके अंदर दूसरा कॉलम नहीं लिखेंगे, ए के अंदर जो मौजूद है तो ए के अंदर दूसरा कॉलम ये है, इसको नहीं लिखेंगे। फोर और थ्री है तो फोर और थ्री को लिख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ फोर और थ्री। अब जो खाली जगह बच गई है उसके अंदर हम क्या लिखेंगे, आ, जो मैट्रिक्स बी है, तो मैट्रिक्स बी अब आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा एट माइनस वन और इधर भी आ जाएगा एट माइनस वन, ठीक है। तो इस तरह से आपने ए एक्स और ए वाई के मैट्रिक्स मालूम कर लिए। अब हम फार्मूला माल यहाँ पे पुट कर देते हैं जो कि एक्स और वाई का मालूम करने का है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं नाउ, ठीक है, एक्स is या now we know that भी लिख सकते हैं, लेकिन वो लिखेंगे तो दो दो जगह लिखना पड़ेगा, ऐसे फंस जाएंगे आप लोग, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा जगह की कमी की वजह से। बस नाउ लिख दीजिए और उसके बाद x is equal to यहाँ पे इसका सॉरी फार्मूला लिखना है पहले, तो यहाँ पे आ जाएगा ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, इधर आ जाएगा हमारे पास y is equal to, ठीक है, यहाँ पे नाउ लिख लीजिए क्योंकि लाइन से अभी पार्टीशन हो जाएगी। Now y is equal to y किसके इक्वल आ जाएगा, ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। मैं ये साथ साथ इसलिए कर रहा हूँ, ऐसे गलत नहीं होता, ठीक है, आ, कि आप दोनों चीज़ें साथ साथ करते रहो, इस तरह जगह भी कम होती है और क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाता है। वरना इसको ऐसे भी कर सकते हैं आप कि पहले आप ए एक्स मालूम करने के बाद इधर एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे ऐसे नीचे तक, नीचे तक मालूम करने के बाद यहाँ पे ए वाई मालूम कर लो, फिर उसके बाद वाई की वैल्यू मालूम करेंगे नीचे तक, और फिर इन दी एंड एक्स और वाई के इकट्ठे लिख दो। ऐसे भी यानी वर्टिकली भी आप इसे सॉल्व कर सकते हो, लेकिन उससे काफ़ी लंबा पेज नीचे की तरफ चला जाता है, तो ऐसे बेहतर ये है कि जगह भी बच जाती है। तो फार्मूलाज हमने पुट लिख लिया, अब इसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर लेते हैं। वैल्यूज़ पुट करें तो एक्स जो है वो बराबर आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे ए एक्स किसके इक्वल है, इसके, तो इसको डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखें तो दो बार्स डालने के बाद eight two minus one minus one ऐसे आ जाएगा, और यहाँ पे ये बार बंद और नीचे ए का डिटर्मिनेंट कितना है माइनस टेन, तो यहाँ पे माइनस, ये आपको नज़र भी आ रहा होगा माइनस टेन है तो माइनस टेन लिख दिया। इसके बाद यहाँ पे चलते हैं Y का मालूम करने तो यहाँ पे y लिखने के बाद इधर डाल देते हैं हम ऐसे दो बार्स, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा four eight three minus one और ये बार, और नीचे आ जाएगा माइनस टेन, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो अब ये कितना आ जाएगा, इधर आ जाएगा x is equal to eight into minus one minus minus one into two और डिवाइड बाय नीचे माइनस टेन आ जाएगा। इधर अगर चलें तो y is equal to four into minus one minus three into eight divide by minus ten. Further नीचे चलाएं तो x is equal to eight one ज़ा एट, तो माइनस का एट आ जाएगा, प्लस माइनस माइनस, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस टू वन ज़ा टू और डिवाइड बाय माइनस टेन। इधर आ जाएगा y is equal to minus four और माइनस एट थ्री तो ट्वेंटी फोर होता है, तो twenty four divide by minus ten. Further आगे चलाएं तो x is equal to आ जाएगा माइनस सिक्स, ठीक है, डिवाइड बाय माइनस टेन, और इधर आ जाएगा y is equal to minus twenty eight divide by minus ten. Further आगे चलें तो अब कैंसिल होता है, आ, यहाँ पे टू फाइव ज़ा टेन और टू थ्री द सिक्स, तो x और माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो x is equal to हमारे पास आ गया थ्री डिवाइड बाय फाइव, ठीक है। और इधर चलें तो आ, यहाँ पे आ जाएगा माइनस माइनस से कैंसिल, टू फाइव ज़ा टेन और टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, तो फर्दर डिवाइड नहीं होता, तो y is equal to आ जाएगा फोर्टीन डिवाइड बाय फाइव। इसके बाद दरमियान में पार्टीशन की लाइन खींच देते हैं, तो ये मैंने नीचे लाइन खींच दी। लाइन खींचने के बाद इधर लिख देते हैं सो, ठीक है, x is equal to three divide by five and y is equal to fourteen divide by five. और उसके बाद ऊपर जाएंगे तो इसको हम मिटा देंगे, ये फार्मूला सिर्फ आपको याद रहे इसलिए हम लिख रहे हैं यहाँ पर। तो पार्ट नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इससे Cramer's rule से सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा Solution. Solution लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा से लिख लेते हैं, तो इधर आ जाएगा three x minus two y is equal to minus six, नीचे आ जाएगा five x minus two y is equal to minus ten. अब इसके बाद आप लोगों को सबसे पहले x और y की वैल्यूज़ फाइंड आउट करने के लिए फार्मूलाज पता होना चाहिए। तो x का फार्मूला होता है ax का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय a का डिटर्मिनेंट, y का फार्मूला होता है मालूम करने का ay का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय a का डिटर्मिनेंट, ठीक है। आ, तो अब हमें सबसे पहले एक, क्योंकि a matrix इसमें मौजूद है तो a matrix हम इसका नाम रखेंगे, ठीक है। तो दो मैट्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, एक हमें एक ही पड़ेगी तो ए मैट्रिक्स लिख लेते हैं जो कि कोफिशिएंट से बनेगा three five minus two minus two, ठीक है। उसके बाद अब हम बी मैट्रिक्स लिख लेते हैं, एक इसकी ज़रूरत पड़ेगी जो Equation की दूसरी साइड पे माइनस सिक्स और माइनस टेन, ठीक है। इसके बाद जो है अब हमें चेक करने के पॉसिबल भी है या नहीं है इसका Solution मालूम करना है। तो उसके लिए ए का डिटर्मिनेंट लेना होगा, तो यहाँ पे ए का डिटर्मिनेंट ले लेते हैं। तो ये three minus two five minus two और ये ऐसे। फर्दर आगे चलेंगे तो ये आ जाएगा three into minus two minus five into minus two, further three to the six तो माइनस सिक्स और प्लस फाइव टू the ten तो is equal to positive four आ जाएगा, जो कि नॉन सिंगुलर है। तो अब जो है यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली कि Solution इसका पॉसिबल है। अब पॉसिबल है तो अब हमें क्या मालूम होना चाहिए, अब हमें आ, यानी कि फार्मूले को अगर देखें तो ए एक्स और ए वाई इनकी वैल्यूज़ मालूम होनी चाहिए। तो यहाँ पे अब ए एक्स और ए वाई की वैल्यू मालूम कर लेते हैं। तो इधर लिख लेते हैं ए एक्स जो कि किसके मैट्रिक्स के बराबर होता है अभी मालूम करेंगे, और यहाँ पे लिख लेते हैं ए वाई जो कि किसके बराबर होगा अभी मालूम करेंगे, ठीक है। तो पहले ए एक्स है तो क्योंकि ये पहले है इसलिए मैट्रिक्स ए में पहला कॉलम जो है वो नहीं लिखेंगे, आप ऐसे ये चीज़ याद रख लें। तो क्या लिखेंगे, माइनस टू और माइनस टू दूसरा कॉलम, ठीक है। तो अब ये क्योंकि दूसरे नंबर पे है तो इसलिए इधर दूसरा कॉलम नहीं लिखेंगे, सिर्फ पहला लिखेंगे। तो पहला क्या है, थ्री और फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे आप थ्री और फाइव, अब दोनों खाली जगह हैं, इनको पूर करने के लिए हम मैट्रिक्स बी लिख लेते हैं जो कि क्या है, माइनस सिक्स और माइनस टेन, इधर भी लिख लेते हैं माइनस सिक्स और माइनस टेन। तो इस तरह से ए एक्स और ए वाई भी हमें मिल गया। अब हमें फार्मूला चाहिए होगा एक्स और वाई का मालूम करने के लिए, तो यहाँ पे अब हम नाउ लिख देते हैं और यहाँ पे फार्मूला लिख लेते हैं एक्स is equal to किसके आ जाएगा, ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। इधर चलें तो अब हमें क्या ए सॉरी वाई का मालूम करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले नाउ लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा वाई और y आने के बाद यहाँ पे आ जाएगा ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। साथ साथ चलेंगे तो आसान हो जाएगा। उसके बाद आगे अगर चलें तो ए एक्स किसके इक्वल है, तो यहाँ पे ए एक्स का मैट्रिक्स लिख देते हैं, सॉरी डिटर्मिनेंट मालूम कर रहे हैं तो दो बार्स डाल देते हैं। तो ए एक्स ये है तो इस मैट्रिक्स को लिख लेते हैं, तो minus six minus ten minus two minus two, ठीक है। और डिवाइड बाय डिटर्मिनेंट कितना निकला है ऊपर आप देख सकते हो फोर के, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए फोर, और ये एक्स के इक्वल है तो एक्स के इक्वल कर दिया, ठीक। इसी तरह y is equal to किसके आ जाएगा, वो आ जाएगा three minus six five minus ten और ये लाइन और नीचे आ जाएगा फोर, ठीक है। तो ये दोनों हो गए। इसके बाद जो है अब हम ऊपर डिटर्मिनेंट मालूम करें तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स, ठीक है, माइनस टू, फिर माइनस और यहाँ पे आ जाएगा माइनस टेन और फिर माइनस टू ऐसे, ठीक है। और डिवाइड बाय कितना आ जाएगा, फोर, ठीक है। तो यहाँ पे x था तो x लिख दो। इधर जो है कितना आ जाएगा, y is equal to three into minus ten minus फिर फाइव और ये माइनस सिक्स और डिवाइड बाय कितना आ जाएगा फोर। फर्दर आगे चलाएं तो ये कितना हो जाएगा six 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 to the twelve minus minus plus हो गया तो प्लस ट्वेल्व हो गया। उसके बाद ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टेन टू द ट्वेंटी, लेकिन बाहर माइनस है तो इसलिए माइनस हो जाएगा, यानी ये ऐसे हो जाएगा प्लस ट्वेंटी, ठीक है। अब क्योंकि बाहर माइनस है तो अंदर वाला साइन बदल जाएगा तो इसलिए माइनस ट्वेंटी आ जाएगा। तो इसलिए मैं डायरेक्टली माइनस, क्योंकि ये चीज़ें अब आप लोगों को आनी चाहिए तो थोड़ा जल्दी ऐसे ही होगा क्वेश्चन। उसके बाद यहाँ पे y इधर आ जाएगा माइनस थर्टी और माइनस माइनस प्लस इधर भी आ जाएगा थर्टी और नीचे आ जाएगा फोर हमारे पास, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो x जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा, अब बीस में से बारह गए तो आठ बच जाएंगे माइनस का, और यहाँ पे फोर, इधर जो है आप सेम नंबर है अपोजिट साइन के साथ तो ज़ीरो डिवाइड बाय फोर आ जाएगा। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू द एट, तो x हमारे पास आ जाएगा माइनस टू, ठीक है, और y हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है, क्योंकि ज़ीरो से मल्टीप्लाई डिवाइड जो भी हो वो ज़ीरो हो जाता है। तो इसके बाद जो है दरमियान में लाइन डालना आप मत भूलिएगा, ठीक है, ये कंपलसरी है, मैं भूल भी जाऊँ किसी क्वेश्चन में तो आप समझ लीजिएगा कि सर भूल गए, ठीक है। तो उसके बाद अब यहाँ पे आप लिख लेंगे so x is equal to minus two and y is equal to zero, ठीक है। तो इसके साथ ये क्वेश्चन खत्म हो गया। तो पार्ट नंबर फाइव आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे Cramer's rule से करें तो उसके लिए सबसे पहले तो Solution लिखा जाता है। तो इधर लिख लिया मैंने Solution. Solution लिखने के बाद आप क्वेश्चन को एक बार दोबारा से लिख लेते हैं तो इधर आ जाएगा three x minus two y is equal to four, उसके बाद आ जाएगा minus three x plus four y is equal to seven. अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हमें आ, यानी कि फार्मूलाज पता होना चाहिए जो कि किसके इक्वल है, x is equal to A x का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, और y बराबर होना चाहिए ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय। अब उसके लिए सबसे पहले इस मैट्रिक्स के नाम रखेंगे, तो नाम रखें तो यहाँ पे आ जाएगा लेट, ठीक है, ए मैट्रिक्स रख लेते हैं हम कोफिशिएंट्स का नाम three minus six minus two four, ठीक है, और बी मैट्रिक्स रख लेते हैं हम आखिरी दो डिजिट्स कांस्टेंट का फोर सेवन और एक क्लोज। इसके बाद हम चेक करेंगे कि इसका Solution पॉसिबल भी है या नहीं, तो उसके लिए ए डिटर्मिनेंट लेते हैं, तो यहाँ पे ए का डिटर्मिनेंट ले लिया, इधर भी ए का डिटर्मिनेंट ले लिया three minus two minus six and four. अब जो है इसको फर्दर क्रॉस मल्टीप्लाई करवाएंगे तो three fours minus into minus six into minus two, तो फर्दर आगे चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा four three the twelve minus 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 plus होता है तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस ट्वेल्व। फर्दर आगे चलेंगे तो ट्वेल्व प्लस माइनस माइनस तो माइनस ट्वेल्व, तो सेम नंबर अपोजिट साइन के साथ तो ज़ीरो। तो इट्स मीन ये सिंगुलर मैट्रिक्स है, इसका तो हम Solution नहीं मालूम कर सकते हैं, इसको नहीं सॉल्व कर सकते। तो लिख देते हैं यहाँ पर। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, Solution is not possible because A is a singular matrix, ठीक है। तो आप यहाँ पे भी लिख दीजिए सिंगुलर, ठीक है, तो पता चल जाएगा, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन जल्दी से खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर सिक्स आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे Cramer's rule से सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो लिखा जाएगा Solution, उसके बाद क्वेश्चन को दोबारा से लिखें तो four x plus y is equal to nine और नीचे आ जाएगा minus three x minus y is equal to minus five, ठीक है। ये दोनों मैट्रिक्स आ गए। इसके बाद अब हमें फार्मूलाज पता होना चाहिए, तो वो हमें पता है x की वैल्यू मालूम करने के लिए ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, और y की वैल्यू मालूम करने के लिए ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ये फार्मूला होता है, ठीक है। तो सबसे पहले इनके नाम रखेंगे क्योंकि ए मैट्रिक्स तो अभी मौजूद है नहीं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे लेट, लेट लिखने के बाद ए मैट्रिक्स नाम रख देते हैं इसका four minus three one minus one और ये ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद एक लास्ट कांस्टेंट नंबर्स जो हैं उसका बी नाम रख देते हैं और ये ब्रैकेट क्लोज। अब हम देखेंगे पॉसिबल भी है या नहीं है इसका Solution, ठीक है। तो उसके लिए ए का डिटर्मिनेंट लेना होगा, तो ए का डिटर्मिनेंट लेंगे तो ये हो जाएगा four one minus three minus one और ये क्लोज। तो फर्दर चलेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा four into minus one minus फिर माइनस थ्री और इंटू वन, तो ये हो जाएगा माइनस फोर वन ज़ा फोर और प्लस थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन। अब ये क्योंकि एक नॉन सिंगुलर है तो यहाँ पे लिख देते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर नॉन सिंगुलर लिख लिया। इसके बाद जो है स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली कि Solution पॉसिबल है। अब इसके बाद जो है ए एक्स और ए वाई मालूम करना है, तो ए एक्स मालूम करने के लिए यहाँ पे ए एक्स लिखने के बाद ऐसे मैट्रिक्स डाल लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद ए वाई मालूम करने के लिए यहाँ पे ए वाई लिखने के बाद एक मैट्रिक्स डाल लेते हैं, ठीक है। अब जो है पहले मैट्रिक्स में हम ए मैट्रिक्स का पहला कॉलम नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो ये अब आपको नज़र आ रहा होगा। तो दूसरा लिखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, दूसरा कौन सा है वन माइनस वन, तो इधर आ जाएगा वन माइनस वन। अब दूसरे मैट्रिक्स में ए मैट्रिक्स का दूसरा कॉलम नहीं लिखेंगे, पहला लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा फोर माइनस थ्री, तो यहाँ पे आ गया फोर माइनस थ्री। अब बाकी बची हुई जगह पे बी मैट्रिक्स लिख देंगे तो इधर आ जाएगा नाइन माइनस फाइव और इधर भी आ जाएगा नाइन माइनस फाइव, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स आ गए। अब हमें फार्मूलाज लिखने हैं, तो यहाँ पे आप लिखिए नाउ, ठीक है। तो फार्मूला क्या होता है, x is equal to A x का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, इधर लिख लीजिए आप अगेन से नाउ, और यहाँ पे भी लिख लेंगे y is equal to A y का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलें तो अब वैल्यूज़ पुट होंगी, वैल्यूज़ पुट हों तो इधर आ जाएगा ए एक्स का डिटर्मिनेंट मालूम करना है तो यहाँ पे हम ए एक्स का डिटर्मिनेंट मालूम कर लेते हैं। तो क्या है nine one minus five minus one, ठीक है। नीचे एक ए का डिटर्मिनेंट माइनस वन था, ठीक है, ऊपर नज़र आ रहा है आपको तो माइनस वन लिख लिया, और यहाँ पे एक्स था तो एक्स लिख लेते हैं। इसी तरह इधर हम वाई के हिसाब से करेंगे तो वाई लिख लेते हैं, इधर जो है आ जाएगा four nine minus three minus five और ये ऐसे नीचे माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। फर्दर अब इसको आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा nine into minus one minus minus five into one और नीचे जो है कितना आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। इधर चलेंगे तो y is equal to four into minus five minus minus three और नाइन डिवाइड बाय आ जाएगा माइनस वन। अब हम आगे इसी तरह चलते रहेंगे तो x is equal to हो जाएगा minus nine plus five divide by minus one, इधर आ जाएगा माइनस फोर फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी तो माइनस ट्वेंटी और minus minus plus nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन तो यहाँ पे आ जाएगा twenty seven divide by minus one. Further इसको आगे चलाएंगे तो x is equal to यहाँ पे आ जाएगा minus four divide by minus one, इधर आ जाएगा y is equal to seven divide by minus one, ठीक है। तो ये हो जाएगा in the end x is equal to minus minus से कैंसिल, तो पीछे फोर बच जाएगा, वन लिखते नहीं है, और y यहाँ पे बन जाएगा, आ, नीचे वन लिखते नहीं है तो माइनस रह जाएगा तो माइनस सेवन, ठीक है। तो दरमियान में एक सेंटर में लाइन डाल देते हैं। तो ये मैंने सेंटर में एक पार्टीशन भी कर दी ताकि ये दोनों अलग अलग रहें। उसके बाद जो है यहाँ पे आप लिख लीजिए सो, ठीक है। सो लिखने के बाद x is equal to four and y is equal to minus seven. तो इसके साथ ही क्वेश्चन ख़त्म हुआ। ऊपर जो है इसको मिटा देते हैं फार्मूलाज को। तो पार्ट नंबर सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसे Cramer's rule के अकॉर्डिंग करें तो सबसे पहले लिखा जाएगा Solution. Solution लिखने के बाद आप एक बार क्वेश्चन को दोबारा लिखते हैं तो इधर लिख लीजिए आप क्वेश्चन को, तो two x minus two y is equal to four, इधर आ जाएगा minus five x minus two y is equal to minus ten, ठीक है। तो x का मालूम करने का फार्मूला होता है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, और y का मालूम करने का होता है ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। अब तो याद हो भी चुका होगा। खैर अब इसका नाम रखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ए, ए नाम रखें तो ये हो जाएगा two minus five minus two minus two, ठीक है। और उसके बाद लास्ट हमें चाहिए तो इसका नाम रख लेते हैं, इसका नाम आ जाएगा फोर माइनस टेन और ये ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद अब हम चेक करेंगे इसका Solution लिया जा सकता है या नहीं। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे ए का डिटर्मिनेंट और इधर भी मालूम कर लेंगे two minus two minus five minus two और ये क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो two into minus two minus, I hope ये आता होगा इसलिए जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, एक्सरसाइज लंबी है। तो माइनस फोर आ जाएगा और यहाँ पर माइनस माइनस प्लस और फिर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो या फिर ऐसे भी कर लेते हैं, एक स्टेप डाल देता हूँ। यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव टेन और फर्दर आगे चलेंगे तो minus four minus ten is equal to minus fourteen आ जाएगा, जो कि नॉन सिंगुलर है तो आप यहाँ पे नॉन सिंगुलर लिख लीजिए और साथ में स्टेटमेंट भी इधर लिख लेते हैं, इसको ऊपर करते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली। स्टेटमेंट लिखने के बाद ए एक्स और ए वाई मालूम करना है, तो सबसे पहले ए एक्स मालूम करते हैं। तो ए एक्स मालूम करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक मैट्रिक्स, ठीक है, और ए वाई मालूम करेंगे तो यहाँ पे भी आ जाएगा एक मैट्रिक्स, ठीक है। अब पहले मैट्रिक्स में पहला कॉलम नहीं लिखेंगे, ठीक है, तो ये यानी कि नहीं लिखेंगे, अब नज़र आ रहा होगा। दूसरा लिखेंगे तो दूसरा कौन सा है, माइनस टू और माइनस टू, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस टू और माइनस टू। अब दूसरे मैट्रिक्स के अंदर दूसरा कॉलम नहीं लिखेंगे तो अब ये नहीं लिखेंगे, ये लिख लेंगे तो टू माइनस फाइव आ जाएगा, तो टू माइनस फाइव। इसके बाद जो है बची हुई जगह पे फोर बी का मैट्रिक्स आ जाएगा, तो फोर माइनस टेन इधर भी आ जाएगा, फोर माइनस टेन इधर भी आ जाएगा, ठीक है। तो ए एक्स ए वाई भी मालूम हो गया। अब फार्मूला इजीली पुट कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे एक्स इज इक्वल टू, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, यहाँ पे आ जाएगा y is equal to A Y का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। उसके बाद वैल्यूज पुट करेंगे तो इधर आ जाएगा, सॉरी डिटर्मिनेंट लेना है तो इधर ए एक्स कितना है, four minus two minus ten और यहाँ पे माइनस टू, ठीक है, ये आ जाएगा। नीचे ए का डिटर्मिनेंट माइनस फोर्टीन निकाला था, ऊपर नज़र भी आ रहा है तो माइनस फोर्टीन लिख लिया। इधर अगर चलेंगे तो यहाँ पे अब आप लिख लेंगे y और यहाँ पे आ जाएगा आपके पास two four minus five minus ten और ये ऐसे नीचे आ जाएगा माइनस फोर्टीन। फर्दर अब इनको आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा x is equal to four into minus two minus minus ten into minus two और यहाँ पे डिवाइड बाय आ जाएगा माइनस फोर्टीन। इधर चलेंगे तो y is equal to two into minus ten minus minus five into four और divide by minus fourteen. Further आगे चलाएं तो x is equal to four to the eight तो minus eight, minus minus plus और फिर प्लस माइनस माइनस तो माइनस टेन टू द ट्वेंटी और नीचे डिवाइड बाय माइनस फोर्टीन। इधर अगर चलें तो y is equal to minus twenty और माइनस माइनस प्लस तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, तो नीचे आ जाएगा माइनस फोर्टीन। फर्दर इसको आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा x is equal to minus twenty eight divide by minus fourteen, ठीक है, और इधर आ जाएगा y is equal to zero divide by minus fourteen.
अब ये हो जाएगा माइनस माइनस से कैंसिल, फोर्टीन टू the twenty eight होता है, तो x is equal to two, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा y is equal to zero. दरमियान में पार्टीशन करनी है, तो ये मैंने एक स्ट्रेट लाइन डाल दी, ठीक है। x और y की वैल्यू आपको मालूम हो गई। अब आप यहाँ पे लिखेंगे so x is equal to two and y is equal to zero, ठीक है। तो पार्ट नंबर एट आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे भी सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले Solution लिखा, उसके बाद क्वेश्चन को दोबारा से उतारें तो यहाँ पे आ जाएगा three x minus four y is equal to four, नीचे आ जाएगा x plus two y is equal to eight, ठीक है। तो x मालूम करने का फार्मूला है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, y का फार्मूला है ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। इसके बाद आगे अगर चलें तो अब इनके नाम रख लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा लेट और ए बराबर आ जाएगा हमारे पास मैट्रिक्स थ्री वन माइनस फोर टू, और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास b is equal to four और एट, ठीक है। और नीचे अगर चलेंगे तो अब हम आ, ए का डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे कि इसका लिया भी जा सकता है या नहीं, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री माइनस फोर वन टू, और फर्दर इसको आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा three into two minus one into minus four, तो three to the six plus four is equal to ten, तो जो कि नॉन सिंगुलर है तो आप यहाँ पे नॉन सिंगुलर लिख देंगे। इसके बाद जो है यहाँ Equation, सॉरी Equation का स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी। स्टेटमेंट लिखने के बाद ए एक्स मालूम करेंगे तो यहाँ पे ए एक्स का मैट्रिक्स बना लेते हैं और इधर जो है ए वाई का मैट्रिक्स बना लेते हैं, ठीक है। तो ए पहले के अंदर पहला कॉलम नहीं लिखते, ठीक है, तो आप कौन सा कॉलम लिखेंगे, ये वाला माइनस फोर और टू। दूसरे के अंदर दूसरा कॉलम नहीं लिखते तो कौन सा लिखेंगे, थ्री और वन, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री और वन, ठीक है। तो अब जो है आ, इसकी जगह बी मैट्रिक्स लिख दीजिए फोर और एट, इधर भी फोर और एट, ठीक है। तो अब हम फार्मूला लिख लेंगे यहाँ पे, तो x is equal to बराबर होता है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, y बराबर होता है ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो अब इसके बाद जो है इसमें वैल्यूज़ पुट कर देंगे, ठीक है। तो वैल्यूज़ पुट करें तो आ, यहाँ पे हम लिख लेंगे फोर माइनस फोर, इधर नाउन मैं लिखना भूल गया, इधर और इधर लिख लीजिएगा, ठीक है। तो मेन मकसद तो Concept समझाना है, तरीका भी आपको आ ही गया। फोर माइनस फोर एट टू और ये ऐसे, ठीक है। और नीचे ए का डिटर्मिनेंट लेना है तो वो कितना है टेन, ऊपर नज़र आ रहा होगा आपको। और यहाँ पे एक्स लिख लीजिए और यहाँ पे वाई लिख लीजिए और यहाँ पे ये आ जाएगा थ्री फोर वन एट और ये ऐसे और डिवाइड बाय टेन। फर्दर इसको आगे चलाएंगे तो ये हो जाएगा x is equal to four into two minus eight into minus four और डिवाइड बाय नीचे आ गया टेन। इधर चलेंगे तो y is equal to three into eight minus one into four और डिवाइड बाय टेन। फर्दर आगे चलेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा four to the eight plus eight four ज़ा थर्टी टू और डिवाइड बाय टेन। इधर चलें तो eight three the twenty four minus four divide by ten. इधर चलें तो x is equal to forty divide by ten. इधर चलें तो y is equal to twenty divide by ten. Further ten one ज़ा टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी, टेन वन ज़ा टेन, टेन टू द ट्वेंटी। तो x is equal to four and y is equal to two. तो यहाँ पे इसके बाद पार्टीशन कर लेते हैं। तो ये मैंने पार्टीशन कर ली। इसके बाद जो है यहाँ पे लिख लेंगे so x is equal to four and y is equal to two. ये मार्कर से बेशक लिख दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। अब इस क्वेश्चन नंबर टू को हम Cramer's rule से सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब आप लोगों के सम-, दिमाग में सवाल पैदा हो सकता है सर ये पहले से Equation बनी हुई है, तो आ, यानी कि वीडियो में पीछे जो है जब Inversion Method से ये क्वेश्चन मैंने किया था तो आप लोगों को ये सब कुछ मैंने बताया था कि ये कैसे Equation जो है दोनों हासिल हुई हैं। इसलिए अगर आपको ये नहीं आती तो वीडियो में पीछे जाइए और क्वेश्चन नंबर टू को Inversion Method से जब आप समझेंगे तो ये सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अब यहाँ क्योंकि मैं Cramer's rule के तहत ये क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहा हूँ, ठीक है। अब आप लोगों को ये माइंड में रखना है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर लिखा होता है क्रैमर से करो या Inversion से करो। तो जैसे अगर क्रैमर से लिखा हुआ है तो अब मैं क्या करूँगा, इसको क्रैमर के थ्रू कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है कि बाय क्रैमर या बाय Inversion, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर ही जब बता दिया तो आप डायरेक्टली उस क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे तो आपका काम पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि क्वेश्चन पढ़ के ये स्टेटमेंट्स देख के आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, लेंथ विड्थ, ठीक है। और इन दी एंड दो equations को अरेंज करके यहाँ पे हमने ये equations हासिल कर ली थी। अब इसको हम Cramer's rule के अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं। तो Cramer's rule के अकॉर्डिंग सॉल्व करें तो Cramer's rule में हमें आ, यानी कि ए और बी दो मैट्रिक्स चाहिए होते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें आ, एक्स जो है हमारा किसके इक्वल होता है, वो होता है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, और वाई जो होता है वो, खैर अब आप लोगों को ये याद हो चुका होगा इसलिए लिखता नहीं हूँ मैं, इसको यहाँ से ही सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। आ, तो यहाँ पे अब आप लिखेंगे आ, यानी कि लेट, लेट किसके करेंगे, ए इक्वल रख लेंगे इनके कॉफिशिएंट के, तो माइनस फोर वन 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 और ये ब्रैकेट क्लोज। इधर जो है आप बी मैट्रिक्स लिख लेंगे, बी जो है किसके इक्वल आ जाएगा ज़ीरो और सेवेंटी फाइव के, और ये यहाँ पे क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो आपने इनको किस में बदल दिया, जो जो मैट्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी उसमें बदल दिया। अब उसमें बदलने के बाद अब आप क्या करेंगे, चेक करेंगे कि इसका Solution जो है पॉसिबल भी है या नहीं है। बल्कि इसमें तो पॉसिबल वाला हिसाब किताब है ही नहीं, तो इसमें हम डायरेक्टली जो है ए का डिटर्मिनेंट मालूम कर लेते हैं, क्योंकि जितने भी यानी कि क्वेश्चंस है टू थ्री फोर फाइव सिक्स इन सब में ही पॉसिबल होगा Solution, ठीक है। अगर पॉसिबल चेक करना होता तो वो क्वेश्चन में लिखता इफ़ पॉसिबल। तो इसका डिटर्मिनेंट मालूम करेंगे तो ए का यहाँ पे आ जाएगा minus four one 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 और ये यहाँ पे ऐसे क्लोज हो गई लाइन से। उसके बाद minus four into one minus one into one, उसके बाद आ जाएगा माइनस फोर माइनस वन और इज इक्वल टू कितना आ जाएगा माइनस फाइव। अब ये नॉन सिंगुलर है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं नॉन सिंगुलर और इसके बाद जो है अब हमें आ, क्या मालूम करना है, अब हमें ए एक्स मालूम करना है, ठीक है। फार्मूला तो याद हो चुका होगा अभी आपको। तो यहाँ पे आप ए एक्स मालूम करने के लिए नाउ लिख दें और नाउ लिखने के बाद यहाँ पे लिखे ए एक्स, ए एक्स अब हम कैसे मालूम करेंगे, इधर भी ऐसे एक ब्रैकेट्स डाल देते हैं और यहाँ पे ए वाई मालूम कर लेंगे, तो इधर भी ऐसे ब्रैकेट्स डाल देते हैं, ठीक है। ब्रैकेट्स डालने के बाद पहले मैट्रिक्स में हम आ, ये वाला कॉलम नहीं लिखते, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा वन वन और दूसरे मैट दूसरे मैट्रिक्स में हम आ, यानी ये वाला कॉलम नहीं लिखते तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस फोर वन, तो इधर आ जाएगा माइनस फोर वन। अब जो है इधर बाकी बची हुई जगह पे क्या लिखेंगे, वो हम ये बी मैट्रिक्स लिख लेंगे, ठीक है। तो इधर भी आ जाएगा ज़ीरो सेवेंटी फाइव और इधर भी आ जाएगा ज़ीरो सेवेंटी फाइव, तो ए एक्स भी हो गया और बी एक्स भी हो गया। अब जो है हम इधर फार्मूला पुट कर लेंगे, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो we know that, या फिर डायरेक्टली जो है आप ऐसे लिख लो A X is equal to A X का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। उसके बाद y is equal to A Y का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो इनका डिटर्मिनेंट मालूम करो तो यहाँ पे ऐसे आ जाएगा ज़ीरो वन सेवेंटी फाइव वन और ये ब्रैकेट सॉरी इधर बार आ जाएगी और इधर ए मैट ए का जो डिटर्मिनेंट है माइनस फाइव के था तो यहाँ पे माइनस फाइव आ गया और ये एक्स के इक्वल था। इसके बाद y जो है इक्वल किसके आया, वो आया minus four zero one seventy five और यहाँ पे ये बार आ गई और नीचे आ जाएगा हमारे पास माइनस फाइव। फर्दर आगे चलें तो x is equal to अब आ जाएगा ज़ीरो वन के साथ माइनस सेवेंटी फाइव जो है वो और यहाँ पे आ जाएगा वन फाइव लिख दिया। इधर चले तो y is equal to minus four seventy five और यहाँ पे आ जाएगा माइनस और यहाँ पे आ जाएगा वन इंटू ज़ीरो और नीचे आ जाएगा हमारे पास माइनस फाइव। फर्दर आगे चले तो x is equal to zero से वन मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो हो जाएगा और इधर आ जाएगा minus seventy five divide by minus five और इधर आ जाएगा y is equal to seventy five को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैलकुलेटर चाहिए, तो ये आ गया हमारा कैलकुलेटर और सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई फोर इज़ इक्वल आ जाएगा थ्री हंड्रेड। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए माइनस थ्री हंड्रेड और ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे माइनस ज़ीरो आ जाएगा, वो लिखो या ना लिखो फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद नीचे माइनस फाइव है तो नीचे माइनस फाइव लिख लिया। फर्दर आगे चले तो माइनस माइनस से कैंसिल, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, टू, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव तो फिफ्टीन आ जाएगा। इधर चलें तो माइनस माइनस से कैंसिल, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो x हमारे पास आ, कितना आया, वो हमारे पास आया फिफ्टीन और y हमारे पास कितना आया, y हमारे पास आया सिक्सटी, ठीक है। और दरमियान में इनके लाइन खींच देंगे हम, ठीक है, ताकि इन दोनों के दरमियान फ़र्क रहे। तो ये मैंने एक स्ट्रेट लाइन खींच दी। लाइन खींचने के बाद इधर लिख लेंगे सो, सो लिखने के बाद x is equal to fifteen and y is equal to sixty. और सिक्सटी लिखने के बाद आप जो है, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में हमसे पूछा गया find find the dimension of rectangle, ठीक है। तो आपने डायमेंशंस मालूम करनी है। डायमेंशन x जो है वो लेंथ को मेरे ख्याल से रिप्रेजेंट कर रहा है, आ, x जो है नो विड्थ को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे विड्थ ऑफ रेक्टेंगल। तो विड्थ ऑफ रेक्टेंगल को x से रिप्रेजेंट किया है तो x आ जाएगा और यहाँ पे फिफ्टीन और सेंटीमीटर में पैमाइशें शो की गई हैं तो आप सेंटीमीटर लिख दीजिए। इसके बाद विड्थ के बाद जो है लेंथ का जिक्र किया गया तो यहाँ पे लिख दें लेंथ ऑफ रेक्टेंगल। तो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल को y से रिप्रेजेंट किया गया तो यहाँ पे आ जाएगा 60 सेंटीमीटर। तो ये लिखना ज़रूर है, अगर मैंने इन्वर्जन में लिखना भूल गया हूँ, मुझे याद नहीं है, तो ये ज़रूर लिख लीजिएगा, ठीक है, ये बेहतर रहेगा क्योंकि क्वेश्चन जो पूछा गया वो तो हमने यानी अच्छे से बताना है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन जो है आप लोगों को समझ में आया होगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है अब मैं Cramer's rule के अकॉर्डिंग सॉल्व करूंगा। तो इसे भी सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को समझेंगे। समझने के बाद आ, ये स्टेटमेंट्स लिखने के बाद ये सारी चीज़ें इन दी एंड आप फिर क्या दो Equation हासिल करेंगे, ठीक है। और ये दो Equation आ गई। इसके बाद आपको Cramer's rule के अकॉर्डिंग जो है मैट्रिक्स बनाकर इसे सॉल्व कर देना है। जिन जिन स्टूडेंट्स को आ, ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही, वीडियो में पीछे जाइए और यही क्वेश्चन जब Inversion Method से समझाया था तो वहाँ पर ये सब चीज़ें मैंने डिस्कस की थी, तो वहाँ जाकर समझ लीजिए, ठीक है। तो अब मैं Cramer's rule के अकॉर्डिंग इससे आगे सॉल्व कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। तो इससे आगे सॉल्व करने के लिए हमें आ, क्या चाहिए, हमें आ, दो मैट्रिक्स चाहिए ए और बी। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं मैट्रिक्स ए, ठीक है, लेट लिखना है सबसे पहले, तो यहाँ पे लेट कर लेते हैं, ठीक है। और हमें ए मैट्रिक्स चाहिए जो कि इनके कोफिशिएंट से बन जाएगा वन माइनस वन वन वन। और हमें एक मैट्रिक्स बी चाहिए जो कि कांस्टेंट नंबर से हासिल कर लेते हैं थ्री पॉइंट फाइव और थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये ए बी आ गया। इसके बाद जो है हम इसका ए का डिटर्मिनेंट मालूम करते हैं, क्योंकि फार्मूला जो होता है वो क्या होता है, x is equal to A x का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का determinant, y is equal to A y का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो ए का डिटर्मिनेंट चाहिए तो यहाँ पे ए का डिटर्मिनेंट मालूम कर लेते हैं। तो यहाँ पे ए के आसपास ऐसे बार्स डाल दो, मैट्रिक्स के आसपास भी हम बार्स डाल देंगे और फर्दर चलेंगे तो one into one minus one into minus one और ये हो जाएगा one plus one is equal to two, ठीक है। तो ये नॉन सिंगुलर हुआ, तो हम यहाँ पे स्टेटमेंट नहीं लिखेंगे क्योंकि Solution इज़ पॉसिबल, क्योंकि ऊपर उसने क्वेश्चन में कोई ऐसा जिक्र नहीं किया, ठीक है। तो Solution इसका पॉसिबल ही होगा। आप डायरेक्टली जो है Cramer's rule के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आप ए एक्स मालूम करेंगे। अब हम क्योंकि डिटर्मिनेंट तो हमने मालूम कर लिया, तो ए एक्स मालूम करने के लिए यहाँ पे अगेन से हम क्या करेंगे, नाउ, ठीक है, और यहाँ पे लिख लेते हैं, शुरू करते हैं ए एक्स इज इक्वल टू, यहाँ पे एक मैट्रिक्स डाल लेते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं A Y is equal to एक मैट्रिक्स यहाँ पे डाल लेते हैं। तो पहले में जो है आ, यहाँ पर आपको नजर आएगा, पहले में पहला कॉलम नहीं लिखते, दूसरा लिखते हैं। तो दूसरा इधर क्या है, वन माइनस वन और वन, और दूसरे मैट्रिक्स ए वाई में जो है दूसरा कॉलम नहीं लिखते, पहला लिखते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा वन वन, ठीक है। तो इधर पहला लिख देते हैं वन वन। जो बाकी जगह बच गई इसके अंदर जो है बी मैट्रिक्स लिख देते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, और इधर आ जाएगा थर्टी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, और इधर भी आ जाएगा three point five, thirty three point five. अब ये लिखने के बाद अब हम जो है फार्मूला लिख लेते हैं। तो फार्मूला क्या है हमारा, x is equal to किसके है, ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। Y किसके इक्वल है, तो y इक्वल है ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। फर्दर आगे चलें तो वैल्यूज पुट करनी होगी हमें, आ, तो ए एक्स किसके इक्वल है, यहाँ से आप देख सकते हो, आ, three point five minus one, thirty three point five और प्लस वन, और ये ऐसे बार खींच दो, नीचे जो है डिटर्मिनेंट टू आया था ऊपर देख भी सकते हो, और यहाँ पे x लिख दो। इसी तरह इधर जो है y लिख दो, ए वाई जो है कितना है, ए वाई है one, three point five, one, thirty three point five, और ये ऐसे लाइन खींच दी, नीचे जो है टू आ जाएगा। फर्दर हम आगे चलें तो इधर आ जाएगा अब थ्री पॉइंट फाइव और इसको मल्टीप्लाई करवा देंगे वन के साथ, फिर माइनस, और इधर आ जाएगा थर्टी थ्री पॉइंट फाइव और इसको करवा देंगे माइनस वन के साथ, ठीक है। और नीचे इसके टू है तो यहाँ पे टू लिख दीजिए, इधर x सेम ऐसे ही y के साथ one into thirty three point five minus फिर वन इंटू थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है, और नीचे जो है वो टू आ जाएगा। इस साइड पे दोबारा आए तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव वन ज़ा थ्री पॉइंट फाइव और ये माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस और Thirty three point five one के साथ मल्टीप्लाई होगा तो थर्टी थ्री पॉइंट फाइव ही आ जाएगा। और नीचे टू है तो यहाँ पे टू लिख दो, इधर एक्स चल रहा है, इधर भी करें तो इधर आ जाएगा thirty three point five one के साथ मल्टीप्लाई होके, उसके बाद इधर आ जाएगा माइनस थ्री पॉइंट फाइव और नीचे जो है टू आ जाएगा। ठीक इसी तरह आगे बढ़ते रहें, आगे चलेंगे तो अब ये दोनों ऐड हो रहे हैं तो थर्टी थ्री में अगर थ्री ऐड कर देंगे तो thirty four, thirty five, thirty six और point five, point five, thirty seven हो जाएगा। तो इधर आ जाएगा thirty seven divide by two और दूसरी साइड पे चलेंगे तो y is equal to, अब थर्टी थ्री पॉइंट फाइव में से थ्री पॉइंट फाइव निकाल देंगे तो पूरा थर्टी बच जाएगा, ठीक है, और पॉजिटिव बचेगा क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू बड़ी है, और डिवाइड बाय टू। अब इसके बाद ये तो इससे कैंसिल हो नहीं सकता, ठीक है, तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं और इधर इसको कैंसिल करें तो टू वन ज़ा टू और टू फाइव ज़ा टेन, तो y is equal to हमारे पास आ गया फिफ्टीन। तो x और y की वैल्यूज़ आ गई। इसके बाद स्ट्रेट लाइन खींच दो, तो ये मैंने स्ट्रेट लाइन खींच दी। इसके बाद जो है आप यहाँ पे लिख सकते हैं सो, ठीक है, so x is equal to thirty five divide by two and y is equal to fifteen, ठीक है। अब ये किस चीज़ को शो कर रहे हैं, x show कर रहा है लेंथ ऑफ रेक्टेंगल को, तो यहाँ पे लिख देते हैं लेंथ ऑफ रेक्टेंगल और विड्थ ऑफ रेक्टेंगल जो कि अब नजर आ रहा होगा। तो ये दोनों लेंथ को x से रिप्रेजेंट किया था और विड्थ को y से रिप्रेजेंट किया था, तो x जो है वो thirty seven divide by two answer आया है और y जो है वो फिफ्टीन आया है। यूनिट इसका क्या है, यूनिट देखें तो थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर था, तो यहाँ पे आप सेंटीमीटर डाल दीजिए, ठीक है। तो इस तरह ये आपसे जो चीज़ पूछी गई थी वो आपने मालूम कर ली। I hope ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा और ये फार्मूले यहाँ से मिटा देते हैं। तो आसान सा था, इसमें भी मैं यही कहूँगा कि यहाँ से जो है Cramer's rule को आपने शुरू करना है, बाकी सब Inversion Method वाला ही ऊपर सिस्टम Equation बनाने तक। तो चलिए फोर्थ की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है और उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा। ये सारा प्रोसीजर जो है कैसे आया ये भी आप लोगों को पता चल चुका होगा वीडियो में पीछे Inversion Method से जब ये क्वेश्चन किया था। तो उम्मीद करता हूं कि आप ये क्वेश्चंस बनाना सीख चुके होंगे। इससे आगे जो है Cramer's rule के अकॉर्डिंग जो है क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो इससे आगे सॉल्व करो तो यहाँ पर दो मैट्रिक्स चाहिए हमें, ठीक है। तो एक का नाम ए रख लेते हैं और उसको लिख देते हैं यहाँ पे minus two two one one और दूसरे का नाम हम बी रख देते हैं जो कि कांस्टेंट नंबर से हासिल होगा माइनस सिक्सटीन और वन एटी, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे ये ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। इसके बाद अब हमें ए का डिटर्मिनेंट मालूम करना है, तो यहाँ पे भी ऐसे डाल दीजिए और यहाँ पे भी माइनस टू टू वन वन और ये ऐसे बार डाल दीजिए। तो इसको आगे चलाएं तो ये कितना हो जाएगा, माइनस टू को वन के साथ माइनस फिर टू को वन के साथ, तो ये आ जाएगा minus two minus two is equal to minus four, ठीक है। तो अब ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो अब जो है इसका Solution मालूम किया जा सकता है। Cramer's rule के ज़रिए मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले ए एक्स मालूम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिख लीजिए now और इधर आ जाएगा हमारा ए एक्स, ए एक्स जो है वो यहाँ पे ऐसे एक मैट्रिक्स डाल लेते हैं और ए वाई जो है वो मालूम करने के लिए यहाँ पर भी एक मैट्रिक्स डाल लेते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर वैल्यूज़ पुट करें तो पहले मैट्रिक्स में पहला कॉलम नहीं लिखते, तो ए के पहला कॉलम ये है, इसको नहीं लिखेंगे, वन वन को लिख लेंगे, तो इधर डाल दिया हमने वन वन और इसके अंदर जो है आ, इसके अंदर जो है दूसरा कॉलम नहीं लिखेंगे तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस टू और टू, ठीक है। बाकी जो जगह बच गई उसके अंदर सिक्सटीन और वन एटी, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्सटीन और यहाँ पे वन एटी और यहाँ पे भी आ जाएगा माइनस सिक्सटीन और वन एटी। तो ए एक्स ए वाई मालूम हो गया। इसके बाद अब हम फार्मूला लिख लेंगे यहाँ पर, तो x is equal to बराबर होता है ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट, y बराबर होता है यहाँ पे ए वाई का डिटर्मिनेंट और ए का डिटर्मिनेंट, ठीक है। एक्स वाई दोनों हो गए। अब इधर अगर वैल्यूज पुट करें तो ए एक्स है माइनस सिक्सटीन, वन एटी, इधर आ जाएगा वन एंड वन, ठीक है। और नीचे ए का डिटर्मिनेंट माइनस फोर है तो माइनस फोर लिख दिया, और इधर एक्स चल रहा है तो एक्स लिख दिया। इधर y is equal to किसके आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे पास माइनस टू और minus sixteen, two and one eighty, और ये ऐसे, और यहाँ पे माइनस फोर आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों जगह साथ साथ हो गया। अब इसका डिटर्मिनेंट मालूम करें तो माइनस सिक्सटीन को वन के साथ, फिर माइनस वन एटी को फिर वन के साथ, और डिवाइड बाय माइनस फोर, इधर x है तो x डाल दिया, इधर y की तरफ चलें तो माइनस टू वन एटी और यहाँ पे माइनस टू और इधर आ जाएगा माइनस सिक्सटीन, ठीक है, और ये divide by minus four. Further आगे चलें तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटीन और ये हो जाएगा minus one eighty divide by minus four, और यहाँ पे x था और यहाँ पे आ जाएगा y is equal to one eighty को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये आ गया कैलकुलेटर। यहाँ पे लिखते हैं वन एटी मल्टीप्लाई टू, तो मेरे पास आ जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी, तो माइनस का थ्री हंड्रेड सिक्सटी आएगा तो माइनस का थ्री हंड्रेड सिक्सटी, उसके बाद प्लस सिक्सटीन टू the thirty two होता है तो ये लिख लिया और यहाँ पे आ गया माइनस फोर, ठीक है। अब हमें दोबारा से कैलकुलेटर पहले इस हिस्से को पूरा कर लेते हैं। Y is equal to three sixty में से थर्टी टू निकाल दो तो माइनस थर्टी टू, तो ये हमारे पास थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट बच जाएगा, माइनस की वैल्यू बड़ी है तो माइनस का three hundred twenty eight divide by minus four आ जाएगा, ठीक है। इसको इससे कैंसिल कर देते हैं। अब थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट को फोर पे डिवाइड कर सकते हैं हम, तो डिवाइड बाय फोर करके देखें अगर हम तो एटी टू आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से y की वैल्यू तो हमने मालूम कर ली एटी टू। अब इसकी तरफ आ जाते हैं तो कैलकुलेटर को इधर शिफ्ट कर देते हैं, तो वन एटी के अंदर सिक्सटीन ऐड करेंगे तो ये तो ज़ुबानी भी हो सकता है, तो माइनस वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स आ जाएगा और माइनस फोर आ जाएगा, ये इससे कैंसिल हो गया। और आगे अगर चलें तो 196 को 4 पे डिवाइड डायरेक्टली करके देख लेते हैं, 196 डिवाइड बाय 4 तो ये आ जाएगा 49, ठीक है। तो एग्जैक्टली पूरा आ गया, तो यहाँ पे आ जाएगा x is equal to 49। तो ये x और y की दोनों वैल्यूज़ मालूम हो चुकी। इसके बाद स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी होगी हमें, तो इधर जो है स्ट्रेट लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी। ड्रॉ करने के बाद ये यानी कि आप यहाँ पे लिख दीजिए so x is equal to 49 degree, क्योंकि ये एंगल्स हैं इस क्वेश्चन के अंदर, and y is equal to 82 degree, ठीक है। अब कौन सा एंगल कौन सा है, अगर हम देखें तो यहाँ पे जो इक्वल एंगल है उसे x से रिप्रेजेंट किया गया और थर्ड एंगल को y से रिप्रेजेंट किया गया, ठीक है। तो अब हम उसी हिसाब से यहाँ पर लिख देंगे, इक्वल एंगल्स दो थे तो आप यहाँ पे लिख दीजिए हेंस, ठीक है, आ, और लिखने के बाद आप लिख दीजिए फर्स्ट एंगल, ठीक है। तो फर्स्ट एंगल जो है यानी जो इक्वल एंगल को x से रिप्रेजेंट किया था तो वो, वो है 49। इसी तरह दो इक्वल एंगल थे तो सेकंड भी यही होगा, तो सेकंड एंगल आ जाएगा हमारे पास दोबारा से x, ये भी 49 होगा, ठीक है। ट्रायंगल में तीनों के एंगल बताने थे ना, तो दो एक जैसे थे तो 49 49 आ गया। थर्ड थोड़ा अलग था तो यहाँ पे लिख लें थर्ड एंगल, और थर्ड एंगल को y से रिप्रेजेंट किया था तो ये हमारे पास 82 डिग्री आया। तो इनकी मदद से आप ट्रायंगल बना लेंगे, या ट्रायंगल की जो अननोन वैल्यूज़ थी ये वाली वो ये थी, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा और उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पढ़कर समझ में आ गया होगा और Inversion Method के अंदर आपने ये क्वेश्चन का हिस्सा समझ लिया होगा, ठीक है। तो समझने के बाद आप लोगों को पता चल चुका होगा कि ये दोनों equations कैसे आई। अब जब ये पता चल चुका तो Cramer's rule के अकॉर्डिंग जो इसको आगे बढ़ाते हैं। तो Cramer's rule से आगे जाने के लिए हमें दो मैट्रिक्स चाहिए होते हैं, तो यहाँ पे लेट लिख लीजिए और यहाँ पे एक मैट्रिक्स का नाम ए रखते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस टू वन वन और ये ब्रैकेट क्लोज। दूसरे का नाम हम बी रखते हैं, तो यहाँ पे बी लिख लीजिए और यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व और यहाँ पे आ जाएगा नाइन्टी, ठीक है, और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज हो गए। उसके बाद अब हम आ, क्या करते हैं, आ, ए का डिटर्मिनेंट मालूम करते हैं, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे ए का डिटर्मिनेंट और यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस टू वन वन और इधर आ जाएगा हमारे पास one into one minus one into minus two, further one plus two is equal to three और ये नॉन सिंगुलर है। अब जो है नॉन सिंगुलर आ चुका, तो अब हम ए एक्स और ए वाई मालूम करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख लीजिए नाउ, ठीक है, A x is equal to आपको यहाँ पे एक मैट्रिक्स ए एक्स का लिखना है और यहाँ पे आप ए वाई का लिख लीजिए। तो ये आपने यहाँ पे जगह बना ली ए वाई की, और पहले में हम पहला कॉलम नहीं लिखते तो ये कॉलम हम नहीं लिखेंगे, हम ये वाला कॉलम लिखेंगे माइनस टू वन वाला, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लिया माइनस टू वन। दूसरे में हम दूसरा कॉलम नहीं लिखते, ठीक है, पहला लिखेंगे तो पहले में क्या है वन वन, ठीक है। अब जो रिमेनिंग रह गया उसमें हम बी का मैट्रिक्स लिख लेंगे, तो बी क्या है ट्वेल्व नाइन्टी, तो यहाँ पे भी ट्वेल्व नाइन्टी आ जाएगा और यहाँ पे भी ट्वेल्व नाइन्टी आ जाएगा। तो ए एक्स ए वाई मालूम होने के बाद अब हम यहाँ पे एक्स ओ का फार्मूला लिख लेंगे। तो ए एक्स का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट एक्स का फार्मूला हो गया, और वाई का फार्मूला क्या है, ए वाई का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। एक्स और वाई का फार्मूला लिख लिया, इसके अंदर वैल्यूज पुट करें तो ये कितनी हो जाएगी, ए एक्स बराबर है ट्वेल्व माइनस टू नाइन्टी वन, ठीक है, और ए जो है वो थ्री के इक्वल है तो थ्री लिख दिया। इधर अगर चलें तो आ, यहाँ पे एक्स लिखना है, और इधर अगर चलें तो y is equal to इधर आ जाएगा वन ट्वेल्व वन नाइन्टी और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास थ्री, ठीक है। इसके बाद आगे अगर चलें तो अब हम कर सकते हैं इसको twelve into one minus ninety into minus two और ये डिवाइड बाय थ्री, यहाँ पे x है, और y आ जाएगा one into ninety minus one into twelve और डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो twelve plus ninety two the one eighty होता है, तो यहाँ पे वन एटी आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इधर थ्री, ठीक है, और इधर आ जाएगा हमारे पास ninety minus twelve divide by three. Further आगे चलें तो x is equal to one eighty में ट्वेल्व ऐड करेंगे तो one hundred ninety two divide by three और इधर आ जाएगा y is equal to इसमें से दस गया तो अस्सी और फिर सेवेंटी एट डिवाइड बाय थ्री। चलिए अब इसको डिवाइड करके देख लेते हैं। डिवाइड करके देखें तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन और वन आ जाएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो सिक्सटी फोर आ गया। इधर इधर करें तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये तो नहीं जाता, ठीक है, ये तो ऐसे ही रहेगा क्योंकि इसके एंड में इवन नंबर है। तो x हमारे पास आ गया सिक्सटी फोर और y हमारे पास आ गया सेवेंटी एट डिवाइड बाय थ्री। तो इसके बाद जो है यहाँ पर लाइन खींच लेंगे एक स्ट्रेट, तो ये मैंने सीधी एक लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। लाइन ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ पे लिख लेंगे so x is equal to sixty four and y is equal to 78 divide by 3। ये क्या चीज़ है, ऊपर अगर देखें तो फाइंड द एक्यूट एंगल्स, तो एक्यूट एंगल है तो इट्स मीन ये डिग्री आएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे भी डिग्री डाल दो, यहाँ पे भी डिग्री डाल दो। तो एक्यूट एंगल हमें मालूम करना था, तो फर्स्ट एक्यूट एंगल कोई ऐसा मेंशन तो नहीं किया। वन एक्यूट एंगल एक्स था, तो आप यहाँ पे लिख दो, इसको फर्स्ट का नाम दे देते हैं, ठीक है, आ, या ऐसा मैंने फर्स्ट किया था और अदर किया था, यानी वन किया था और अदर किया था, तो आप यहाँ पे लिख दो हेंस, ठीक है, वन एक्यूट एंगल जिसको हमने एक्स से रिप्रेजेंट किया था वो आ गया 64 डिग्री, और दूसरा अदर एक्यूट एंगल इसको हमने वाई से रिप्रेजेंट किया था तो ये आ गया 78 डिवाइड बाय 3 डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है वो भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर 6 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा और उम्मीद करता हूँ कि Inversion Method में आप लोगों ने ये फिगर के थ्रू जो है सारी, आ, डेटा जो है कैसे आया ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बस अब हम इन Equation से आगे Cramer's rule के तहत इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। नहीं समझ में आया तो वीडियो में पीछे जाइए और Inversion Method से जब ये क्वेश्चन सॉल्व किया था तो वहाँ जाकर ये सब डिटेल हासिल करिए, ठीक है। तो चलिए Cramer's rule से इसे सॉल्व करते हैं। Cramer's rule से सॉल्व करें तो आप, अ, यहाँ पे सबसे पहले लेट लिखेंगे, दो मैट्रिक्स चाहिए, तो इधर आपने लिखा लेट, लेट लिखने के बाद ए इक्वल आ गया हमारे पास, अ, वन माइनस वन वन वन, ठीक है, और हमारे पास बी इक्वल आ गया, आ, सिक्स एंड वन हंड्रेड सिक्स, ठीक है। इसके बाद अब हम आगे क्या करते हैं, ए का डिटर्मिनेंट मालूम करते हैं, तो यहाँ पे ए का डिटर्मिनेंट मालूम कर लेते हैं, तो ये है वन माइनस वन वन वन, और इधर जो है क्या आ जाएगा one into one minus one into minus one, तो ये आ जाएगा one plus one is equal to two, और ये नॉन सिंगुलर है तो इसका Solution मालूम किया जा सकता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, हम ए एक्स मालूम करेंगे, तो इधर लिख लेते हैं ए एक्स, ठीक है, और ए एक्स का मैट्रिक्स इधर आ जाएगा और ए वाई का मैट्रिक्स जो है वो इधर हम लिख लेंगे, ठीक है। तो ए एक्स के अंदर पहले के अंदर जो है पहला कॉलम नहीं लिखते, ठीक है, दूसरा लिखते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन वन, और दूसरे के अंदर दूसरा कॉलम नहीं लिखते, पहला लिखते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा वन वन, तो इसकी जगह आ जाएगा सिक्स और वन हंड्रेड सिक्स, सिक्स और वन हंड्रेड सिक्स, ठीक है। तो अब फार्मूला लगा देते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा x is equal to A x का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का determinant, y is equal to A y का डिटर्मिनेंट डिवाइड बाय ए का डिटर्मिनेंट। फर्दर आगे चलेंगे तो आ, यहाँ पे आप लिख दोगे आ, six minus one, one hundred six and one, ठीक है, और डिवाइड बाय टू था तो यहाँ पे टू लिख देंगे और यहाँ पे x और यहाँ पे y लिखने के बाद आप लिखेंगे one six one one hundred six और ये ऐसे और नीचे टू था तो टू लिख देंगे। तो एक्स वाई के फार्मूले में वैल्यूज़ पुट हो गई। इसके बाद आ जाएगा six into one minus one hundred six into minus one और नीचे आ जाएगा टू, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा y is equal to one into one hundred six minus one into six, ठीक है, और डिवाइड बाय टू। फर्दर आगे चलें तो six plus one hundred six divide by two आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा y is equal to one hundred six minus six divide by two आ जाएगा। फर्दर आगे चलें तो x is equal to one hundred twelve divide by two, ठीक है, कैलकुलेट जमा कर लीजिएगा आप, y is equal to hundred divide by two, तो ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन और ज़ीरो ऊपर आ गया। तो finally x is equal to fifty six and y is equal to fifty. तो x और y की वैल्यूज़ आने के बाद जो है अब दरमियान में इनके एक लाइन खींच देते हैं, ठीक है। तो ये हमने एक स्ट्रेट लाइन खींचने की कोशिश की, आप स्केल से डाल लीजिएगा अगर मैं थोड़ी टेढ़ी हो तो। अब आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, so x is equal to fifty six, ठीक है। x और y क्या था यहाँ पे ऊपर देखें तो स्पीड था, ठीक है। तो ये रहा x is equal to first car की स्पीड और y is equal to second car की स्पीड। तो स्पीड के साथ क्या लिखते हैं, किलोमीटर पर आवर, और यहाँ पे आप लिख देंगे and y is equal to कितना आया, फिफ्टी किलोमीटर पर आवर। और यहाँ पे आप स्टेटमेंट की सूरत में लिख दें, तो ये स्टेटमेंट की सूरत में लिख दिया speed of first car, speed of second car. First car को एक्स से रिप्रेजेंट किया था तो एक्स, सेकंड को वाई से किया था तो वाई। फर्स्ट जो था वो फिफ्टी सिक्स किलोमीटर पर आवर था, पर आवर को ऐसे भी माइनस वन करके भी लिख सकते हैं और या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो, अभी फिज़िक्स में नहीं पढ़ा तो पढ़ लेंगे आप, ठीक है। तो जिस तरह से भी लिखिए, तो इस तरह से आपने दोनों कार की स्पीड मालूम कर ली। तो फाइनली ये एक्सरसाइज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर से एक लॉन्ग क्वेश्चन जो है ज़रूर आता है। तो मेरा मेन मकसद इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने का ये था कि आप लोग फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स जो हैं हासिल कर सको। एक बार अगर आपने कॉन्सेप्ट समझ लिए इस पूरे एक्सरसाइज का तो आप किसी भी टीचर के मेथड के थ्रू इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और बाकी ये जो Cramer's मेथड जो मैंने अपनाया है, ये आपकी बुक के पिछले पेजेस पे जाएंगे तो यही मेथड है। अगर कोई टीचर आपको ये कहे कि ये मेथड अजीब सा है तो उसको आप कहिए कि पिछले पेजेस पे Cramer's rule का यही मेथड इस तरह से है। बहरहाल उम्मीद करता हूँ कि आपका काम आसान हो गया होगा इससे। बाकी दिल लगा के पढ़िएगा, मेहनत करिएगा और इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।